हम लोग बात कर रहे थे हरियाणा सामान्य ज्ञान के बारे में, और अगर आप लोग हरियाणा के किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप लोग इन क्लासों को ज़रूर देखिएगा, आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती हैं। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे हरियाणा आपको देखने को मिलेगा, ये है आपका हरियाणा और चंडीगढ़ इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि इसे 1 नवंबर 1966 में राज्य बनाया गया था। यहाँ 22 आपको जिले देखने को मिलेंगे और विधानसभा में 90 सीटें हैं, राज्यसभा में 5 सीटें हैं, लोकसभा में 10 सीटें आपको देखने को मिलेगी। इसका अगर टोटल क्षेत्रफल अगर आप देखें ना हरियाणा का, तो चवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। तो आप हम क्या करते हैं कि एक एक जिले को देखते हैं, हरियाणा के एक एक जिले को देखते हैं हम लोग। और सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं ऊपर से, पंचकूला से। और आप देखिए इसकी पंचकूला की सीमा हिमाचल प्रदेश से भी लग रही है और आपकी देखिए पंजाब से भी लग रही है। ये पंजाब आपको देखने को मिलेगा, यहाँ हिमाचल प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। अगर हम लोग पंचकूला की स्थापना की बात करें कि कब इसे जिला बनाया गया था, तो आपको देखने को मिलेगा 15 अगस्त 1995 में इसे जिला बनाया गया था और इसका पंचकूला का मुख्यालय पंचकूला में ही आपको देखने को मिलेगा। और पंचकूला का क्षेत्रफल आपको 816 वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा। पंचकूला के ऊपर उपमंडल देखें तो पंचकूला और कालका इसके उपमंडल हैं और इसकी तहसील आप देखें तो पंचकूला और कालका इसकी तहसील आप लोगों को देखने को मिलेगी। पंचकूला की उप तहसील देखें तो आप देखेंगे बरवाला और मोरनी और रायपुर रानी इसकी तहसील है। पंचकूला की कुल जिला कुल जनसंख्या अगर हम लोग देखें 2011 के हिसाब से तो आप देखेंगे पाँच लाख अंठावन हजार आठ सौ नब्बे आप लोगों को देखने को मिलेगी। और एक इसकी साक्षरता दर देखें तो तिरासी दशमलव चार परसेंट देखने को मिलेगी। और आप सभी को मालूम होगा कि हर 10 साल में जनगणना होती रहती है। और यहाँ का लिंगानुपात आप देखें तो 870 है, यानी कि 1000 पुरुषों पर 870 महिलाएं देखने को मिलेंगी। और पंचकूला का अगर जनसंख्या घनत्व देखें तो कि प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने कितने लोग रहते हैं, तो 622 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में यहाँ निवास करते हैं। पंचकूले जिले के उपनाम भी हैं, इसे नदियों के शहर के नाम से जानते हैं, नैनो सिटी के नाम से जानते हैं, ड्राई सिटी के नाम से जानते हैं, पांच कूप के नाम से जानते हैं, पेरिस ऑफ हरियाणा के नाम से भी आप लोग पंचकूला को जानते हैं। पंचकूला का नाम प्राचीन नाम इसका पंचकूप है। और पंचकूला का नाम पंचकूला क्यों पड़ा? क्योंकि पांच झरनों के कारण इसे पंचकूला आप लोग कह देते हैं। और पिंजौर का प्राचीन नाम पंचमपुर है, आप देखेंगे। और यहाँ भीमा देवी का मंदिर देखने को मिलेगा जो पिंजौर में है, और इसे उत्तर भारत का खजुराहो का मंदिर कहते हैं। खजुराहो आपको मालूम होगा कि मध्य प्रदेश में पड़ता है, और आपको ये भी मालूम होगा कि छतरपुर जिले में मध्य प्रदेश में। उत्तर भारत का नंदन वन यादविंद्र गार्डन को कहते हैं, ये भी पिंजौर में ही आपको देखने को मिलेगा। इसका निर्माण फिदाई खान कोका ने करवाया था। और यादविंद्र गार्डन को मुगल गार्डन भी आप लोग कहते हैं, पिंजौर गार्डन भी इसे कहते हैं। और पिंजौर गार्डन यानी कि यादविंद्र गार्डन में आम का मेला लगता है, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ बानवे से हुई थी। एच एम टी की फैक्ट्री भी पिंजौर में आपको देखने को मिलेगी। एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन भी आपको पंचकूला में देखने को मिलेगा। पंचकूला को ट्राई सिटी के नाम से जानते हैं। सर्वाधिक वन क्षेत्र भी आपको पंचकूला में देखने को मिलेंगे। मोरनी की पहाड़ियां पंचकूला में ही है, जो मोरनी की सबसे ऊंची चोटी करो है, जिसकी ऊंचाई आप देखेंगे पंद्रह सौ चौदह मीटर देखने को मिलेगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर का संग्रहालय भी आपको पंचकूला में देखने को मिलेगा। टिक्कर ताल झील भी आपको पंचकूला में देखने को मिलेगा। इमरजेंसी बाइक एम्बुलेंस सेवा पंचकूला में ही देखने को मिलेगा, इसे आरोग्य नाम दिया गया है। पंचकूला हरियाणा की प्रशासनिक राजधानी भी है और हरियाणा की पहली सेब मंडी पंचकूला में ही देखने को मिलेगा। haryana police का पहला महिला पुलिस थाना पंचकूला में ही आपको देखने को मिलेगा। पंचकूला को टीचर होम भी कहते हैं आप लोग। ज्ञानंद जैन गुरुकुल भी पंचकूला में देखने को मिलेगा। कालका से शिमला टॉय ट्रेन चलती है यहाँ से। कालका पंचकूला में ही है और कालका का प्राचीन नाम कालकूट भी है। कालका रेलवे लाइन की शुरुआत अठारह सौ तिरानवे में हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ तीन में यह बनकर तैयार हुआ था और उन्नीस सौ छह में जनता के लिए खोला गया था। कालका रेलवे लाइन को दो हज़ार छह में विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था। हरियाणा स्टेट अर्काई अरकावाइज पंचकूला में ही देखने को मिलेगा। यह केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का सैटेलाइट भी शहर है। और आप देखें तेईस तेईस अक्टूबर दो हज़ार दस को पंचकूला में लघु कथा सम्मेलन संपन्न हुआ था। और आप देखेंगे पंचकूला में युवा होटल का निर्माण भी किया गया, जिसमें युवा पर्यटकों को सस्ती दरों पर आवास सुविधा प्रदान की जाती है। गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र भी आप लोग देखेंगे दो हज़ार छह में पिंजौर में बनाया गया, ये पंचकूला में ही देखने को मिलेगा। रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र भी आपको पिंजौर में देखने को मिलेगा। फीसेंट प्रजनन केंद्र मोरनी, ये भी आप लोगों को पंचकूला में देखने को मिलेगा। Tau Devi Lal state Lal stadium, natural history society, lawn tennis व बैडमिंटन अकेडमी, पालतू पशु चिकित्सा केंद्र, प्रशिक्षण चिकित्सालय, सिंचाई विभाग का मुख्यालय, बीज प्रमाणीकरण संस्था का मुख्यालय, teacher home, tri city, Tikkartal monitoring station, पवन ऊर्जा मापन, रेड बिशप, पुरातत्व विभाग अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय, ये सभी आपको पंचकूला में ही देखने को मिलेंगे।
पंचकूला के मुख्यालय देखें तो पंचकूला में सिंचाई विभाग का मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। एचएससी और एचपीएससी का मुख्यालय, हरियाणा PCS का मुख्यालय भी आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा साहित्य अकादमी का मुख्यालय भी है। यूएचबी भी बी एन का मुख्यालय भी पंचकूला में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ मंदिर कालका देवी मंदिर आपको पंचकूला में देखने को मिलेगा। काली माता मंदिर राष्ट्रीय राजमार्ग 22 पर स्थित है और यह कालका शहर से होकर गुजरता है और ये प्राचीन मंदिर काली देवी को समर्पित है और हिंदू तीर्थ स्थल के रूप में प्रसिद्ध है। नवरात्रि उत्सव के दौरान यहाँ पर भारी भीड़ भी होती है और इस क्षेत्र में हिंदू हिंदू तीर्थ स्थानों में यह बहुत लोकप्रिय भी है। और इस मंदिर का केवल धार्मिक महत्व ही नहीं बल्कि पौराणिक महत्व भी है और यह मंदिर महाभारत काल से संबंधित है। और ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने उनके अज्ञातवास के दौरान इस मंदिर का निर्माण किया था। भगवान शिव की पूजा पूरे पंचकुला में लोकप्रिय है। भगवान शिव के साथ आप देखेंगे पार्वती के साथ देवी शक्ति को भी पूजा हो, होती है यहाँ। इस देवी को दुर्गा, कालिका, चंडी, नैना, मनसा, शारदा, अंबिका, काली और आप देखेंगे भवानी आदि नामों से भी पुकारा जाता है। कालका हिमाचल प्रदेश के प्रवेश द्वारों में से एक है और यह चंडीगढ़ से आप देखेंगे चौदह किलोमीटर दूर देखने को मिलेगा। कालका शिमला Railway का अंतिम बिंदु भी है और इस शहर का नाम इस इस काली देवी मंदिर से ही लिया गया है। 103 सुरंगों से होकर गुजरने वाली रेल यात्रा एक आरामदायक और रोमांचक विकल्प भी है। फिर है एक मानसा देवी का मंदिर अभी आपको देखने को मिलेगा, ये भी पंचकूला में ही देखने को मिलेगा। यह मंदिर हरियाणा के प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है और यह 1815 में मनी मनीमाजरा के शासक महाराजा गोपाल सिंह ने बनवाया था। और प्रतिवर्ष चैत व अश्विनी में शारदीय नवरात्र रात्रि के दिनों में यहाँ मेला भी लगता है। यहाँ हरियाणा सरकार द्वारा यात्रिका जिसे जटायु कहा जाता है आयोजित की जाती है। और मंदिर की देखभाल हेतु श्री माता मानसा देवी श्राइन एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे के अधीन मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में श्री माता मनसा देवी श्राइन बोर्ड का पंचकुला में गठन किया गया है। और इस मंदिर के पास ही पटियाला मंदिर भी स्थित है, जो महाराजा पटियाला सिख करम सिंह ने 1840 में बनवाया था। भीमा देवी का मंदिर ये पिंजौर में पिंजौर उद्यान के निकट आपको देखने को मिलेगा। यह मंदिर भी हरियाणा के प्रमुख मंदिरों में से गिना जाता है और यह पंचायत शैली का से मंदिर है। नसरुद्दीन नसरुद्दीन महमूद ने इस मंदिर को बारह सौ चौवन में नष्ट कर दिया था और इसकी शैली भुवनेश्वर व खजुराहो के मंदिरों से मिलती है। यह संरक्षित स्मारक भी है। और चंडी मंदिर कैंटोनमेंट ये आप देखें पंचकुला में ही देखने को मिलेगा। यह भारतीय थल सेना की पश्चिमी कमान का मुख्यालय है। पंचकुला की अगर पर्यटन आप लोगों को देखना है ना तो मोरनी की पहाड़ियां हैं, यादविंद्र गार्डन, रेड बिशप यहाँ देखने को मिलेगा। यहाँ आप लोगों को पंचकुला में रामगढ़ का किला भी देखने को मिलेगा, रानीपुर का किला देखने को मिलेगा।
यहाँ के जीव अभ्यारण्य की, वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करें तो वीर शिकारगढ़ यह अभ्यारण्य पंचकूला में अवस्थित है और इसे वर्ष 1975 में अभ्यारण्य बनाया गया था। यहाँ साबर, चील, नीलगाय आदि देखने को मिलेंगे। खोल की रेतान यह पंचकूला जिले में देखने को मिलेगा। यहाँ चीतल, जंगली बिल्ली, सियार, जंगली बंदर पाए जाते हैं और इसका क्षेत्रफल आप देखेंगे दस दशमलव तिरानवे वर्ग किलोमीटर में है। पंचकुला के प्रजनन केंद्र देख लीजिए, गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र, कला तीतर प्रजनन केंद्र, चिड़िया प्रजनन केंद्र, रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र, फीसेंट प्रजनन केंद्र आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यहाँ आप देखें पंचकूला के मेले, काली माई का मेला लगता है यहाँ, बैसाखी महोत्सव, पिंजौर आम मेला पिंजौर में, पिंजौर परंपरा मेला। पंचकूला में गुरुद्वारे भी हैं, गुरुद्वारा नाड़ा साहिब या घग्गर नदी के किनारे आपको देखने को मिलेगा। और गुरु गोविंद सिंह भागनी की लड़ाई में विजय के बाद अपनी सेना के साथ यहाँ ठहरे थे और गुरु गोविंद सिंह की अनुयायी नाडू शाह लुबाने ने उनका स्वागत किया और उनकी सेवा की थी। हर महीने की पूर्णमासी को श्रद्धालु यहाँ आते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। और पंचकूला में पर्वत श्रृंखलाएं भी हैं, ये आप देखेंगी ब्रह्मा हिमालय का पहाड़ी क्षेत्र, इसमें शिवालिक श्रेणियां भी फैली हुई हैं। जिले की मोरनी पहाड़ियों में स्थित करोह 1514 मीटर ऊंचा स्थान राज्य का सर्वोच्च ऊंचा स्थान है। यहाँ चीड़, देवदार वृक्ष भी आपको देखने को मिलेंगे। कैक्टस गार्डन यह एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन है। इसका मुख्य आर्किटेक्ट डॉक्टर जे एस सरकारिया हैं और मार्च माह में यह प्रतिवर्ष कैक्टस शो आयोजित किया जाता है यहाँ। और पंचकूला का गठन आपको बता चुका हूं कि 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को जिले की पंचकूला और कालका तहसीलों को मिलाकर किया गया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। पिंजौर, पिंजौर एक प्राचीन धार्मिक और ऐतिहासिक स्थल है। पिंजौर का संबंध आप देखेंगे पांडवों से भी रहा है। वनवास के दौरान कहा जाता है कि यहीं कुछ समय के लिए ठहरे थे। पिंजौर मुगल गार्डन्स के से भी प्रसिद्ध है, तो इसे भी याद रखिएगा। और 1775 में ऐसे पटियाला के महाराजा अमर सिंह के ने सिरमौर के राजा से खरीदा था। हरियाणा सरकार ने इसका कायाकल्प भी कर दिया। इसका नाम पटियाला रियासत के महाराजा यादवेंद्र के नाम पर रखा है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। मोरनी हिल्स, ये आप देखते हैं कि यहाँ हिमालय की शिवालिक श्रेणी में स्थित है और मोरनी हिल्स गांव समुद्र तल से 1220 मीटर ऊंचाई पर है। यहाँ खंडहर रूप में एक पुराना किला देखने को मिलेगा। दो झीलें हिल्स को दो भागों में बांटती हैं, इसे पहाड़ियों की रानी के नाम से भी आप लोग जानते हैं। पंचकुला के बारे में बात कर ली हम लोगों ने, अब अंबाला के बारे में बात करते हैं। अगला जिला हरियाणा का अंबाला है और आप देखिए इसकी सीमा पंजाब से भी लग रही है और यहाँ हिमाचल प्रदेश से भी इसकी सीमा लगती है। और जिलों में आप देखिए पंचकूला से लगती है, यमुनानगर से लगती है और आप देखेंगे कुरुक्षेत्र से भी इसकी सीमा लगती है। और इसके बारे में अगर मालूम होना चाहिए कि 1 नवंबर 1966 में इसे राज्य बनाया गया था। वर्तमान में इसका क्षेत्रफल एक हज़ार पाँच सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और इस नगर की स्थापना चौदहवीं शताब्दी में अंबा राजपूत के द्वारा की गई थी और जिससे इस शहर का नाम अंबा पड़ा। और यहाँ पर आम की भी पैदावार अधिक होती है, इसीलिए अम्ब वाला कहा जाता है, जो अब अंबाला हो गया है। और आप देखेंगे अंबाला छावनी में तैनात हिंदुस्तानी सैनिकों ने 10 मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह का झंडा बुलंद कर दिया था। ये आप देखिए अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी ना, उसी समय की बात हो रही है। प्राचीन स्थल सुध रूप से बना त्रिकोणीय गढ़ है और यह है व्यापार का बहुत बड़ा केंद्र भी था और सुध की बारह खड़ी लिखाई का प्राचीनतम अभिलेख भी प्राप्त हुआ है यहाँ से। और आप देखें यहाँ की नदियां मारकंडा, टागरी और घग्गर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ प्रमुख विश्वविद्यालय महर्षि मार्कंडेश्वर विश्वविद्यालय मौलाना, इस विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी और 2007 में विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया था। राज्य का प्रथम स्वपोषित विश्वविद्यालय आपको देखने को मिलेगा ये, ठीक है। यहाँ के प्रमुख प्रसिद्ध स्थल आप देखें तो गुरुद्वारा लखनौर साहब, ये सिख के दसवें सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह जी की माता का जन्म यहाँ पर हुआ था। लखनौर साहिब का प्राचीन नाम लखनावती भी है। और अंबिका देवी का मंदिर, इस शहर में मंदिरों में अंबिका देवी का विशेष महत्व है और मान्यता है कि द्वापर में कौरव और पांडवों के समय अंबा, अंबिका और अंबालिका की याद में मां भवानी का यह मंदिर बनवाया गया था। और आप देखें दरगाह नौगजा पीर, यह दरगाह अंबाला साहिबाद मार्ग में पर 12 किलोमीटर की दूरी पर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ किंगफिशर दिल्ली अंबाला अमृतसर हाईवे पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ के प्रमुख मेले की देखें तो वामन द्वादशी का मेला यहाँ लगता है। और कुछ यहाँ से प्रमुख व्यक्ति भी अंबाला से, जो जूही चावला फिल्म अभिनेत्री हैं, एक्ट्रेस हैं, इनका संबंध भी अंबाला से ही है। और आप देखेंगे कि जी हराबाई एक गजर गायिका है, ये भी आप देखेंगे अंबाला से ही है। परिणति चोपड़ा फिल्म अभिनेत्री है, ये भी अंबाला से ही है। विशंभर नाथ कौशिक, इनके द्वारा दुबे की चिड़िया नामक प्रसिद्ध हास्य व्यंग लिखा गया है, ये भी यहीं से है। और अंबाले से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण और जानकारी है। अंबाला को ट्विन सिटी के नाम से भी आप लोग जानते हैं। गुरुद्वारा मंजी साहिब अंबाला में स्थित है। अंबाला में सिलाई मशीन का उद्योग भी है। और आप देखें यहाँ पर आम का सर्वाधिक उत्पादन होता है। पिंजौर में आम का मेला भी लगता है। अंबाला को साइंटिफिक सिटी, मैक्सी और वैज्ञानिक उपकरणों की नगरी के नाम से भी जानते हैं। अंबाला में लोकसभा सीट रिजर्व है, जिसके सांसद रतनलाल कटारिया हैं अभी, ठीक है। और ये बदलते रहते हैं, तो इसलिए आप लोग जब भी पेपर दे रहे हैं उस समय देख लिया करिएगा। अंबाला की, हरियाणा की अंबाला में कैट उत्तर भारत की प्रमुख छावनी है कैंट, और जिसकी स्थापना 1843 में की गई थी। अंबाला में 1860 में हरियाणा का पहला डाकघर स्थापित हुआ था। नंगल उत्थान सिंचाई परियोजना अंबाला में देखने को मिलेगा।
और उत्तर पूर्व में स्थित शिवलिंग सैनिया अंबाला की प्रमुख पर्वतमाला है। अठारह सौ सत्तावन के शहीदों के सम्मान सम्मान में 22 एकड़ भूमि पर स्मारक स्थल भी बनाया गया है। हरियाणा में पक्की सड़कों का सर्वाधिक घनत्व भी आपको अंबाला में देखने को मिलेगा। भारत में सर्वाधिक पक्की सड़कों का घनत्व महाराष्ट्र में है। देश के पहले बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और बेटी अपनाओ चौक का अनावरण भी अंबाला में हुआ। हरियाणा में फुटबॉल के इंटरनेशनल स्टेडियम अंबाला और गुरुग्राम में आपको देखने को मिलेंगे, तो ये भी याद रखिए। ये आपकी अंबाला की कहानी खत्म हो जाती है। अंबाला के बारे में हम लोगों ने बात कर ली है। हरियाणा का अगला जिला है यमुनानगर और इसकी अगर जिलों से सीमा देखें तो याद रखिए इसकी सीमा अंबाला, कुरुक्षेत्र और करनाल से लगती है। और राज्यों में देखें तो इसकी सीमा हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश से लगती है। अगर हम लोग इसकी हरियाणा के उत्तर पूर्व में देखने को मिलेगा और एक नंबर एक नवंबर अठा उन्नीस सौ नवासी में इसके राज्य बनाया गया था। कब? उन्नीस सौ नवासी में। यमुनानगर में ही स्थित है इसका मुख्यालय और इसका क्षेत्रफल आप देखें तो एक हज़ार सात सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी तहसील देखें तो जगाधरी बिलासपुर इसकी तहसील है और उप तहसील देखें तो जगधारी, छछरौली, मुस्तफाबाद इसकी देखने को मिलेगा। और यमुनानगर की खंड देखें तो यमुनानगर, बिलासपुर, जगाधरी, रादौर, सडौरा, मुस्तफाबाद। और यहाँ की जनसंख्या अगर हम लोग 2011 के हिसाब से देखें, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 10 साल में जनगणना होती है और अब जो नए आंकड़े आएंगे उसके हिसाब से आप लोग याद रख लीजिएगा, तो इसकी जनसंख्या एक लाख इक्कीस हजार चार माफ करिए बारह लाख चौदह हजार एक सौ बासठ आपको देखने को मिलेगी यहाँ की जनसंख्या, ठीक है। और यमुना नगर की साक्षरता दर आप देखें तो अठहत्तर दशमलव नौ प्रतिशत देखने को मिलेगी। और यहाँ का लिंग अनुपात आठ सौ सतहत्तर है, यानी कि आप देखिए एक हजार पुरुषों पर आठ सौ सतहत्तर महिलाएं हैं। यहाँ का जनसंख्या घनत्व छह सौ सतासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में लोग रहते हैं। यहाँ यमुना जिले के उपनाम देखें तो पेपर सिटी, बर्तन नगरी और मछुआरों का स्वर्ग हथनी कुंड को कहते हैं। यमुना उद्गम नगरी, हरियाणा का हरियाणा का चेहरा पूंज चेहरा पूंजी भी इसे कहते हैं छिचरौली को। उपनाम कहने का मतलब होता है कि आपने देखा होगा कि आपका एक रियल नाम होता है, फिर आपके दोस्त आपको प्यार से किसी और नाम से बुलाने लगते हैं तो उसी को उपनाम कह देते हैं, ठीक है। और इसके इतिहास की बात करें तो यह नगर पश्चिम यमुना नगर के तट पर आपको देखने को मिलेगा। और आपको बताया कि एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी। इसके आसपास जो जिले हैं करनाल, कुरुक्षेत्र, अंबाला देखने को मिलेगा। हिमाचल उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है। इसका पुराना नाम अब्दुल्लापुर है और यह जिला प्रमुख रूप से उद्योगों के विकास के लिए विख्यात है। कागज मिल है, शुगर मिल है, पेपर मिल है, धातुओं के उत्पादन के कारण भी यह जिला काफी फेमस है। यमुनानगर में चीड़ और चीड़ और साल के पेड़ भी आपको देखने को मिलेंगे। यमुनानगर में लाल चेस्टनट मिट्टी पाई जाती है और गन्ने के उत्पादन में यमुनानगर का पहला स्थान है। चौधरी देवीलाल प्राकृतिक पार्क यमुनानगर के रुद्रपुर में आपको देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे यमुनानगर में कलेसर राष्ट्रीय उद्यान जो लाल जंगली मुर्गी के लिए प्रसिद्ध है, यह राष्ट्रीय इस राष्ट्रीय उद्यान को 2003 में राष्ट्रीय पार्क भी बनाया गया था। और यमुनानगर में कलेसर वन्यजीव अभ्यारण्य भी आपको देखने को मिलेगा। हाथी पुनर्वास और अनुसंधान केंद्र यमुनानगर में ही देखने को मिलेगा, जो वन संतूर के जंगलों में खोला गया है। गौ अभ्यारण्य यमुनानगर में आपको देखने को मिलेगा। यमुनानगर में गोला बारूद भी बनाया जाता है। टिम्बर उद्योग आपको टिम्बर उद्योग भी यमुनानगर में ही देखने को मिलेगा। यमुनानगर से नेशनल हाईवे तिहत्तर भी गुजरता है। जगाधारी जगाधरी का पुराना नाम युगांधरी है था और जगाधरी और यमुनानगर को जुड़वा शहर भी कहा जाता है। और कुनिंद कालीन सिक्के जगाधरी से प्राप्त हुए हैं और जगाधरी में रेलवे वर्कशॉप भी है और जगाधरी में परशुराम सर्व धर्म मंदिर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। जगाधरी में चन्नष्टि का स्तूप भी है और यह हर्षवर्धन के समय का स्तूप है और इसका वर्णन हेनसांग की पुस्तक सी यू की में भी मिलता है। छछरौली यमुनानगर में ही देखने को मिलेगा और छछ छजरौली का विद्रोह 1818 में हुआ था, इसका नेतृत्व जोधा सिंह ने किया था। और छजरौली में रानी की खिड़की भी आपको देखने को मिलेगी। छजरौली में कलसिया रियासत का किला भी आपको देखने को मिलेगा। बीरबल का रंग महल यमुनानगर की गुड़िया गांव में देखने को मिलेगा। बिलासपुर का पुराना नाम ब्यासपुर है, जो महर्षि वेदव्यास के नाम पर पड़ा है। और बिलासपुर में ऋषि वेदव्यास तप करते थे, इसलिए ये उनकी तपोस्थली भी है। बिलासपुर में आप देखेंगे लोहेगढ़ सूरकुंड भी है। और बिलासपुर में चिट्ठा मंदिर हनुमान की श्वेत मूर्ति भी यहाँ देखने को मिलेगा। नरनारायण की गुफाएं भी यमुनानगर में देखने को मिलेगी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में छजरौली के राजा शोभा सिंह ने अंग्रेजों का साथ दिया था। और आप देखिए देश के विभिन्न राजाओं ने साथ दिया था। अठारह सौ पैंसठ में उत्तर भारत का सबसे पुरानी रेलवे वर्कशॉप भी स्थापित है यहाँ हुई। और उन्नीस सौ उनतीस में बल्लालपुर पेपर मिल की स्थापना भी हुई थी। 1933 में यमुनानगर में सरस्वती शुगर मिल की स्थापना की गई थी और हरियाणा की सबसे बड़ी शुगर मिल है। 1938 में भारत स्टार्च केमिकल लिमिटेड की स्थापना की गई और उन्नीस सौ उन्यासी में हरियाणा डिस्टलरी डिस्टलरी की स्थापना की गई और 2008 में यमुनानगर में दीनबंधु छोटूराम तापीय विद्युत परियोजना की स्थापना हुई और पश्चिमी यमुनानगर विद्युत परियोजना भी यमुनानगर में ही देखने को मिलेगी। Built Bilaspur industry limited technology भी आपको यमुनानगर में ही देखने को मिलेगी। गुरु गोविंद सिंह मार्शल आर्ट संग्रहालय भी यमुनानगर में ही है। हथनी कुंड मछुआरों का स्वर्ग कहा जाता है इसे। हरियाणा के लिए हरियाणा का सिख कैपिटल लोहागढ़ भी यमुनानगर में ही देखने को मिलेगा। अगस्त ऋषि का संबंध भी कपाल मोचन से यही है। जो यमुनानगर के मुस्तफाबाद का नाम बदलकर हरियाणा सरकार ने सरस्वती नगर रखा है इसका।
और टोपरा अभिलेख को फिरोजा फिरोज शाह तुगलक ने यमुनानगर से दिल्ली के लाल किले में स्थापित कर दिया था। और एशिया की सबसे बड़ी प्लाई बोर्ड मार्केट यमुनानगर में आपको देखने को मिलेगी। यमुनानगर के मंदिर देखें तो चिट्ठा मंदिर देखने को मिलेगा, परशुराम सर्वधर्म मंदिर देखने को मिलेगा, आदि बद्रीनाथ मंदिर देखने को मिलेगा, कपाल मोचन मंदिर देखने को मिलेगा, श्री कलेश्वर मंदिर आपको देखने को मिल जाएगा। यमुनानगर से जुड़े हुए कुछ प्रसिद्ध व्यक्ति हैं संजीव राजपूत, कंवरपाल गुर्जर, दीपिका ठाकुर महिला हॉकी टीम की उपकप्तान रह चुकी हैं, सुनील दत्त फिल्म अभिनेता हैं। और यमुना सुनील दत्त का संबंध भी आप देखिए यहीं से था। यमुना नगर के किले आप देखें तो छजरौली का किला, बुढ़िया का किला, सडौरा का किला, यहाँ मेले भी लगते हैं, कपाल मोचन मेला, पंचमुखी मेला। यमुनानगर में आप देखिए बिल्ट फुटबॉल स्टेडियम भी है। यहाँ पर्यटन स्थल की बात करें तो हथनी कुंड, ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने अपने वनवास का कुछ समय शिवालिक की पहाड़ियों में ही व्यतीत किया था। हथनी कुंड के निकट दादूपुर स्थान जहाँ साठ दरी यमुना जल को नियंत्रित करने के लिए बनी है। कलेश्वर यमुनानगर के पूर्वी हिस्से में स्थित शिवालिक की निचली पहाड़ियों की गोद में यह जगह 11,570 एकड़ क्षेत्र में फैली है और मुख्य रूप से जंगल में सील, खैर, शीशम, टुन, ट्रेन, आंवला आदि हैं। इस जंगल में कई जानवर भी रहते हैं, जंगली जानवर भी। और ताजेवाला कॉम्प्लेक्स ये यमुनानगर में आपको देखने को मिलेगा, जगाधरी पावटा में मार्ग पर ताजेवाला। और कलेसर में ही सम्मीन सम्मानी स्थल है जो एक दूसरे से पाँच किलोमीटर की दूरी पर आपको देखने को मिलेगा। और इसमें आप देखिए यमुना नदी पर बनाया गया ताजेवाला हैंड वर्कर्स प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है। और यहीं से यमुना नदी से पश्चिमी यमुना नहर और पूर्वी यमुना नहर निकलती है। गे पेलिकन होटल, ये भी हरियाणा टूरिज्म द्वारा संचालित यह होटल शिप के आकार का है, जो यमुनानगर में यमुना नदी के तट पर आपको देखने को मिलेगा। और होटल के अंदर से देखने पर ऐसा लगता है कि शिप पानी में तैर रही हो। होटल के रूम, खाना और सफाई व्यवस्था अच्छी है। बीरबल का संग्रहालय, ये भी यमुनानगर से 12 किलोमीटर दूर बुढ़िया नामक स्थान पर देखने को मिलेगा। ठीक है। चनेटी स्तूप जगाधरी, जगाधरी नगर से तीन किलोमीटर दूर पूर्व दिशा में स्थित स्तूप का प्रथम विवरण चीन के विद्वान यात्री हेनसांग के यात्रा विवरण में चरणों में प्राप्त होता है। और हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे। हेनसांग ने लिखा है कि यह स्तूप शुद्ध गांव से पश्चिम की ओर यमुना की दाईं तरफ स्थित है। गुरुद्वार कपाल मोचन, यमुनानगर के बिलासपुर स्थित कपाल मोचन सरोवर के पूर्व में गो, गोविंद सिंह जी का गुरुद्वारा है, जो सोलह सौ सतासी ईस्वी में गुरु जी ने बावन दिन का यहाँ पर पंडाल लगा डाला था, पड़ाव डाला था। वो युद्ध के दौरान अपने शस्त्रों को धोया था। चिट्ठा मंदिर, ये भी हनुमान हनुमान मंदिर में श्वेत हनुमान की मूर्ति की स्थापना सत्तर वर्ष पूर्व की गई थी और इस पवित्र भूमि पर कौरवों पांडवों का युद्ध हुआ था। और यह स्थित हनुमान जी की श्वेत प्रतिमा को चिट्ठा मंदिर के नाम से भी जानते हैं।
तो ये भी आप लोग। और गंगानंद गिरी जी जो महंत थे, तपोस्थली होने का भी इन्हें इसे गौरव है। आदि बद्री, ये भी यमुनानगर जिले में बिलासपुर के उत्तर में शिवालिक की पहाड़ियों पर आपको देखने को मिलेगा। पौराणिक गांव है और ऐसा माना जाता है कि यह स्थान सरस्वती नदी का उद्गम स्थान रहा है होगा। बासंतूर आप देखेंगे, ये यमुनानगर जिले के उत्तर पूर्व में बासंतूर नामक नगर देखने को मिलेगा। इस स्थान का राजा शांतनु से माना जाता है संबंध। और कलसिया रियासत, ये यमुनानगर में आपको जगाधरी पावटा साहिब मार्ग पर 15 किलोमीटर दूर स्थित छजरौली में कलसिया रियासत का किला है। और ये किला अंग्रेजों ने पंजाब के सरदार रंजीत सिंह व सरदार सिंह को इनाम में दिया था। इस किले को रानी की खिड़की भी कहा जाता है। यहाँ उद्योग धंधों की बात करें तो आप देखेंगे बल्लारपुर पेपर मिल भी उन्नीस सौ उनतीस में स्थापना हुई थी। सरस्वती शुगर मिल 1933 में, भारत स्टार केमिकल लिमिटेड 1938 में, railway carriage and wagon workshop उन्नीस सौ बावन में, यमुना गैस लिमिटेड 1973 में, बिल्ट स्टेडियम भी आपको यमुनानगर में ही देखने को मिले। तो ये कहानी आपकी यमुनानगर की खत्म होती है। अब हम लोग कुरुक्षेत्र के बारे में बात कर लेते हैं। और देखिए हरियाणा का जिला है कुरुक्षेत्र। इसकी सीमा आप देखेंगे अंबाला से लग रही है, यमुनानगर से लग रही है, करनाल से लग रही है और कैथल से लग रही है। और अंतर्राज्यीय सीमा इसकी पंजाब से लग रही है। इसे आप देखेंगे कि हरियाणा के उत्तरी भाग में आपको देखने को मिलेगा। इसमें अंबाला जिला आप देखें, यमुना जिला और कैथल जिला और दक्षिण में करनाल जिले से इसकी सीमा लगती है। इसका मुख्यालय कुरुक्षेत्र है। 23 जनवरी 1973 में इसे राज्य बनाया गया। इसकी जनसंख्या नौ लाख चौंसठ हजार छह सौ पचपन देखने को मिलेगा। और यहाँ का जनसंख्या घनत्व छह सौ इकतीस इकतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। साक्षरता यहाँ छिहत्तर दशमलव इकतीस परसेंट है और क्षेत्रफल एक हजार पाँच सौ तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। लिंगानुपात आठ सौ नवासी महिलाएं हैं एक हजार पुरुषों पर। और उपमंडल थानेश्वर हो गया, पेहवा हो गया, साहेबाद हो गया और इसमें लाडवा हो गया, ठीक है। और तहसीलें थानेश्वर, पेहवा और शाहबाद और उप तहसीलें लाडवा और इस्माइलाबाद और बबेन हो गया। खंड इसका लाडवा, पेहवा, साहेबाद, थानेसर, बबेन, पीपली, इस्माई इस्माइलाबाद, ठीक है। पर्यटक स्थल देखें तो 360 तीर्थ स्थल, ब्रह्म ब्रह्म सरोवर, ज्योतिसर, काली कमली बाले बाबा का डेरा, बिरला मंदिर, महादेव मंदिर, शेख चिल्ली का मकबरा, श्री कृष्ण संग्रहालय, पैनोरमा, देवी को भद्रमाली भद्रकाली शक्तिपीठ। यहाँ प्रमुख नदी सरस्वती है। रेलवे स्टेशन कुरुक्षेत्र है। फसलें यहाँ चावल, गेहूं, गन्ना, तिलहन आदि आलू होती है। और प्रमुख उद्योग हथकरघा उद्योग, खाद्य उत्पाद, कृषि उपकरण, चीनी आपको देखने को मिलेंगे यहाँ।
और महत्वपूर्ण संस्थान आप देखेंगे, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय उन्नीस सौ छप्पन में स्थापना हुई, श्री कृष्ण संग्रहालय उन्नीस सौ सतासी में, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय, मगरमच्छ प्रजनन प्रजनन केंद्र, छिलछिला वन जीव अभ्यारण्य, काला हिरण प्रजनन केंद्र, शाहाबाद चीनी मिल, और इसका नाम राजा कुरु के नाम पर पड़ा है। कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य हैं। गीता भवन, यह स्थान ब्रह्म ब्रह्मा सरोवर के उत्तर तट से कुछ दूरी पर आपको देखने को मिलेगा। कालेश्वर तीर्थ, जनश्रुति के अनुसार रामायण काल में यहाँ रुद्र की प्रतिष्ठा की गई थी और पुराणों कथाओं के अनुसार ग्यारह रुद्रों में से एक रुद्र है। और यहाँ भगवान शिव का मंदिर भी है जिसमें लंका नरेश रावण के द्वारा भगवान रुद्र की स्थापना की गई थी। ब्रह्मा सरोवर, यह स्थान थानेश्वर रेलवे स्टेशन से थोड़ी दूर देखने को मिलेगा। बावन वावन पुराण में कहा गया कि राजा कुरु ने इस सरोवर का निर्माण करवाया था और हरियाणा में यह एकमात्र ऐसा तालाब है जिसके चारों ओर पक्की ईंटें लगाई गई हैं। और मत्स्य पुराण के अनुसार थानेश्वर का ब्रह्मा सरोवर तीन लोगों में पुण्यदायक तीर्थ स्थल है। यहाँ सूर्य ग्रहण बहुत बड़ा मेला लगता है सूर्य ग्रहण पर। और मानसरोवर झील का पानी आता है। मानसरोवर झील को शिव के निवास स्थान भी माना जाता है, शिव भगवान। ज्योतिसर, ये आप देखें ज्योतिसर सरोवर रेलवे स्टेशन से आठ किलोमीटर दूर दूरी पर आपको पेहोवा मार्ग पर सरस्वती नदी के लुप्त प्राय प्रभा पथ के किनारे देखने को मिलेगा। और महाभारत युद्ध के समय भगवान श्री कृष्ण के द्वारा स्थान पर अर्जुन को गीता का उपदेश बरगद बट के पीछे के नीचे दिया गया था और सन 1924 में वट वृक्ष के चारों ओर पक्का चबूतरा का निर्माण करवाया गया था। यह केवल चबूतरा पक्का है, परंतु ब्रह्मा सरोवर पूरा पक्का बना हुआ है। और सन उन्नीस सौ सड़सठ में कांची कामकोटि पीठ परंपरा के शंकराचार्य ने यहाँ श्री कृष्ण अर्जुन रथ और शंकराचार्य के मंदिर का निर्माण करवाया। ज्योतिसर सरोवर की लंबाई आप देखेंगे एक हज़ार फीट है, चौड़ाई 500 फीट आपको देखने को मिलेगी। भोर सेंधा ये लगभग आठ एकड़ में बनी हुई मगरमच्छ की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और यहाँ से तेरह किलोमीटर दूर है, जो कि कुरुक्षेत्र पे हवा मार्ग पर ब्रह्मा सरोवर के निकट है। शेख शेख चिल्ली का मकबरा थानेसर में, थानेसर नगर के उत्तर पश्चिम को कौन पर आप देखेंगे संगमरमर से बना शेख चिल्ली का मकबरा देखने को मिलेगा, जो मुगल सम्राट शाह जहाँ के शासनकाल में ईरान से चलकर भारत में हजरत कुतुब जलालुद्दीन से मिलने थानेसर आए थे और उन्होंने यहाँ जलालुद्दीन से भेंट की और दुर्भाग्यवश शेख चिल्ली की मृत्यु थानेश्वर में हो जाती है। उन्हें यहीं पर दफना दिया गया और इसी कारण शेख चिल्ली के मकबरे को हरियाणा का ताजमहल भी कहते हैं। भद्रकाली का मंदिर, ये आप देखेंगे कि चौवन शक्ति पीठों में से एक है। यह हरियाणा का एकमात्र शक्तिपीठ है जहां माता की बावन खंडों में एक खंड यहाँ भी गिरा था कि वर्तमान में स्थानेश्वर मंदिर के पास है। बाणगंगा या थानेश्वर ज्योतिश्वर मार्ग पर नरका सरी नामक गांव के निकट से निकलती है और महाभारत में अर्जुन ने यहाँ पर बाण मारकर गंगा निकाली थी और यह जलधारा सराह लेटे हुए भीष्म पितामह के मुंह में पहुंच गई थी और इसलिए इसे बाणगंगा के नाम से आप लोग जानते हैं। ये सभी आप लोग इतिहास में पढ़ते हैं, आप लोग महाभारत देखे होंगे तो उसमें भी देखे होंगे। उसके बाद देखेंगे बाबा काली कमली वाले का डेरा। यह डेरा श्री स्वामी विशुद्धानंद जी महाराज द्वारा स्थापित किया गया था और यह पर भगवान शिव शंकर भगवान श्री कृष्ण अर्जुन की प्रतिमाएं विराजमान है। श्री शनि धाम, यह धाम कुरुक्षेत्र दिल्ली मार्ग पर कुरुक्षेत्र के उमरी चौक पर बना हुआ है। इस धाम में शनि देव की प्रतिमा प्रथम तल पर स्थापित है और इसके साथ ही नौ ग्रहों की प्रतिमाएं भी स्थापित की गई हैं। सर्वेश्वर महादेव मंदिर, सर्वेश्वर महादेव का मंदिर यहाँ के प्रमुख मंदिरों में से एक है और यह मंदिर ब्रह्म सरोवर से उत्तर की ओर एक टापू पर है। इस मंदिर के चारों ओर आप देखेंगे जल भरा रहता है और यहाँ पहुंचने का एक साधन छोटा सा पुल है। इसका निर्माण बाबा श्रवणनाथ ने करवाया था। श्री कृष्ण संग्रहालय, श्री कृष्ण संग्रहालय की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुई। इसे बाद में मौजूदा इमारत में स्थानांतरित कर दिया गया और भगवान श्री कृष्ण को एक सच्चे नेता और एक प्रेमी के रूप में कलाकृतियां, मूर्तियों, अभिलेखों आदि के रूप में आप देखेंगे दर्शाया गया है। और सबसे पहले मोटिवेशनल स्पीकर के रूप में भी आप देखते हैं कि श्री कृष्ण भगवान थे। देवीकूप मंदिर, यह मंदिर भद्रबा भद्रकाली या सती को समर्पित है। भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। भगवान श्री कृष्ण ने यहाँ पर बैठकर गीता पढ़ी थी। वर्तमान में यह स्थान थानेश्वर में स्थित है। मार्कंडेश्वर देवी मंदिर गुमटी, ये 27 मार्च उन्नीस सौ सैंतीस को पाकिस्तान के जिला शेखुपुरा के गांव में भीकी में करमचंद व सुहागवती के घर वाजिका प्रकाशवती का जन्म लिया था। उनका मन बचपन से ही भगवान भक्ति में रम गया था। विभाजन के समय वो पाकिस्तान से आकर हरियाणा राज्य के कुरुक्षेत्र जिले में गोमटी में रहते हुए उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाश भती ने मार्कंडेश्वर ई देवी मंदिर की स्थापना की थी। इस देवी सन्निहित तीर्थ, यह स्थल आप देखेंगे श्री कृष्ण संग्रहालय के पास आपको देखने को मिलेगा। और इस सरोवर के बारे में यह मान्यता है कि सात नदियां मिलती हैं इसमें और सन्निहित सरोवर को भगवान विष्णु का स्थायी निवास माना जाता है। इसकी लंबाई पंद्रह फुट, पंद्रह सौ फुट, चौड़ाई पाँच सौ पचास फुट। इस सरोवर में अमावस्या की रात में स्नान करने के लिए बहुत पवित्र माना जाता है। रावण ने भगवान शंकर की पूजा भी यहीं पर की थी। मार्कंडेय तीर्थ, ये आप देखेंगे ऋषि मार्कंडेय का आश्रम यहीं पर था और यह सी तीर्थ शाहबाद कुरुक्षेत्र में देखने को मिलेगा। इस तीर्थ का संबंध भगवान शिव से है। मार्कंड भगवान शिव जी के बहुत बड़े भक्त थे और जिनका 16 वर्ष की उम्र में ही डेथ हो गई थी। तो शिव जी ने अपने भगत की जान बचाने के लिए यमराज से भी भिड़ गए थे, जो वर्तमान में कुरुक्षेत्र से पीपली जाने के मार्ग पर मारकंडा नदी के तट पर आपको देखने को मिलता है। थानेश्वर, ये आप देखें सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन ने थानेश्वर को अपनी राजधानी बनाया था। हैनसांग चीनी यात्री हर्षवर्धन के शासनकाल में ही भारत आया था और उसने अपनी पुस्तक में सी यू सी में थानेश्वर का वर्णन किया है। हैनसांग सोलह सौ छः सौ पैंतीस से आप देखेंगे छः सौ चवालीस ईस्वी तक थानेश्वर में रहा था। कुछ और पॉइंट हैं। कुरुक्षेत्र का नाम राजा गुरु के कुरु के नाम पर रखा गया है। शाहबाद चीनी मिल की स्थापना आप देखिए उन्नीस सौ चौरासी पचासी में हुई थी। सरस्वती को ब्रह्मा की पुत्री माना गया है। नील क्रांति कृष्णा डैम बिरला मंदिर के निकट आपको देखने को मिलेगा। राजघाट गुरुद्वारा भी यहीं पर है। इसकी, इसको सिटी ऑफ बॉक्स भी कहा जाता है। इसे तीर्थ राज के नाम से भी आप लोग जानते हैं। ये आपकी कुरुक्षेत्र की कहानी इस तरह से खत्म होती है। अब हम लोग हरियाणा के करनाल जिले के बारे में बात कर लेते हैं और आप देखेंगे कि करनाल ए है आपका, और इसकी सीमा आप देखिए कि यमुना नगर से लगती है, कुरुक्षेत्र से लगती है, कैथल से लगती है, जींद से लगती है और पानीपत से लगती है। और राज्यों में आप देखें कि अंतर्राज्यीय सीमा उत्तर प्रदेश से इसकी लगती है, आप देखेंगे, ठीक है। और यह हरियाणा के मध्य पूर्व में आपको देखने को मिलेगा। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में राज्य बन चुका, क्या बन चुका था? जब राज्य की स्थापना हुई थी तभी ये जिला बन गया था। और इसका मुख्यालय करनाल में ही देखने को मिलेगा। इसका क्षेत्रफल दो हज़ार पाँच सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और करनाल के उपमंडल देखें तो करनाल, इंद्री, असंध और घरौंडा आपको देखने को मिलेगा। और करनाल की तहसील देखें तो इंद्री, नीलोखेड़ी, करनाल, असंध और घरौंडा देखने को मिलेगी। करनाल की उप तहसील देखेंगे निसिंग, बल्ला, निगुद, निगदू देखने को मिलेगी। करनाल में खंड आपका करनाल, इंद्री, नीलोखेड़ी, निसिंग, असंध, घरौंडा और कुंजपुरा और मोनक देखने को मिलेगा। इसकी अगर हम लोग जनसंख्या की बात करें तो पंद्रह लाख पाँच हजार तीन सौ चौबीस है यहाँ की जनसंख्या 2011 की जनगणना के हिसाब से। अभी नए आंकड़े नहीं आए हैं तो इन्हीं को याद रखिएगा। करनाल की साक्षरता देखें तो चौहत्तर दशमलव तिहत्तर परसेंट इसकी साक्षरता दर है। और यहाँ का लिंगानुपात देखें तो आठ सौ छियासी है, यानी कि एक हज़ार पुरुषों पर आठ सौ छियासी महिलाएं हैं। करनाल का जनसंख्या घनत्व देखें तो पाँच सौ अंठानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। और इसके उपनाम देखें तो कर्ण नगरी के नाम से जानते हैं, धान के कटो धान का कटोरा भी कहते हैं, एग्रो हब भी कहते हैं, हरियाणा का पेरिस भी कहते हैं। आधुनिक पद्धति से बसाया गया एक शहर है और हरियाणा का हरियाणा का पेरिस पंचकूला को भी कहा जाता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और करनाल का अस्तित्व पुरा, बहुत पुराना है। इसकी स्थापना महाभारत के समय राजा कर्ण के द्वारा की गई थी और जिसकी वजह से इसका नाम करनाल पड़ा। और सत्रह सौ उनतालीस में इसे नादिर शाह ने मोहम्मद शाह को हराकर अपने कब्जे में ले लिया था। करनाल सबसे छोटा नगर निगम है। दानवीकरण के कारण इसका नाम करनाल पड़ता है। करनाल में कर्ण झील भी देखने को मिलेगा। कर्ण झील के किनारे ही कर्ण ने अपने कवच और कुंडल दान किए थे भगवान इंद्र को। ये सभी महाभारत में आपने देखा होगा। करनाल में चक्रवर्ती झील भी है। करनाल के मधुबन में पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज भी है। हरियाणा का पहला सैनिक स्कूल करनाल के कुंजपुरा में ही देखने को मिलेगा। करनाल के घरौंडा में हरियाणा की पहली एनसीसी अकादमी खोली जाएगी।
अभिमन्यु के बेट अभिमन्यु के बेटे परीक्षित ने करनाल के असंध को अपनी राजधानी भी बनाया था। पाकिस्तान के पहले प्रधानमंत्री लियाकत अली खान का जन्म करनाल में ही हुआ था। करनाल में गांधी मेमोरियल हॉल भी है। करनाल की मुख्य नदी यमुना है। करनाल से नेशनल हाईवे चवालीस भी गुजरता है। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला कल्पना चावला भी यहाँ से करनाल से थी, हरियाणा से। कल्पना चावला कोलंबिया विमान से अंतरिक्ष गई थी। एक फरवरी 2003 को उनकी डेथ हो गई थी। भावांतर भरपाई योजना की शुरुआत करनाल से हुई थी 2018 में। और इसमें आप देखेंगे चार सब्जियां शामिल थी। इसमें अब बढ़ती जाती हैं, तो अभी देखिए आप लोग इससे ज़्यादा होती रहती हैं। शुरुआत याद रखिएगा और जब पेपर दे रहे हैं उस समय आप लोग याद रख सकते हैं। गोवर्धन योजना की शुरुआत करनाल से हुई थी। करनाल में लड़ाकू हवाई अड्डा भी है और सिरसा में भी लड़ाई लड़ाकू हवाई अड्डा है और करनाल में भी। International driving licence international driver licence Karnal में बनाया जाता है। और करनाल के उद्योग अगर आप देखें तो चीनी उद्योग हो गया, लिबर्टी उद्योग हो गया, वनस्पति उद्योग हो गया। यहाँ संस्थान गेहूं शोध निदेशालय देखने को मिलेगा। फॉरेंसिक विज्ञान लैब भी, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान ये नीलो खेड़ी में देखने को मिलेगा। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान देखने को मिलेगा। गेहूं अनुसंधान निदेशालय देखने को मिलेगा। केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। पशु अनुवांशिक संसाधन राष्ट्रीय ब्यूरो देखने को मिलेगा। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान भी आप लोगों को करनाल में देखने को मिलेगा। यहाँ आप देखेंगे बाबा सिमरन दास का मेला लगता है, ये मेला इंद्री में लगता है। देवी का मेला लगता है, ये पट हेड़ा गांव में लगता है। गोगा पीर का मेला लगता है, ये मेला खेड़ा गांव में लगता है, तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ करनाल जिले में स्थित कर्ण झील, करनाल में स्थित कर्ण झील जो कि महासागर की प्रमुख पाद दानवीर कर्ण के नाम पर है। साथ ही करनाल का नाम भी कर्ण के नाम पर है। कर्ण झील को करनाल चक्रवर्ती झील के नाम से भी आप लोग जानते हैं। यह झील सिरसा सूरी मार्ग पर जीटी रोड में पर अवस्थित है और इसकी बिल्कुल साथ में ही ओयासिस नामक पर्यटन स्थल भी है। और कर्ण झील में ही कर्ण अक्सर स्नान किया करते थे, यहीं पर उन्होंने अपने कवच कुंडल इंद्र देव को दिए थे। यहाँ के पर्यटन की बात करें तो कलंदर शाह का मकबरा, सीतामाई मंदिर, मीरा साहेब मकबरा, गुरुद्वारा मंजी साहेब, गौंदर गौतम ऋषि, बहलोलपुर परासर सरोवर, अंजनथली दरगाह नूरी और करण झील। और आप देखेंगे कि करण झील और छावनी चर्च, कुंजनपुरा और तारावड़ी और बास स्थली आप लोगों को देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ये आपका करनाल की कथा कहानी हो जाती है। किसकी कहानी? ये करनाल की। करनाल के बाद आप देखेंगे कैथल आता है। चलिए तो हम लोग कैथल के बारे में बात कर लेते हैं।
और इसमें आप देखेंगे कि इसकी कैथल ये है आपका, और इसकी सीमा करनाल, कुरुक्षेत्र और आप देखें जिंद से लगती है, और राज्यों में इसकी सीमा पंजाब से लगती है, अंतर्राज्यीय सीमा। ठीक है, आप देखेंगे हरियाणा के उत्तर भाग में स्थित कुरुक्षेत्र से अलग होकर बना था, लेकिन शुरुआत में करनाल से अलग हुआ था कैथल। और 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी में ये जिला बना था। 2317 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और आप देखेंगे कि दस हजार, दस लाख बहत्तर हजार आठ सौ इकसठ यहाँ की जनसंख्या है 2011 की जनगणना के अनुसार। उपमंडल में गुहला और कलायत है, कल तहसील में कलायत, फतेहपुर, पुंडरी, गुहला आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक बात और याद रखिए, तहसीलें आप देखते हैं कि और बढ़ती रहती हैं क्योंकि मांग होती रहती है, तो आप देखते हैं कई बना दी जाती हैं। उप तहसील राजौद, डांड और सिवान है। खंड खंड में आप देखें गुला, चीका, पुंडरी, कलायत, राजौद, सिवान आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर्यटक स्थल की बात करें तो अंजना का टीला, नवग्रह कुंड, और आप देखेंगे बाबा लादाना मे, मेला, पुंडरीक, गुरुद्वारा नीम साहेब, गुरुद्वारा मंजी साहेब, शेख तैयब का मकबरा, ठंडीपुरी की समाधि, फरल और ब्रीक बावड़ी यहाँ देखने को मिलेगी। यहाँ की प्रमुख फसलें गेहूं, चावल, तिलहन, गन्ना, कपास देखने को मिलेगा। प्रमुख उद्योग हथकरघा है, चीनी है, कृषि उपकरण यहाँ। और यहाँ के लिंगानुपात की बात करें तो 880 महिलाएं हैं 1000 पुरुषों पर, और साक्षरता दर आप देखेंगे 70% है। और यहाँ की प्राचीनतम नाम इसका कपी स्थल है, और गुरुद्वार उपनाम इसका गुरुद्वारों का शहर छोटी काशी के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। नौ ग्रह कुंड, इस जिले के पुरातत्व तीर्थों में नौ ग्रह कुंड का विशेष महत्व है। और महाभारत के समय भगवान श्री कृष्ण ने नौ ग्रह यज्ञ का अनुष्ठान धर्मराज युधिष्ठिर के हाथों से करवाकर नौ ग्रह कुंडों, इसमें सूर्य कुंड, चंद्र कुंड, मंगल कुंड, बुध कुंड, बृहस्पति कुंड, शुक्र कुंड, शनि कुंड, राहु कुंड, केतु कुंड का निर्माण कराया गया था। और इन कुंडों में स्नान के महत्व का कारण कैथल को छोटी काशी भी कहा जाता है, इसी कारण से। पुंडरी, इसका नाम पुंडरीक ऋषि जिनकी यह तपोस्थली मानी जाती है के नाम पर पड़ा है। और मान्यता ऐसी है कि सतयुग से आज तक कभी भी इस सरोवर का जल खत्म नहीं हुआ है। ग्यारह रुद्री शिव मंदिर, इस मंदिर में महाभारत काल में अर्जुन ने शिव को प्रसन्न कर उनसे पशुपात अस्त्र प्राप्त किया था। और इस मंदिर के वर्तमान भवनों का निर्माण लगभग 250 वर्ष पहले तत्कालीन शासक उदय सिंह की पत्नी ने करवाया था। रजिया सुल्तान का मकबरा नगर के निकट पश्चिमी दिशा में संगरूर रोड पर भारत की समग्री सम्राज्ञी ए रजिया सुल्तान का मकबरा है। और इल्तुतमिश की पुत्री रजिया उसके पति का कत्ल उसी के सर, उसी जगह के सरदारों द्वारा कैथल के निकट कर दिया गया था। ठीक है। और फरल फलकी वन, ये महाभारत और पुराणों के अनुसार प्रसिद्ध फलकी वन इसी स्थान पर थे। और फलकी वन और फलकी तीर्थ दोनों दृष्टद्युति नदी के तट पर थे और यह मिश्रक स्थल भी है क्योंकि मुनि व्यास ने देवताओं को के लिए यहाँ तीर्थों को एकत्रित किया था। गीता मंदिर पौराणिक तीर्थ पर जाते समय मर्दाने घाटी के साथ बने विशाल चबूतरे के पास यह ही यह विशाल गीता मंदिर देखने को मिलेगा। अंजनी का टीला, ये इसे हनुमान जी की जन्मस्थली भी कहा जाता है। हनुमान जी की माता अंजनी को समर्पित अंजनी का टीला यहाँ के दर्शनीय स्थलों में से एक है। मीरा नौबहार पीर की मजार, गुलाची का बाबा मीरा में नौबहार पीर की मजार 960 वर्ष पुरानी बता जाती है। बाबा मीरा के आठ भाई थे और जिसमें बाबा मीरा सबसे बड़े थे और जिसके कारण इन्हें बड़ा पीर भी कहा जाता है। और आप देखेंगे कैथल में सरस्वती वन्यजीव अभ्यारण्य देखने को मिलेगा। इस जेल जिले को बानरों का वास स्थल, हनुमान नगरी, ईंटों की बावड़ी, प्राचीन किला बालू, बाबा साह कलाम की मजार, गुरुद्वारों टोक्यो वाला, अरनौली का टीला आदि के कैथल में ही देखने को मिलेंगे। यहाँ पर बने मंदिरों का वास्तुशास्त्र अजंता एलोरा की गुफा से मेल खाता है। कैथल में आप देखेंगे कि अंठानवे किस्म की चावल किस्में मिलती हैं। इनमें चारों ओर आठ दरवाजे हैं। सीवन गेट, माता गीत और चंद gate, Chandana gate, Pratap gate, Kyondak gate, Dongra gate, Kothi gate, railway gate देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आप देखिए कि ये आपकी कैथल की कहानी खत्म होती है। हरियाणा का अगला जिला है जींद, ठीक है। और इसमें आप लोग देखेंगे कि ये आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। और आप देखिए इसकी सीमा कैथल से लगती है, करनाल से लगती है, पानीपत से लगती है, सोनीपत से लगती है, रोहतक से लगती है, हिसार से लगती है और आप देखिएगा फतेहाबाद से लगती है और अंतर्राज्यीय सीमा इसकी पंजाब से लगती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और ये उत्तरी अक्षांश और पूर्वी देशांतर के बीच देखने को मिलेगा। एक नवंबर 1966 में इसे राज्य बनाया गया था, क्या जिला बनाया गया था, ठीक है। जब आपके राज्य बनाया गया था ना उसी समय आपका ये जिला बन चुका था। इसका मुख्यालय जिंद में ही देखने को मिलेगा आपको और 2702 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसके उपमंडल देखें तो जिंद और सफीदो, नरवाना, उचाना आपको देखने को मिलेगा इसमें। इसके तहसील देखें तो जिंद और सफीदो, नरवाना, जुलाना देखने को मिलेगा। उप तहसील अलेवा, पेलूखेड़ा, उचाना और खंड देखें तो जिंद, जुलाना, पेलूखेड़ा, सफीदो और उचाना कलान, अलेवा। और इसकी कुल जनसंख्या आप देखेंगे तो तेरह लाख चौंतीस हजार एक सौ बावन है ये जनगणना 2011 के हिसाब से। यहाँ की साक्षरता आप देखेंगे इकहत्तर दशमलव चवालीस परसेंट है। यहाँ का लिंगानुपात आप देखेंगे आठ सौ इकहत्तर महिलाएं देखने को मिलेंगी एक हज़ार पुरुषों पर, ठीक है।
और इसका जनसंख्या घनत्व देखें तो चार सौ तिरानवे प्रति वर्ग किलोमीटर में लोग निवास करते हैं। इसके और नाम देखें अगर आप लोग तो हार्ट ऑफ हरियाणा, जयंतपुरी, जयंत देवी नगरी के नाम से आप लोग जानते हैं इसे। और जिंद जिले के बारे में ऐसा माना जाता है इसकी स्थापना पांडवों ने की थी और पांडवों ने यहाँ पर एक जयंती देवी का मंदिर भी बनवाया था जिसके आसपास जिंद जैतपुरी के नाम से नगर बसा। पांडवों ने महाभारत का युद्ध लड़ने से पहले युद्ध में सफलता पाने प्राप्त करने के लक्ष्य से विजय की देवी जयंती देवी मंदिर का निर्माण करके देवी की आराधना की थी और इसी विख्यात जयंती देवी के नाम से इस नगर का नाम जिंद पड़ा। और राजा गजपत सिंह ने सत्रह सौ अड़सठ में जिंद रियासत को संभाला था और वो यहाँ के पहले राजा बने थे। राजा गजपत सिंह की मृत्यु सन सत्रह सौ नवासी में हो गई थी। और यहाँ आप देखिए कि जयंती पुरातत्व संग्रहालय आपको देखने को मिलेगा। जयंती पुरातत्व संग्रहालय जिंद जिले में जयंत देवी मंदिर के पास देखने को मिलेगा। और इस संग्रहालय की स्थापना 28 जुलाई 2007 में की गई थी। और जयंती पुरातत्व संग्रहालय की दीवारों पर जिंद जिले का इतिहास लिखा हुआ है और यहाँ पर हड़प्पा संस्कृति से संबंधित अवशेष भी रखे हुए हैं। जिंद का किला, जिंद के किले का निर्माण राजा गजपत सिंह ने 1775 में पक्की ईंटों से करवाया था। वस्तु अवशेष स्थल नरवाना, बरसाना, खोखरी आदि जिंद जिले में सिसवाल संस्कृति से संबंधित स्थल हैं। और ये याद देख, धार्मिक स्थल देख लिए, जयंती देवी का मंदिर, ये आपको जिंद बस स्टैंड से पांच किलोमीटर दूर देखने को मिलेगा। गुरुद्वारा धमतान साहिब, गुरुद्वारा धमतान साहिब जिले की नरवाना बस स्टैंड से आप देखेंगे सत्रह किलोमीटर की दूरी पर देखने को मिलेगा। नरवाना के पास धमतान गांव में स्थित यह गुरुद्वारा सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर सिंह से संबंधित है। और ऐसा कहा जाता है कि गुरु तेग बहादुर अंग्रेजों के पास अपनी शहीदों के शहीदी के लिए जाते समय यहाँ पर रुके थे। और भूतेश्वर मंदिर, ये आप देखें भूतेश्वर मंदिर जिंद बस स्टैंड से 11 किलोमीटर की दूरी पर गुहाना मार्ग पर देखने को मिलेगा। इस मंदिर का निर्माण राजा रघुवीर सिंह ने करवाया था। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और भगवान शिव को भूतनाथ भी कहा जाता है और उन्हें नाम, उन्हीं के नाम पर इस मंदिर का नाम भूतेश्वर मंदिर पड़ा। पांडु पिंडारा, ये पांडु पिंडारा जिंद से लगभग 6.5 किलोमीटर दूरी पर जिंद गुहाना रोड पर आपको देखने को मिलेगा। और प्राचीन गाथा के अनुसार पांडवों ने यहाँ पर अपने पितरों का पिंडदान किया था, जिसकी वजह से इस गांव का लोकप्रिय नाम पांडु पिंडारा है। और सोमनाथ अमावस्या को यहाँ पर मेले का आयोजन भी होता है। अश्विनी कुमार तीर्थ, ये अश्विनी कुमार तीर्थ जिंद जिले से 14 किलोमीटर दूर देखने को मिलेगा, जिले के आसन गांव में। यहाँ पर एक तालाब भी है जिसका वर्णन महाभारत, पद्म पुराण, नारद पुराण और बावन पुराण में भी देखने को मिलता है। और ऐसा माना जाता है कि मंगलवार को के दिन इसमें स्नान करने से व्यक्ति के सारे पाप धुल जाते हैं। राजपुरा भेंट, ये आप देखेंगे यह जिंद से 11 किलोमीटर दूरी पर जिंद हांसी मार्ग पर देखने को मिलेगा। यह एक गोविंद कुंड है जो महाभारत काल से अब तक है।
और हट केशवर मंदिर, यह मंदिर जिंद जिले के सफीदो गांव में देखने को मिलेगा। इसमें पृथ्वी के अड़सठ तीर्थों की शक्ति सत्ताई समाई हुई है। रामराय तीर्थ, ये रामराय जिंद से आठ किलोमीटर दूर जिंद हांसी रोड पर देखने को मिलेगा। यह स्थल भगवान परशुराम से जुड़ा हुआ है और यहाँ पर एक भगवान परशुराम का पुराना मंदिर भी है, उनकी पूजा भी की जाती है। हंस हेडर तीर्थ, ये आप देखेंगे हंस हेडर तीर्थ जिंद जिले में देखने को मिलेगा। ऋषि कदम ने यहाँ कई वर्षों तक तपस्या भी की थी और इसी कदम के पुत्र कपिल मुनि ने यहाँ जन्म लिया था। सांख्य शास्त्र की रचना भी की थी और यहाँ पर एक शिव मंदिर और हिंदू बिंदुसार तीर्थ भी देखने को आपको मिलेगा। वराह, यह स्थान जिंद से 10 किलोमीटर दूरी पर वराह गांव में देखने को मिलेगा। पद्म पुराण, बावन पुराण, महाभारत के अनुसार भगवान विष्णु ने यहाँ पर वराह अवतार किया था। और आप देखेंगे इका हमसा, यह तीर्थ स्थल जिंद से पाँच किलोमीटर दूर देखने को मिलेगा। स्थानीय मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने गोपियों से बचने के लिए एक हंस का रूप धारण करके यहाँ छुपे थे। मुंजावता, ये जिंद जिले का ही स्थल है, भगवान महादेव की कथा से जुड़ा माना जाता है। यक्षिणी तीर्थ, यह जिंद जिले में ही आपको देखने को मिलेगा, आठ किलोमीटर दूर है जिंद जिले से दूर दिखनी खेड़ा में। ऐसा माना जाता है कि इंसान यहाँ स्नान कर लेता है तो यक्षिणी खुश कर देता है, उससे सभी पाप धुल जाते हैं। बताइए। पुष्कर तीर्थ, पुष्कर तीर्थ आप देखेंगे जिंद से ग्यारह किलोमीटर दूर पर पोंकर खेड़ी गांव में देखने को मिलेगा। और पुरानी पुराणों के अनुसार इस तीर्थ की खोज जमादग्नि के पुत्र परशुराम ने की थी। जामदग्नि तीर्थ जमनी, यह तीर्थ आप देखेंगे जिंद से पंद्रह अठारह किलोमीटर दूर सफिंदो जिंद मार्ग पर जामनी गांव में देखने को मिलेगा। लोकमान्य के नेता के अनुसार महर्षि जामदग्नि ने यहाँ कठोर तपस्या की थी, उन्होंने उन्हीं से संबंधित इस तीर्थ को माना जाता है। खांडा, खांडा जींद से आप देखें तेईस किलोमीटर दूर देखने को मिलेगा, तेईस। और यह यहाँ पर अत्यधिक प्राचीन परुष भगवान परशुराम का मंदिर देखने को मिलेगा। स्थानीय लोगों की मान्यता है कि भगवान परशुराम की माता रेणुका जी प्रत्येक दिन इस तीर्थ से जल लेने आती थी और एक दिन चारों चोरों ने माता रेणुका के जल कलश को चुरा लिया था, इसके कारण जिसके कारण वह कलश मिट्टी का हो गया था। आज भी यह कलश इस मंदिर में विराजमान है। जाया करिएगा, देखा करिएगा। रानी तालाब, रानी तालाब का निर्माण अमृतसर की गोल्डन टेम्पल के तर्ज पर कराया गया है। ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर उस समय के राजा ने एक सुरंग का निर्माण भी कराया था जो इस तालाब को रानी के महल से जोड़ती है। रानी इस तालाब में स्नान करने के बाद सुरंग के रास्ते सीधा महल में पहुंचती थी और रानी की वजह से ही इसे रानी का तालाब भी कहते हैं। बाबा ज्ञानी साहेब तीर्थ, यह तीर्थ जिंद जिले की नरवाना में स्थित है। प्राचीन कथा के अनुसार यहाँ एक तपस्यारत एक बाबा हवा में विलीन हो जाते थे और इसी कारण से श्रद्धालु उन्हें ज्ञानी बाबा के नाम से पुकारते थे। ढूंढ ढूंढवाब देव तीर्थ, ये आप देखेंगे कि महाभारत के युद्ध में दुर्योधन दुर्योधन हारने के बाद इस स्थल पर आकर छिप गया था और भीम ने उसे यहाँ ढूंढ कर मारा था। इसी वजह से स्थान का नाम ढूंढवा तीर्थ पड़ा है।
इस जिले में, जींद जिले में कुछ मेला भी लगते हैं। हटे हटकेश्वर मेला, बिलसर मेला, जामनी का मेला, बाबा भोलू या भोलेनाथ का मेला, सच्चा सौदा का मेला, धमतान साहिब का मेला। तो ये भी याद रखिएगा। चौधरी रन रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी भी आपको जींद में देखने को मिलेगा। और इसकी स्थापना 24 जुलाई 2014 को की गई थी। पहले इसकी स्थापना 2007 में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के post post graduate regional centre के रूप में की गई थी, जिसे बाद में विश्वविद्यालय बना दिया गया। वीरबारा वीरबारा वन्यजीव संरक्षण केंद्र देखने को मिलेगा जींद जिले में ही, और पिहोवा में से 10 किलोमीटर की दूरी पर। जींद का विद्रोह, जींद का विद्रोह आप देखें गुलाब सिंह के नेतृत्व में 1814 में हुआ था। जींद जिले से अठारह की क्रांति का नेतृत्व प्रताप सिंह के द्वारा किया गया था। यहाँ के उद्योग धंधे अगर आप देखें तो जींद सहकारी चीनी मिल्स लिमिटेड, जींद सहकारी चीनी मिल मिल्स लिमिटेड की स्थापना 16 फरवरी 1985 को जींद जिले में हुई थी। मिल्क प्लांट जींद, ये आप देखेंगे इसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे को हरियाणा डेयरी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के द्वारा की गई थी। जींद जिले के अन्य उद्योग में चमड़ा उद्योग हो गया, साइकिल उद्योग हो गया, और यहाँ सबसे कम झाड़ियाँ जींद जिले में देखने को मिलेगी। जींद जिले से कोई भी नदी नहीं बहती है। मुर्रा नस्ल की भैंस के लिए जींद जिला पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। और वीवीपीएटी का प्रयोग सबसे पहले जींद उपचुनाव में वर्ष 2019 में हुआ था। यहाँ पक्की सड़कों का सबसे कम घनत्व जींद जिले में ही देखने को मिलेगा। हरियाणा का प्रथम ग्राम सचिवालय भी हैबतपुर जींद में ही देखने को मिलेगा। जींद जिले के नरवाना में फूड पार्क भी आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा में पशुओं का चारा प्लांट कृषि ट्रेनिंग संस्थान जींद में भी देखने को मिलेगा। हरियाणा का पहला मतदाता सेल्फी पा पावाइंट जींद जिले में है। भारतीय क्रिकेटर युजवेंद्र चहल का संबंध भी जींद जिले से है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में लड़ने वाली पहली प्रोफेशनल भारतीय महिला रेसलर कविता दलाल का कविता दलाल का संबंध भी जींद जिले के मालवी गांव से है। हरियाणा के उप मुख्यमंत्री जो आप देखेंगे दुष्यंत चौटाला का विधानसभा चुनाव क्षेत्र उचाना था, जो जींद जिले में ही आप देखेंगे पड़ता है। तो ये भी जींद किसकी, जींद जिले की कहानी, जींद जिले की कहानी खत्म होती है आपकी। हरियाणा का अगला जिला है पानीपत, और पानीपत के बारे में मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने पढ़ा भी होगा इतिहास में। और ये आपको पानीपत देखने को मिलेगा। और पानीपत की राजधानी करनाल से लगती है, जींद से लगती है, सोनीपत से लगती है, और इसकी राज अंतर्राज्यीय सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है। और पानीपत की लड़ाई आप लोगों ने सुनी होगी, तीन ऐतिहासिक लड़ाइयाँ हुई। एक तो पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 में हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। दूसरा पानीपत का युद्ध आप देखते हैं कि 5 नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। बैरम खां अकबर का सेनापति था, हेमू शेरशाह सूरी का सेनापति था। और पानीपत का तीसरा युद्ध 14 जनवरी 1761 में हुआ था, मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच। और ये सभी युद्ध आप देखिए पानीपत में ही हुए थे, इसलिए आप लोग इसे पानीपत का युद्ध के नाम से बुला लेते हैं, ठीक है। आगे देखेंगे कि यह हरियाणा के मध्य पूर्व भाग के बीच में देखने को मिलेगा। 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को इसे जिला बनाया गया था। क्या बनाया गया था? जिला बनाया गया था। और आप देखेंगे कि पानीपत 31 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी तक करनाल जिले का भाग हुआ करता था और इसका मुख्यालय भिवानी में ही देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे एक हज़ार दो सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, इसका क्षेत्रफल है। इसके उपमंडल पानीपत और समालखा है, ठीक है। इसके पानीपत के खंड देखें तो पानीपत, इसराना, मड़, लोड़ा, समालखा, बपौली, सनौली देखने को मिलेगा। इसकी तहसीलें पानीपत, समालखा, इसराना, बपौली देखने को मिलेगी और इसकी उप तहसील मड़ लो, लोड़ा है, ठीक है। और इसकी जनसंख्या देखें तो बारह लाख दो हजार आप देखेंगे आठ सौ इक्यासी है और इसमें 2011 की जनगणना के हिसाब से। पानीपत की साक्षरता देखें तो सतहत्तर दशमलव पाँच प्रतिशत है और लिंग अनुपात आठ सौ इकसठ है और जनसंख्या घनत्व नौ सौ उनचास प्रति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। और यहाँ की प्रमुख नदी यमुना है, जिले के पूर्व में बहती है। प्रमुख खनिज यहाँ का गंधक है। फसलें गेहूं, चावल और गन्ना और सब्जियां आप लोगों को देखने को मिलेगी। पानीपत के प्राचीन नाम पानप्रस्थ, बुनकरों का शहर, पेट्रोकेमिकल हब, योद्धों का अखाड़ा भी आप लोग इसे कहते हैं। और हरियाणा राज्य के पानीपत जिले पर पानीपत जिले की बात करें तो ये आप देखें 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को इसे फिर से करनाल जिले में मिला दिया गया था, अर्थात 1 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को यह फिर से अलग जिला बना था। और किंवदंती के अनुसार पानीपत महाभारत के समय पांडव भाइयों द्वारा स्थापित पांच शहरों प्रस्थ में से एक था। इसका ऐतिहासिक नाम पांडव पांडवप्रस्थ पांडवों का शहर था। और हरियाणा के मध्य पूर्व में पानीपत जिला देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। पानीपत जिले की तीन लड़ाइयां आप लोगों को बता चुका हूं, तो इनके बारे में भी आप लोग याद रखिएगा, तीनों के बारे में, ठीक है। और सूफी कवि मोहम्मद अफजल और उर्दू के प्रसिद्ध शायर अल्ताफ हुसैन हाली यहीं जन्मे थे। संत बू अली शाह कलंदर भी पानीपत में ही पैदा हुए थे। पानीपत के क्रांतिकारी मौलवी कलंदर ने सन अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का झंडा बुलंद किया था और फांसी पर चढ़ गए थे इन्हें।
ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और पृथक जिला बनने से पहले पानीपत जिला करनाल जिले में हुआ करता था, तो इसके बारे में याद रखिएगा। यहाँ के प्रमुख व्यक्ति राज तिलक, अभिनय निर्माता सत्येन कप्पू, चरित्र अभिनय मोहित अग्रवाल अभिनय, चरण चोपड़ा, नीरज चोपड़ा भाला फेंक के खिलाड़ी हैं, आप सभी जानते हैं। अल्ताफ हुसैन हाली पानीपत के कवि, ये उर्दू भाषा के गजल गायक हैं। अल्ताफ हुसैन हाल का जन्म 11 नवंबर अठारह सौ सैंतीस में हुआ था। इनकी मौत 30 सितंबर 1914 में हुई थी। अल्ताफ हुसैन हाली की रचना यादगार ए हाली, हा ए हाली, मुसद मुसदस ए हाली, मजलिस उनन उलन शाह, तरिया के जोमम। 1904 में अल्ताफ हुसैन हाली को शम्स ए उलेमा की उपाधि भी प्रदान की गई थी। जसबीर सिंह कबड्डी के खिलाड़ी हैं यहाँ के। और देशबंधु गुप्त, इन्होंने हरियाणा को अलग राज्य बनाने की बात की थी, तो इन पर भी याद रखिएगा आप लोग। और पानीपत के मंदिर, दादा पोता का मंदिर यहाँ देखने को मिलेगा, पाथरी माता का मंदिर यहाँ, दिगंबर जैन का मंदिर, देवी तालाब का मंदिर। और देवी तालाब का मंदिर पानीपत के तीसरे युद्ध के बाद मराठा के सरदार मंगला रघुनाथ ने बनवाया था। और यहाँ मेला, दुर्गा अष्टमी मेला लगता है, कलंदर की मजार का मेला लगता है, और आप देखेंगे पाथरी माता का मेला भी लगता है। यहाँ आप लोगों को काबुली बाग की मस्जिद देखने को मिलेगा, जामा मस्जिद देखने को मिलेगी। और यहाँ मजार, पानीपत की मजार में अली शाह कलंदर की मजार, शेख अनामुल्ला की मजार, गौस अली शाह की मजार आपको देखने को मिलेगी। मकबरे की बात करें तो इब्राहिम लोधी का मकबरा, हेमू का मकबरा देखने को मिलेगा। दरगाहों की बात करें तो बू अली शाह कलंदर की दरगाह और सैयद रोशन अली शाह की दरगाह, हाली की दरगाह, जलालुद्दीन की दरगाह आपको देखने को मिलेगी यहाँ। और प्रमुख उद्योगों में सूती, ऊनी, और आप देखेंगे ऊनी वस्त्र, चीनी उद्योग, पेट्रोलियम, विद्युत उपकरण, कालीन उद्योग, रासायनिक उद्योग यहाँ आपको देखने को मिलेगा। और एशिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी भी आपको यहाँ देखने को मिलेगी। और तापी विद्युत केंद्र भी, नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड, यूरिया संयंत्र, कैप्टिव विद्युत संयंत्र, कृत्रिम रबड़ संयंत्र यहाँ देखने को मिलेंगे। पानीपत में कई पर्यटक स्थल हैं जो आकर्षण का केंद्र है, जैसे पानीपत युद्ध संग्रहालय, हेमू समाधि, बाबर व अकबर की छावनी, सौंदापुर गांव में इब्राहिम लोधी की कब्र, काबुली बाग, देवी मंदिर, काला आम, साल सालरगंज गेट, तेरहवीं सदी सूफी संत बू अली शाह कलंदर की कब्र, पानीपत संग्रहालय यहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। ठीक है, हुमायूं की समाधि भी देखने को मिलेगी आपको, इब्राहिम लोधी का मकबरा भी देखने को मिलेगा, काबुली बाग ये आप लोगों को मुगल सम्राट बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई में इब्राहिम लोधी पर अपनी जीत के जश्न में मनाने के लिए बनवाया था। देवी मंदिर, सलारजंग गेट के समीप स्थित देवी मंदिर इस पानीपत में उपलब्ध प्राचीन हिंदू मंदिर है। काला आम, ये आप देखें सत्तर हजार मराठों के बलिदान की कहानी जिसमें पानीपत की तीसरी लड़ाई में वीर गति को प्राप्त हुए थे।
सलारगंज गेट पानीपत नगर के मध्य स्थित त्रिपोलिया दरवाजा प्राचीन आबादी के प्रवेश इसे देखने को मिलेगा। इसका निर्माण ब्रिटिश काल में हुआ था। बू अली शाह कलंदर का मकबरा, अरंतुक यक्ष मंदिर यहीं आपको देखने को मिलेगा। सिद्ध शिव शनिधाम पानीपत में ही देखने को मिलेगा। मंदिर गुरुद्वारा पानीपत में ही देखने को मिलेगा। गुरु नानक द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। रामचंद्र जी का मंदिर भी यहीं आपको देखने को मिलेगा। महाराजा सिंधिया द्वारा निर्मित करवाया गया था। दिगंबर जैन का मंदिर भी आपको देखने को मिलेगा। ये सत्रहवीं शताब्दी में बनवाया गया था। कबीर उल उलिया हजरत जलालुद्दीन की दरगाह भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। सैयद रोशन अली शाह दरगाह देखने को मिलेगा। अल्ताफ हुसैन हाली की कब्र भी यहीं आप लोगों को देखने को मिलेगी। जामा मस्जिद ये आप लोग सत्रहवीं शताब्दी में बनवाया गया था। हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन का मकबरा भी यहीं देखने को मिलेगा। मदरसा ये गुम्बद भी, गुम्बदान भी यहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। फखरुद्दीन हाफिज जमाला का मकबरा, यह मकबरा बू अली शाह कलंदर के माता पिता का है और दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन मसूद शाह के समय 1246 में बनाया गया था। पानीपत का किला भी आप लोगों को यहीं देखने को मिलेगा। श्री श्याम जी का मंदिर गांव चोलकाना में देखने को मिलेगा। प्रगटेश्वर महादेव महादेव धाम गांव भादर में देखने को मिलेगा। गांव पाथरी में शीतला माता का मंदिर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। दरवाजा शमसुद्दीन का मकबरा और साहिल विलायती का मजार भी देखने को मिलेगी। प्रेम मंदिर यहीं आपको देखने को मिलेगा। बाबा जोत, आप देखें कि जोत सचियार पानीपत के से दिल्ली की तरफ सिखों के गुरु बाबा जोध सचियार का गुरुद्वारा अपने एक विशेष महत्ता रखता है यहाँ, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। पानीपत का जिला का मान्यता अनुसार महर्षि पाणिनि के नाम पर पड़ा है। देश का पहला बेंटोनाइट सल्फर प्लांट यहीं पर देखने को मिलेगा। युधिष्ठिर संवाद पानीपत के सिंह सिंह पथरी गांव में हुआ था और यक्ष युधिष्ठिर। भारतीय सेना हेतु 75% कपड़ों की आपूर्ति पानीपत से होती है। हरियाणा राज्य का यह जिला नेशनल हाईवे नंबर एक पर देखने को मिलेगा। 22 जनवरी 2015 को हरियाणा की पानीपत से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत हुई थी। पानीपत जिले का पंचरंगा आचार पूरे हरियाणा में प्रसिद्ध है और हरियाणा में 20 ऊर्जा पार्क हैं, जिनमें प्रथम जिला ऊर्जा पार्क पानीपत नेथला से ने बन ने बनाया गया था, बनवाया गया था। हरियाणा में निर्यातकों की सहायता के लिए पानीपत और रेवाड़ी में कंटेनर स्टे, कंटेनर स्टेशन बनाए गए। नेत्रहीन बच्चों हेतु सरकारी संस्थान पानीपत जिले में खोले गए। देश का पहला बेंटोनाइट सल्फर प्लांट पानीपत में ही है। प्रजापति ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय भी इसी जिले में देखने को मिलेगा। हरियाणा के पानीपत में एक अमोनियम प्लांट भी स्थापित किया गया है, तो ये भी याद रखिएगा। ये आपके पानीपत की कहानी खत्म होती है।
अब हम लोग सोनीपत के बारे में बात कर लेते हैं। हरियाणा का अगला जिला है सोनीपत, और ये आप देखेंगे सोनीपत दिख रहा होगा। इसकी सीमा पानीपत से लगती है, जिंद से लगती है, रोहतक से लगती है, और आप देखेंगे इसकी सीमा झज्जर से लगती है यहाँ देखिए, और दिल्ली से लगती है राज्यों में, और उत्तर प्रदेश से भी लगती है इसकी सीमा। अगर हम लोग इसकी बात करें तो आप देखेंगे हरियाणा के मध्य पूर्व भाग में देखने को मिलेगा। 22 दिसंबर 1972 को इसे राज्य बनाया गया था। इसका मुख्यालय सोनीपत में ही देखने को मिलेगा। क्षेत्रफल 2122 वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। सोनीपत का उपमंडल सोनीपत, गोहाना, गन्नौर, खरगोदा है। गन्नौर आप देखें खरदौ, खरगोदा, खरखोदा और राई, सोनीपत, मुंडलाना, कथूरा, गोहाना, मोरथल है। सोनीपत की तहसील की बात करें तो सोनीपत, गन्नौर, गोहाना, खरगोदा है। और सोनीपत की उप तहसील राई, खान, पोंकला देखने को मिलेगी। यहाँ की जनसंख्या आप देखेंगे चौदह लाख अस्सी हजार अस्सी देखने को मिलेगी। और सोनीपत की साक्षरता अस्सी दशमलव आठ प्रतिशत भी है। और सोनीपत का लिंग अनुपात आठ सौ तिरपन, एक हज़ार पुरुषों पर आठ सौ तिरपन महिलाएं हैं। और यहाँ का जनसंख्या घनत्व छः सौ संतानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। इसके उपनाम देखें तो सर्व स्वर्णप्रस्थ भी कहते हैं, सोनी सोने का शहर कहते हैं, साइकिल सिटी भी कहते हैं, एजुकेशन सिटी भी कहते हैं, गोल्डन सिटी यानी कि सोन नगरी भी कहते हैं। और सोनीपत नाम संस्कृत शब्द से अपनाया गया है। संस्कृत भाषा में इसका अर्थ होता है सोने की जगह, स्वर्ण प्रस्थ। एक लोकप्रिय परंपरा यह भी मानती है कि यह महाभारत में उल्लिखित पांच पाठ पाठ यानी कि प्रस्थों इंद्रप्रस्थ, पानीपत, तलपत, भागपत और सोनीपत में से एक है, जो युधिष्ठिर ने दुर्योधन से मांग की थी। ये अर्जुन के तेरहवें वंश के वंशज राजा सोनी के बारे में बताता है। और आप देखेंगे नई दिल्ली से उत्तर में 43 किलोमीटर दूर स्थित इस नगर की स्थापना संभवतः लगभग 1500 ईस्वी पूर्व में हुई थी। ठीक है, और, और आरंभिक आर्यों ने की थी इसे। हिंदू महाकाव्य में महाभारत में इसका सर्व स्वर्ण प्रस्थ के रूप में उल्लेख मिलता है। और शहर में अब्दुल नसीरुद्दीन की मस्जिद आप देखेंगे बारह सौ बहत्तर में, ये ईसा पूर्व होगा, ये आप देखिए बहत्तर ईसा पूर्व और ईस्वी में आप लोग अंतर याद रखिएगा। ईसा के जन्म के पहले की तिथि को आप लोग ईसा पूर्व कह देते हैं, उनकी जन्म के बाद की तिथि को ईस्वी कह देते हैं। ठीक है, बारह सौ बहत्तर में निर्मित हुई थी। ख्वाजा खिज्र का मकबरा है, ये आप देखिए पंद्रह सौ बाईस या पंद्रह सौ पच्चीस ईस्वी में निर्मित हुई थी। और पुराने किले के अवशेष देखने को मिलेंगे। यहाँ पर हिंदुओं का बाबा धाम मंदिर प्रसिद्ध है। और पर्यटक स्थल देखें तो शंभूनाथ नहारी सोनीपत। सोनीपत एक ऐतिहासिक और प्राचीन शहर भी है। हजारों साल पहले राजा सलवान के बाबा पुरानमल जिन्होंने सालकोट पर शासन किया था और ध्यान के लिए जिला सोनीपत में नहर नहरी नहरी गांव आए और आध्यात्मिक आनंद प्राप्त करने के लिए आए थे। चकौर पर्यटन स्थल भी देखने को मिलेगा। संत कुंभा तीर्थ स्थल, प्राचीन माँ काली मंदिर, कामो रोड पर आप देखें सोनीपत में रामलीला ग्राउंड के पीछे माँ महाकाली का एक मंदिर देखने को मिलेगा। छः वर छः हजार वर्ष पुराना देखने को मिलेगा। ब्रिटिश समय तहसील, सोनीपत एक ब्रिटिश काल की तहसील भी रहा है जो कि खास है पर्यटक स्थलों में, वैसे अभी भी खंडर में तब्दील हो चुका है। बड़ खालसा, यहाँ पर भाई जय जेता जी और भाई लखी साहब बंजारा का खास स्थान है, जिसको देखने के लिए लोग काफ़ी दूर से आते हैं। मामा भांजा दरगाह, ये सोनीपत शहर में मामा भांजा दरगाह नामक एक मस्जिद पुरानी डीसी रोड पर स्थित देखने को मिलेगा और ये हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक माना जाता है और सैकड़ों साल पहले यहाँ एक मंदिर होता था। सोनीपत के पार्क देखें, फूड पार्क राई में, फुटवियर और मार्बल पार्क खरखौदा में देखने को मिलेगा। और सोनीपत के विश्वविद्यालय देखें तो भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय खानपुर, दीनबंधु छोटूराम विश्वविद्यालय मुरथल में देखने को मिलेगा। ओपी जिंदल ग्लोबल विश्वविद्यालय सोनीपत में, मोतीलाल नेहरू विश्वविद्यालय राई में, ये हरियाणा का पहला स्पोर्ट्स स्कूल है और इसके पहले कुलपति कपिल देव होंगे। और भारत का ये का पहला पर्यटक विश्वविद्यालय राई में, पंडित लक्ष्मी चंद यूनिवर्सिटी अरटरेना सोनीपत में, सैंडल विश्वविद्यालय सोनीपत में, अशोका विश्वविद्यालय सोनीपत में, B R Ambedkar law university Sonipat में ही, बीपीएस महिला विश्वविद्यालय खानपुर कला, ये भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय उत्तर भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय है और यह विश्वविद्यालय हरियाणा के सोनीपत जिले में खानपुर कला गांव में देखने को मिलेगा। राज्य सरकार की अधिसूचना द्वारा 18 अगस्त 2006 को गुरुकुल को राज्य विश्वविद्यालय के रूप में परिणित किया गया है। कुछ व्यक्ति आप देखिए सोनीपत से जुड़े हुए हैं। दीपचंद बहमन, ये हरियाणा का कालिदास इन्हें कहते हैं, बचपन का नाम छज्जू राम था। मंगीराम हरियाणा की शिरोमणि कवि और ये पंडित लक्ष्मी चंद के चेले थे। और पंडित लक्ष्मी चंद ये आप देखेंगे हरियाणा का शेक्सपियर भी कहते हैं, संगीत की मीरा, हरियाणा का तानसेन, सूरी कवि। इनका जन्म 1903 में और मृत्यु 1945 में हुई थी। गुरु का नाम टिक्का राम था इनके। दीपचंद बहमन और पंडित जख्मी चंद को हरियाणा का कालिदास और हरियाणा का शेक्सपियर भी कहा जाता है। शेक्सपियर कालिदास को कहते थे ना आप लोग। तुले राम सांगी यही एक संग, सांगी कलाकार थे। बाजी भगत सांगी एक सांगी कलाकार। तानसी और नुसी मलिक, इन दोनों ने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी। मीमांसा मलिक जी टीवी की एंकर, उन्होंने उन्नीस सौ अंठानवे में जी न्यूज के साथ एंकर के रूप में अपना करियर शुरू किया था। मेघना मलिक फिल्म और टीवी कलाकार के रूप में। कर्नल होशियार सिंह सोनीपत से। योगेश्वर दत्त हरियाणा खेलों में ब्रांड एम्बेसडर और पतंजलि घी के ब्रांड एम्बेसडर, ट्रैक्टर्स का ब्रांड एम्बेसडर इन्हें बनाया। दीपा मलिक हरियाणा चुनाव आयोग की आप देखेंगे ब्रांड एम्बेसडर और ये दिल्ली चुनाव आयोग की भी ब्रांड एम्बेसडर हैं।
और भारतीय पैरालंपिक कमेटी के अध्यक्ष भी हैं। मूलचंद जैन हरियाणा के गांधी के नाम से मशहूर हैं, ये गुआना से हैं। मौसम खत्री ये कुश्ती खिलाड़ी। कैसन लाल किशन लाल भट्ट ये हरियाणा में सांगी की परंपरा से जुड़े हुए हैं। फौजी मेहर सिंह सुभाष चंद्र बोस के ड्राइवर थे। सोनीपत के मेला, बालकनाथ का मेला, सतकुंभा का मेला, बाबा समाशाह का मेला, ठीक है। सोनीपत का मंदिर, कपड़ेश्वर का मंदिर, ये सोनीपत मार्ग स्थित खरगोदा का छपड़ेश्वर मंदिर प्राचीन धरोहर है। और इस मंदिर के प्रति न केवल आसपास के क्षेत्रों बल्कि आप देखेंगे कि प्रदेश भर के लोगों की अपार श्रद्धा है। यहाँ पर दूर दूर से दर्शन करने लोग आते हैं। शिवरात्रि पर यहाँ मेला भी लगता है, बड़ी संख्या में कांवड़ियाँ आकर शिव जी का जलाभिषेक भी करते हैं। हर्षकालीन ताम मुद्राएं भी हरियाणा के इस जिले में मिली हैं। सोनीपत की गुहाना की जलेबी पूरे हरियाणा में प्रसिद्ध है और हरियाणा में सबसे ज़्यादा कुंभी खुम्भी का उत्पादन होता है सोनीपत में। और सोनीपत के पहले स्वर्ण प्रस्थ कहा जाता है, फिर स्वर्णपथ कहा जाने लगा। सोनीपत को ऋषि सवर्ण ने बसाया था। सोनीपत खुम्भी यानी मशरूम के लिए प्रसिद्ध है। और सोनीपत में देश की पहली आधुनिक आंगनबाड़ी स्थापित की गई हसनपुर गांव में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व खरगोदा खरखौदा से विरासत अली ने किया था। अठारह सौ अस्सी में सोनीपत को रेल मार्ग से जोड़ा गया था। उन्नीस सौ इक्यावन में सोनीपत में एटलस साइकिल उद्योग की स्थापना हुई है। उन्नीस दो हज़ार पंद्रह में सोनीपत को नगर निगम घोषित किया गया था। ये हरियाणा का दसवां नगर निगम है। सोनीपत रोहतक मंडल में आता है और गोहाना के किला पृथ्वीराज चौहान ने बनवाया था। गन्नौर में अंतर्राष्ट्रीय मंडी जो कैशलेस मंडी देखने को मिलेगी। शेष सैया पर लेटे भगवान विष्णु की मूर्ति फिजलपुर सोनीपत से मिली है। हर्षकालीन मुद्राएं सोनीपत से मिली हैं। मुगल वास्तुकला के अवशेष भी आपको सोनीपत से ही देखने को मिले हैं। गोहाना में माथुराम हलवाई की जलेबी प्रसिद्ध है। यहाँ सोनीपत का घेवर भी बहुत प्रसिद्ध है। गोहाना में ही पीर जमाल की दरगाह है जो हिंदू और मुस्लिम की एकता के लिए जानी जाती है। रिवाज खान का मकबरा भी सोनीपत में देखने को मिलेगा। एथेनॉल प्लांट भी सोनीपत में देखने को मिलेगी। खेड़ी गुर्जर सोनीपत में मिट्टी के बर्तन के अवशेष भी मिले हैं। सोनीपत में आप देखें नेशनल हाईवे चवालीस भी गुजरता है यहाँ से। सोनीपत में यमुना नदी भी बहती है। ककरौई जल विद्युत परियोजना भी सोनीपत में है। बिजली विभाग ने सोनीपत जिले में बिजली रथ की शुरुआत की। Haryana state health research centre की तरफ से सोनीपत में पचास लाख का इनाम में मिला है इसे। तो ये आपकी सोनीपत की कहानी खत्म होती है। अब हम लोग बात करते हैं रोहतक के बारे में। हरियाणा का अगला जिला है आपका रोहतक और इसमें आप देखेंगे आपको रोहतक दिख रहा होगा। इसकी सीमा आप देखिए हिसार से लगती है, जिंद से लगती है, सोनीपत से लगती है, झज्जर से लगती है और चरखी दादरी से लगती है और भिवानी से लगती है। ठीक है, और अंतर्राज्यीय सीमा इसकी नहीं लगती है, ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। रोहतक की स्थिति हरियाणा के उत्तर पूर्व पूर्वी किनारे पर देखने को मिलेगा। 1 नवंबर 1966 में इसे जिला बना दिया गया था। इसका मुख्यालय रोहतक में ही देखने को मिलेगा। इसका क्षेत्रफल 1745 वर्ग किलोमीटर है। इसके उपमंडल रोहतक हो गया, महम हो गया, सांपला देखने को मिलेगा। रोहतक तहसील हो गई, महम तहसील हो गई, सांपला, कालानौर इसकी तहसील है। उप तहसील की बात करें तो लाखन माजरा इसकी तहसील है। रोहतक, महम, सांपला, कालानौर, लाखन माजरा इसके देखने को मिलेगा। इसकी क्षेत्रफल अगर जनता की बात करें तो दस लाख अंठावन हजार छह सौ तिरासी देखने को मिलेगी और साक्षरता पचासी दशमलव सात प्रतिशत है और लिंग अनुपात आठ सौ पचासी है और जनसंख्या घनत्व आठ सौ सड़सठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। इसके उपना उपनाम देखें तो एजुकेशन हब के नाम से जानते हैं। राणा रानी तारावती के पुत्र रोहितास के नाम पर इसे हार्ट ऑफ हरियाणा के नाम से हरियाणा की राजनीतिक राजधानी भी कहते हैं। आप लोग बताइए हृदय प्रदेश किसे कहते हैं, या आप लोग नीचे कमेंट में लिखिएगा। और कहा जाता है कि पहले रोहतासगढ़, रोहतास का दुर्ग कहलाने वाले रोहतक की स्थापना रोहतास नामक एक राजा के द्वारा की गई थी। 1140 में निर्मित दीनी मस्जिद है यहाँ। और 30 दिसंबर 1803 को हस्ताक्षर किए सुरजीत अर्जुन गांव की संधि द्वारा यमुना के पश्चिम में बैठे सिंधिया के अन्य की अन्य संपत्तियों के साथ रोहतक क्षेत्र ब्रिटिशों के पास आ गया था और उत्तर पश्चिमी प्रांतों में की प्रशासन में आ गया था। रोहतक जिले में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ मई के तीसरे सप्ताह में हुई थी और रोहतक से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व हसन अली, अब्दुल संबंध और विरासत अली ने किया था, जबकि सांपला से क्रांति का नेतृत्व सावा खान ने किया था। अक्टूबर अठारह सौ अठासी में तुर्राबाज खां की अध्यक्षता में कांग्रेस की सार्वजनिक बैठक हुई थी और अप्रैल 1955 में हरियाणा की सीमा निर्धारण के लिए भारतीय सीमा आयोग का आगमन रोहतक जिले में हुआ था। और 17 फरवरी 1921 को महात्मा गांधी ने रोहतक के रामलीला मैदान में भाषण दिया था। बेस्ट हाई स्कूल रोहतक की नींव रखी थी, जो अब जाट स्कूल है। मार्च उन्नीस सौ उनतीस में आप देखेंगे रोहित रोहतक जिले में हुई एक सभा की अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू ने की थी। और जो आप देखते हैं कि किसके पिता थे, ये थे किसके पिता, पंडित जवाहरलाल नेहरू के, जो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। खिलाफत आंदोलन के दौरान जेल में बंद कैदियों से मिलने के लिए महात्मा गांधी और आलू बंधु रोहतक आए थे। रोहतक जिले में प्राचीन वस्तु अवशेष स्थल और पुरातत्व स्मारक भी है। रोहतक यहाँ से गुप्तकालीन मुद्राएं, कुषाण शैली का द्वारा स्तंभ और युद्धकालीन सांचे सांचे और सिक्के ढालने के सांचे और कनिष्क हुविष्क इत्यादि प्राप्त हुए हैं इनसे जुड़े हुए। आस्थल बोहर, यहाँ से बलराम की मूर्ति मिली है। बोहर माजरा, यहाँ से मुद्रा सांचे प्राप्त हुए हैं। खोखराकोट रोहतक, ये खोखराकोट से इंडो ग्रीक शासकों के सिक्के मिले हैं। खोखराकोट टीले की खुदाई से बौद्ध मूर्तियों के अवशेष भी मिले हैं। बहमन वास रोहतक, यहाँ से महात्मा बुद्ध की मूर्तियां प्राप्त हुई हैं।
दीनबंधु सर छोटूराम स्मारक संग्रहालय, ये गढ़ी सांपला दीनबंधु सर छोटूराम स्मारक रोहतक जिले में देखने को मिलेगा। और इस स्मारक में सर छोटूराम की चौंसठ फुट ऊंची प्रतिमा बनाई गई है, जिसका अनावरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने किया था। सर छोटूराम की यह प्रतिमा हरियाणा राज्य की सबसे ऊंची प्रतिमा भी है। यहाँ आप देखें विभिन्न शिक्षण संस्थान भी है। रोहतक जिले में काफ़ी शिक्षण संस्थान है, जिसमें वजह से रोहतक को हरियाणा का एजुकेशन हब भी कहते हैं। महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी, महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी की स्थापना 1976 में हुई थी यहीं रोहतक में, और इस विश्वविद्यालय का नाम संत दयानंद सरस्वती के नाम पर रखा गया है। और आप देखें Pandit Bhagwat Dayal Sharma post graduate institute of medical science भी है। पंडित बी डी शर्मा की स्थापना एक मेडिकल शिक्षा संस्थान के रूप में रोहतक में 1960 में हुई थी और इसे यूनिवर्सिटी का दर्जा 2008 में मिला। बाबा मा मस्तनाथ यूनिवर्सिटी अस्तर बोहर में देखने को मिलेगा। बाबा मस्तनाथ विश्वविद्यालय एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जिसकी स्थापना 10 फरवरी 2012 को की गई थी और ये दिल्ली रोहतक नेशनल हाईवे पर आपको देखने को मिलेगा। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट ये रोहतक में देखने को मिलेगा। 2009-10 में इसकी स्थापना हुई थी। उत्तर भारत और एनसीआर रीजन का पहला आईएम है। यह मुख्य रूप से मैनेजमेंट के कोर्स उपलब्ध करवाता है। The state institute of film and आप देखेंगे फिल्म एंड टेलीविजन राज्य फिल्म व टेलीविजन संस्थान की स्थापना सिनेमा को बढ़ावा देने के लिए 2011 में की गई थी। इसके अलावा Vivesh college of engineering Jat college भी रोहतक जिले में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर्यटक स्थल की बात करें तो तिलियार झील, तिलियार झील रोहतक जिले में ही देखने को मिलेगी। 132 एकड़ में फैली हुई है। तिलियार झील में स्पार्कलिंग रेस्टोरेंट और बार भी है। तिलियार झील के पास साहसिक खेल और मिनी चिड़ियाघर, खिलौना ट्रेन और झूले आदि बच्चों के मनोरंजन भी देखने को मिलेंगे। स्प्लैश वाटर पार्क, यह भी आप लोगों को दिल्ली हिसार मार्ग पर लगभग पाँच एकड़ में फैला हुआ है। महम की बावड़ी, इसे आप लोग ज्ञानी चोर की बावड़ी भी कहते हैं। और महम शहर रोहतक हिसार मार्ग पर रोहतक शहर से 30 किलोमीटर दूर देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक स्वर्ग का झरना भी है, ठीक है। और इस स्वर्ग के झरने का निर्माण उस समय हुआ था मुगल राजा शाहजहां की सूबेदार सेदू कलाल ने करवाया था सोलह सौ अंठावन से उनसठ ईस्वी में। इसमें एक कुआं भी है जिस तक पहुंचने के लिए एक सौ दो, एक सौ एक सीढ़ियाँ लगी हुई है, लेकिन फिलहाल इसमें बत्तीस सीढ़ियाँ हैं बची, बाकी हालत खस्ता हो चुकी है, बहुत पुरानी है ना। अस्तर वो हट हट ये आप देखें यही रोहतक दिल्ली रोहतक शहर से सात किलोमीटर देखने को मिलेगा। और बोहर एक मठ है, गुरु गोरखनाथ को मानने वाले रहते हैं यहाँ। इनको मानने वाले लोगों में भगवान शिव की अति अटूट श्रद्धा भी है। गोरखपुर, गुरु गोरखपुर को इस मठ का संस्थापक भी माना जाता है।
ठीक है। गौ वर्ण का तालाब, ये आपको रोहतक जिले में देखने को जाता है। इस तालाब का नाम गौ करण, आप देखेंगे महाराज करण महाराज के द्वारा नाम पर रखा गया है। चिल आउट जोन, ये आप देखिए द एडवेंचर पार्क एक पार्क है जो आगंतुकों को अपने उबाऊ और व्यस्त कार्यक्रम से खुद को फिर से खुशी नमा बनाने में मदद करता है। गुरुद्वारा लाखन माजरा, ये भी आप लोगों को यही लाखन माजरा गांव में देखने को मिलेगा। गुरु तेग बहादुर दिल्ली शहादत देने वाले जाने से पहले यहाँ तेरह दिन रुके थे। गुरुद्वारा बंगला साहिब, यह यहाँ सिख के नौवें गुरु तेग बहादुर को समर्पित है। गुरुद्वारा मंजी साहिब, यह रोहतक जिले में देखने को मिलेगा। महम का ऐतिहासिक चबूतरा, ये महम चौबीसी का ऐतिहासिक चबूतरा देखने को मिलेगा, पूरे देश में ये प्रसिद्ध है। पार्क, ठीक है। रोहतक जिले की मस्जिदें हैं सी से शीश महल या सी शीश से बाली मस्जिद। यह मस्जिद रोहतक जिले में चमेली गांव में देखने को मिलेगा। इस मस्जिद का प्रवेश द्वार संगमरमर से बनाया गया हुआ है और कलात्मक दृष्टि से यह मस्जिद अपने समय की उत्तम दर्जे की मस्जिद है। यह मस्जिद आठ फुट ऊंचे चबूतरे पर बनी है। दीनी मस्जिद, यह मस्जिद रोहतक जिले में देखने को मिलेगा। इस मस्जिद के अंदर आप देखें ग्यारह सौ वर्ष पुराना महावीर मंदिर है और सम्राट औरंगजेब के शासनकाल में मुसलमानों ने इस मंदिर को मस्जिद का रूप दिया था और उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद इस, इस, इसे फिर से मंदिर का रूप दिया गया। लाल मस्जिद भी देखने को मिलेगा रोहतक जिले में ही और हाजी अली ने करवाया था इस मस्जिद का और लाल पत्थरों से बनी हुई है। यहाँ आप देखिए रोहतक में जिल मेले भी लगते हैं। बाबा मस्तनाथ का मेला अस्तर बोहर में, शिवजी शिवरात्रि का मेला किलोरी में, किलोई में श्याम जी का मेला, दोबलन माजरा में बाबा जमुना दास का मेला, भलोट में होला महोल्ला महोत्सव, ये लाखन माजरा में जन्माष्टमी का मेला भी लगता है। और आप देखिए रोहतक जिले से संबंधित कुछ व्यक्ति भी हैं। सर छोटू राम, छोटू राम किसानों की आवाज़, किसानों के मसीहा, रहबर ए आजम, दीनबंधु चौधरी छोटू राम जी आदि नाम से इन्हें काफ़ी जानते हैं आप लोग। इनका जन्म 24 नवंबर अठारह सौ अट्ठासी को रोहतक जिले की गढ़ी सांपला में हुआ था। इनका वास्तविक नाम रिचपाल था और छोटू राम जी ने आगरा विश्वविद्यालय से वकालत की पढ़ाई की थी और 1916 में जाट गजट समाचार पत्र निकाला जो उर्दू भाषा में था। भागड़ा के डैम के वास्तुकार भी सर छोटू राम को माना जाता है। इनकी उपलब्धियों में अगर देखें तो 1923 में यूनियनिस्ट पार्टी का गठन, 1924 में जमींदारा लीग की स्थापना, 1937 में छोटू राम को सर की उपाधि दी गई थी और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान यह उपाधि वापस लौटा दी थी इन्होंने। 1938 में किसानों की अनाज की बिक्री हेतु मार्केटिंग बोर्ड का गठन किया गया था। 1945 में 9 जनवरी 1945 को सर छोटू राम की लाहौर में मौत हो गई थी। पंडित नेकी राम शर्मा, पंडित नेकी राम शर्मा का भी जन्म 7 सितंबर अठारह सौ सतासी को कैलांग गांव में रोहतक में हुआ था। यह गांव भिवानी जिले में आता है, अब पहले ये रोहतक में आता था। इन्होंने सन 1930 में संदेश नामक सप्ताह साप्ताहिक समाचार पत्र निकाला था। इन्हें हरियाणा केसरी के नाम से भी जाना जाता है। पंडित नेकी राम शर्मा की मृत्यु 8 जून 1956 को हुई थी। भूपेंद्र सिंह हुड्डा, ये आप देखिए हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। इनका जन्म 15 सितंबर 1947 को सांगी गांव रोहतक में हुआ था। दीपेंद्र हुड्डा, ये भूपेंद्र सिंह हुड्डा के सुपुत्र हैं और रोहतक से लोकसभा सदस्य भी हैं।
और श्री मनोहर लाल खट्टर ये वर्तमान में हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं। इनका जन्म आप देखिए 5 मई उन्नीस सौ चौवन को निंदामा महम रोहतक में हुआ था। इस इनका विधानसभा क्षेत्र करनाल जिले में है। चौधरी रणजीत सिंह हुड्डा, इनका जन्म 26 नवंबर 1914 को सांगी गांव रोहतक में हुआ था। चौधरी रणवीर सिंह हुड्डा ने भारत की आज़ादी के समय काफ़ी बढ़ चढ़ कर भाग लिया था। इन्होंने हिंदी हरियाणा नाम से पत्रिका का संपादन भी किया था। इनके पिता का नाम आप देखें मातूराम था। ममता खरब, ममता खरब का जन्म 26 जनवरी 1982 को हरियाणा के रोहतक में हुआ था। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय हॉकी टीम की कप्तान भी रह चुकी हैं। ममता खरब को भारतीय हॉकी टीम की गोल्डन गर्ल के, गर्ल के नाम में से भी जानते हैं। अभी भी haryana police विभाग में डीएसपी के पद पर तैनात हैं। इन्हें भीम पुरस्कार और अर्जुन पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। साक्षी मलिक ये भारतीय कुश्ती की खिलाड़ी हैं। साक्षी मलिक का जन्म 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को मोखरा गांव रोहतक में हुआ था। इन्होंने 2016 की आप देखें ओलंपिक खेल में ब्राजील में रियो जेनेरो में कांस्य पदक जीता था। अर्जुन पुरस्कार मिला है 2017 में। 2018 में गोल्ड कोस्ट में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम्स में कांस्य पदक जीता था। और ये आप देखिए साक्षी मलिक, सब ये आप देखिए हरियाणा में ही आपको पहलवान देखने को मिलेंगे। रणदीप हुड्डा, ये आप सभी जानते हैं बॉलीवुड के अभिनेता हैं, जिनका जन्म 20 अगस्त 1976 को रोहतक जिले में हुआ था। अशोक कुमार गर्ग, ये भारतीय कुश्ती के खिलाड़ी हैं, जिनका जन्म 7 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को रोहतक जिले में हुआ था। उन्हें कई उपाधियों से नवाजा चुका है। 1990 में सितारा ए हिंद की उपाधि हरियाणा सरकार ने खेल पुरस्कार दिया इन्हें। उन्नीस सौ इक्यानवे में सितारा ए पंजाब और उन्नीस सौ तिरानवे में अर्जुन अवार्ड भी मिला है। जेपी कौशिक ये संगीतकार हैं, जिनका जन्म रोहतक जिले में हुआ था। बहुरानी चंदावल अन्य हरियाणवी फिल्मों में इन्होंने गीत दिया। नसीब सिंह कुंडू ये अभिनेता है, इन्होंने प्रसिद्ध चंदावल फिल्म में रुंडा का किरदार निभाया। सुभाष घई, अशोक घई, अश्विनी चौधरी, इनका संबंध आप देखेंगे रोहतक जिले से है और ये बॉलीवुड में प्रसिद्ध निर्माता निर्देशक हैं। अमित कुमार रोहतक जिले से संबंधित है, कुश्ती खिलाड़ी हैं। दयाचंद मायना एक कविताकार हैं, इनका संबंध रोहतक जिले से है। मोहित अहलावत, पूजा बत्रा एक कलाकार हैं। मनोज कुमार अभिनय निर्माता निर्देशक हैं। जसविंदर नरूला नायक हैं। अरविंद स्वामी निर्देशक हैं ये, ठीक है। और महाभारत की नकुल दिग्विजय ने में रोहतक का वर्णन मिलता है। और महाभारत के अनुसार पांडवों योद्धा नकुल ने इस जिले की ओर बढ़ रही यह पाया, बढ़कर यह पाया कि यहाँ मत मयूरक नामक लोग बसे हुए हैं। यह प्राचीन समय में राजा कार्तिकी का राज हुआ करता था और किसी भी राज्य से इसकी सीमा नहीं लगती है। ये भी रोहतक में कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ सतासी में हुई थी। महात्मा गांधी आपको बताया है कि रोहतक भी आए थे 8 अक्टूबर 1920 को। 1926 में सर्वप्रथम इंजीनियर इंटरमीडिएट स्तर का कॉलेज भी यहाँ खुला था। हिंदी समर्थन सत्याग्रह आंदोलन भी सबसे प्रभावी जिला रोहतक और हिसार थे।
एकल खिलाड़ी योजना के कारण इस जिले को का तेजी से औद्योगिकरण भी हो रहा है। हरियाणा पहला एलिवेटेड रेलवे ट्रैक यहीं पर बनेगा, जिसकी लागत आप देखिए 314 करोड़ रुपए है। कांग्रेस की पहली सार्वजनिक सभा हरियाणा के रोहतक में 12 अक्टूबर अठारह सौ छियासी में हुई थी, जिसके अध्यक्ष तुर्राबाज थे। इस जिले पर आर्य समाज का प्रभाव भी सबसे अधिक पड़ा है। इंडो ग्रीक शासकों के सिक्के भी खोखरा कोट से मिले हैं। यहाँ से आपको कुषाणकालीन मूर्तियाँ भी मिली हैं। और आप देखेंगे यहाँ से रोहतक में दुर्गा मंदिर का शिलान्यास लाला लाल बहादुर शास्त्री की वह लाल बहादुर शास्त्री वह उनकी पत्नी ने किया था। ठीक है, भगवान कृष्ण के भाई बलराम की मूर्ति भी रोहतक में देखने को मिलेगा। गुरु तेग बहादुर की याद में लाखन माजरा में बनाया गया है डोडा मोहल्ला उत्सव मनाया जाता है। लॉर्ड इरविन की ट्रेन के नीचे बम यहीं पर रखा गया था। पद्मश्री सेठ किशन दास का संबंध भी हरियाणा जिले की इसी जिले से है। कुषाण शैली द्वारा रोहतक में स्थित है। आकाशवाणी केंद्र, ये आप देखेंगे कि रोहतक जिले में हरियाणा का सबसे पुराना आकाशवाणी केंद्र स्थापित है, जिसकी स्थापना 8 मई उन्नीस सौ छिहत्तर को हुई थी। यह हरियाणा का पहला आकाशवाणी केंद्र है। राज्य स्तरीय युद्ध स्मारक, रोहतक जिले में राज्य स्तरीय युद्ध स्मारक महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी में स्थित है। जिला स्तरीय युद्ध स्मारक भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। मानसरोवर पार्क भी यही है। हरियाणा का पहला कॉलेज पंडित नेकीराम शर्मा कॉलेज यहीं आपको देखने को मिलेगा। चलिए ये भी आप लोग देखने को मिलेगा। और राजीव गांधी स्टेडियम की स्थापना 2012 में यहीं हुई थी। एथलेटिक्स बॉक्सिंग अकादमी रोहतक जिले में देखने को मिलेगी। सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम की स्थापना 2018 में की गई थी। और आप देखिए महम शुगर मिल की स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई। रोहतक शुगर मिल की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। तो ये कहानी आप देखेंगे कि रोहतक की आपकी खत्म हो जाती है। तो हरियाणा का अगला जिला है भिवानी, और आप देखेंगे कि इसकी सीमा हिसार से भी लग रही है, रोहतक से भी लग रही है, चरखी दादरी से भी लग रही है और महेंद्रगढ़ से भी इसकी सीमा लग रही है और अंतर्राज्यीय सीमा इसकी राजस्थान से लग रही है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। भिवानी हरियाणा के मध्य पश्चिम भाग में देखने को मिलेगा और 22 दिसंबर 1972 को इसे जिला बनाया गया था। इसका मुख्यालय भिवानी में ही देखने को मिलेगा। इसका क्षेत्रफल पाँच हज़ार नौ सौ माफ करिए, पाँच हज़ार निन्यानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और इसके उपमंडल भिवानी हो गया, लोहारू हो गया, सिवानी हो गया और तोशाम हो गया। इसकी तहसीलें भिवानी, भवानी खेड़ा, तोशाम, दादरी और लोहारू और सिवानी और इसकी उप तहसील वाड़ बाढ़डा और बोधकला। और इसकी जनसंख्या की अगर बात करें तो आप देखेंगे कि एक लाख छियानवे हज़ार सत्तावन जनसंख्या है यहाँ की। और साक्षरता आप देखिए तिरासी दशमलव नौ परसेंट है। लिंगानुपात छः सौ छियासी आठ सौ छियासी है, एक हज़ार पुरुषों पर आठ सौ छियासी महिलाएं। और इसका जनसंख्या घनत्व आप देखें तीन सौ बयालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। अब आप देखिए बड़ा क्षेत्रफल है तो आराम से बिंदास रहते हैं लोग। इसके प्राचीन नाम देखें तो बस्त नगरी के नाम से जानते हैं, हरियाणा की काशी भी कहते हैं, छोटी काशी भी कहते हैं, मंदिरों का नगर कहते हैं, मिनी क्यूबा भी कहते हैं, बॉक्सिंग का पावर हाउस भी कहते हैं, सिटी ऑफ वॉर जॉर हीरोज भी कहते हैं इसे, ठीक है। और एशिया का सबसे बड़ा वाटर बड़ा वाटर वर्कस या आपको बापोड़ा में देखने को मिलेगा। भिवानी टेक्सटाइल भी मिल भी देखने को मिलेगी। राजपूत राजपूत राजा नीम की पत्नी भानी के नाम पर इसका इसको बसाया गया, इसका नाम भिवानी पड़ा। मुगल काल में भिवानी वाणिज्य का मुख्य केंद्र भी था। आईना ए अकबरी आईने अकबरी भिवानी का जिक्र मिलता है उसमें। भिवानी में कांग्रेस की स्थापना पंडित नेकी राम शर्मा ने 1919 में की थी। भिवानी टेक्सटाइल मिल कपड़ों और धागों का निर्माण करता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी। राजपूत राजा नीम की पत्नी भानी के नाम पर इसका शहर का नाम पड़ा है। हरियाणा के तीन मुख्यमंत्री बंसीलाल, हुकुमचंद और बनारसी दास गुप्ता की जन्मस्थली भी ये है। हरियाणा में इस जिले का जल स्तर सबसे नीचा भी है, तो ये भी याद रखिएगा। हरियाणा विद्यालय विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में चंडीगढ़ में हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ इक्यासी में इसे भिवानी में ट्रांसफर कर दिया था। हरियाणा ओपन बोर्ड भिवानी में देखने को मिलेगा, उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। चौधरी बंसीलाल विश्वविद्यालय भी यहाँ देखने को मिलेगा, सन 2010 में इसकी स्थापना हुई थी। तोशाम की बरादरी भिवानी में है, जिसको पृथ्वीराज चौहान की कचहरी भी कहा जाता है। भिवानी बॉक्सिंग क्लब भी भिवानी में है, जिसे बॉक्सिंग का पावर हाउस कहते हैं। भिवानी की सीमा राजस्थान से लगती है। भिवानी में मोटे अनाजों का उत्पादन होता है, जैसे चौन, जौ, चना, बाजरा। सबसे अधिक भेड़ भिवानी में आपको देखने को मिलेगी। बाबा सतारा का संग्रहालय भिवानी में देखने को मिलेगा। मैथा मैताथल भिवानी में है और मैताथल से रामायण पढ़ने का स्थान नचार खेड़ा से मिला है और नचार खेड़ा से रामायण के श्लोक भी मिले हैं। मितान मिताथल से समुद्रकालीन सिक्के, खिलौने, सांचे और चूल्हा भी मिला है। हरियाणा का पहला आदर्श गांव सुई भिवानी में ही है। हरियाणा का पहला वाटर बॉक्स गांव बपौड़ा भी यहीं देखने को मिलेगा। हरियाणा में सबसे पहले पशु के पशु क्रेडिट कार्ड की शुरुआत करने वाला भिवानी ही जिला है। कुछ और तथ्य देख लीजिए। हरियाणा के भिवानी जिले में पहला ग्रामीण Bank खोला गया था। चिंकारा प्रजनन केंद्र केरू भिवानी में देखने को मिलेगी। उन्नीस सौ पचासी छियासी में इसकी स्थापना हुई। एक छोटा सा चिड़ियाघर है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी तिरासी में हुई थी। भिवानी जिला जौ चना के उत्पादन में हरियाणा में प्रथम स्थान है। हरियाणा राज्य में सर्वाधिक पक्की सड़कें की लंबाई भी आपको भिवानी में देखने को मिलेगी। भिवानी टेक्सटाइल मिल की स्थापना भिवानी जिले में उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी और 1945 में सूती वस्त्र उद्योग की पहली मिल की स्थापना यहाँ हुई थी। भीम स्टेडियम, भीम सिंह स्टेडियम और तोशाम की पहाड़ी भिवानी में देखने को मिलेगा। भिवानी जिले में बॉक्सिंग क्लब भी आपको देखने को मिलेगा, जिसे बॉक्सिंग का पावर हाउस भी कहते हैं आप लोग। भिवानी जिला हरियाणा के तीन मुख्यमंत्रियों की स्थली रहा है, बता चुका हूँ।
तो इसके शीतला माता से संबंधित तीर्थ भिवानी गांव में है। आसिफ अली द्वारा निर्माण कराई गई लाल मस्जिद भी भिवानी में देखने को मिलेगा। सौर विद्युत केंद्र भिवानी के में ही देखने को मिलेगा। खनिज संसाधन में भिवानी जिले में चूना पत्थर और सोरा मिलता है। रेड रॉबिन और बिया पर्यटक भिवानी में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ चिंकारा प्रजनन केंद्र है। कुछ तीर्थ स्थल देखें तो बया पर्यटन स्थल, मिनी चिड़ियाघर, रेड रॉबिन। और यहाँ के प्रशिक्षित शिक्षण संस्थान देखें तो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड, और आप देखेंगे कि हरियाणा ओपन बोर्ड, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। Technological institute of textile and science science इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में जी डी बिरला ने की थी। चौधरी लाल बंसी लाल चौधरी बंसी लाल यूनिवर्सिटी भिवानी जिले में आपकी देखने को मिलेगी। इसकी स्थापना 2014 में हुई थी। भिवानी में आप देखें पूर्णमासी का मेला भी लगता है, सती का मेला लगता है, मूंगीपा का मेला लगता है, बाबा खेड़ खेड़े वाले का मेला लगता है, मुबिया मुखिया बाबा का मेला लगता है, देवसर का मेला लगता है। यहाँ से जुड़े हुए व्यक्ति हैं पंडित नेकी राम, इनका जन्म 4 सितंबर अठारह सौ सतासी में हुआ था। हरियाणा केसरी के नाम से भी आप लोग नहीं जानते हैं। होम रूल एक्ट के नेतृत्व पंडित नेकी राम शर्मा ने हरियाणा में किया था। पंडित नेकी राम शर्मा ने 1920 में महात्मा गांधी को भिवानी में हरिजन आंदोलन शुरू करने के लिए बुलाया था। पंडित नेकी राम 1930 में एक पत्रिका निकाली थी जिसका नाम संदेश और संदेश पत्रिका उर्दू भाषा में थी। चौधरी बंसीलाल 1927 में इनकी का जन्म होता है, 2006 में इनकी डेथ होती। तीन बार मुख्यमंत्री बने, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियानवे। बंसीलाल भारत के रक्षा मंत्री भी रहे और रेल मंत्री भी रहे। इन्हें विकास पुरुष और लोहे पुरुष के नाम से भी जानते हैं। इनकी पार्टी हरियाणा विकास पार्टी थी और बंसीलाल की पार्टी का चुनाव चिन्ह लड़का लड़की था। बंसीलाल हरियाणा के सबसे युवा मुख्यमंत्री बने थे। बंसीलाल ने 1970 तक प्रत्येक गांव में बिजली पहुंचाई। प्रत्येक गांव में बिजली पहुंचाने वाले पहले हर, पहला राज्य हरियाणा था। बंसीलाल के समय H B S C Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। तो ये भी आप लोग बंसीलाल उन्नीस सौ इकहत्तर में पहली बार जनगणना हुई यहाँ बंसीलाल के समय ही यहाँ, ठीक है, हरियाणा में। उन्नीस सौ छियानवे में शराबबंदी दो साल तक चली थी, एक जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे तक। बंसीलाल का चुनावी क्षेत्र तोशाम था और बंसीलाल ने हरियाणा की दूसरी भाषा तमिल को लागू किया था और हरियाणा के दो बार मुख्यमंत्री रहे हैं बनारसी दास गुप्ता। बनारसी दास गुप्ता तीन पत्रिका निकाली, हरियाणा केसरी, हरियाणा कांग्रेस, हरियाणा कांग्रेस पत्रिका और देश पत्रिका। बनारसी दास गुप्ता का दो बार उप मुख्यमंत्री भी रहे। लीलाराम कुश्ती के खिलाड़ी थे, भिवानी से थे। उन्नीस सौ अंठावन में राष्ट्रमंडल खेलों में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। अरविंद केजरीवाल, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भिवानी के ही हैं, यहाँ के सेवानी गांव मंडी से इनका ताल्लुक है। सेठ छज्जू राम, यह हरियाणा का भामाशाह और हरियाणा का दानवी सेठ कहा जाता है इन्हें। आसन कुमार भारतीय कबड्डी के कोच वर्तमान में, और विजेंद्र सिंह ये बॉक्सर हैं भिवानी से हैं। कविता कुमारी ये बॉक्सर हैं भिवानी से। कैप्टन हवा सिंह ये बॉक्सर हैं भिवानी से। भीम सिंह ये एथलीट हैं, खिलाड़ी हैं भिवानी से।
तो ये आप देखिएगा, रोहिता गांव तो भिवानी में है ही है, रोहितनाथ, और एक क्रांतिकारी थे जिनका नाम था बीरर दास बैरागी, इनको तोप के मुंह पर बांधकर उड़ा दिया गया था। रोहिनाथ गांव में के कुआ का संबंध अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रोहिनाथ गांव में पहली बार मनोहर लाल खट्टर ने तिरंगा फहराया था। यहाँ आप देखें भूतों का मंदिर देखने को मिलेगा, प्रणामी मंदिर, जोगीवाला मंदिर, चार मंदिर, किरोड़ीमल मंदिर, बाबा खेड़े का मंदिर, स्टार स्मारक आपको देखने को मिलेंगे यहाँ। तो शाम का किला आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो शाम की बरादरी यहाँ देखने को मिलेगी आपको। देवी मेला देवसर में देखने को मिलेगा। परमहंस मंदिर तिगडागा में देखने को मिलेगा। गौरी शंकर मंदिर, भूतों का मंदिर उन्नीस सौ उन्नीस में भूत वंश के सेठों द्वारा मल्लू वाले तालाब पर स्थापित किया गया था। ब्याह पर्यटन स्थल भी देखने को मिलेगा। लोहारू का किला देखने को मिलेगा। अर्जुन देव ने आप देखेंगे कि उन पंद्रह सौ सत्तर में इसकी स्थापना की थी। बाबा मुंगीपा धाम देखने को मिलेगा यहाँ। और रंगी साहिब मस्जिद भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसका निर्माण आप देखेंगे लालचंद और मामन ने मिलकर करवाया था। और अष्टकुंड एवं पंचतीर्थ भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। अठारह सौ तिरानवे भिवानी में पहली बार आप देखिए नहर लाई गई थी। उन्नीस सौ तैंतीस में आप देखें भिवानी में वाटर वर्क्स स्थापित किया गया। उन्नीस सौ पैंतीस में गंदे पानी की निकासी की व्यवस्था की न, पक्की नालियां यहाँ की गई थी। अठारह सौ इक्यासी में रेलवे लाइन बिछाने का कार्य हुआ था रेवाड़ी से आप देखेंगे भटिंडा के बीच। अठारह सौ तिरासी में यहाँ रेल यात्रा प्रारंभ हुई थी। अठारह सौ बानवे में आप देखेंगे उग्रसेन के प्रयासों से भिवानी सेंट्रल की कोऑपरेट बैंक की स्थापना भी हुई थी। उन्नीस सौ अड़तालीस में आप देखेंगे बड़ा डाकघर भी खोला गया था। उन्नीस सौ अड़तालीस में टेलीफोन ऑपरेटर की नियुक्ति हुई थी। उन्नीस सौ सत्तावन में पंडित दीनदयाल शर्मा के द्वारा सनातन धर्म संस्कृत पाठशाला की स्थापना भी हुई थी। और सन उन्नीस सौ अड़सठ में पंडित सीताराम शास्त्री द्वारा यहाँ ब्रह्मचार्य चार्य आश्रम की स्थापना की गई थी। जूही सिंचाई योजना ये आप लोगों को यहीं देखने को मिलेगा। लोहारू सिंचाई योजना भिवानी में ही देखने को मिलेगा। चरखी दादरी में लोहारू सिंचाई योजना को इंदिरा गांधी नहर भी कहते हैं आप लोग, ठीक है। तो पूर्व सिंधु घाटी सभ्यता की खान, धुंध और घरों को तस्मा हिल सीमा के आप देखेंगे यहाँ, ठीक है। तो इनके इतिहास से भी याद रखा करिएगा। ये आपकी भिवानी की खत्म कहानी खत्म होती है। चलिए अगला हरियाणा का जिला है चरखी दादरी, और इसके बारे में भी हम लोग बात कर लेते हैं चरखी दादरी के बारे में। और आपको देखने को मिलेगा, यहाँ देखने को मिल रहा है। इसकी सीमा आप देखिए भिवानी से लगती है, रोहतक से लगती है, झज्जर से लगती है, और इसकी सीमा आपके रेवाड़ी से लगती है, महेंद्रगढ़ से लगती है। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और आप देखेंगे यह जिला हरियाणा के मध्य पश्चिमी भाग में देखने को मिलेगा और भिवानी से अलग करके बनाया गया था।
और इसका अगर आप लोग क्षेत्रफल देखें ना तो तेरह सौ सत्तर दशमलव ग्यारह वर्ग किलोमीटर में लगभग फैला हुआ है। और आप देखेंगे कि 18 अक्टूबर 2016 को हरियाणा कैबिनेट ने प्रदेश में प्रदेश में 22 जिले के रूप में बाईसवें जिले के रूप में चरखी दादरी को मंजूरी दी थी। और 18 सितंबर 2016 को मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने चरखी दादरी को जिला बनाने की घोषणा की थी। और आप देखेंगे 16 नवंबर 2016 को ये जिला बनाया गया है। और इसका आप देखेंगे कि विधानसभा बाढ़डा और दादरी देखने को बौंद कला और बाड़दा और दादरी इसके उपमंडल हैं। बौंद और कला वाड़डा ये दादरी इसके देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। और लिंगानुपात आप देखेंगे आठ सौ बावन महिलाएं हैं एक हज़ार पुरुषों पर, साक्षरता सत्तर परसेंट। प्रमुख फसलें गेहूं, कपास, बाजरा, तिलहन है। कपास आप देखेंगे यहाँ, और कपास, तेल, वस्त्र उद्योग, हल्के आप लोगों को निर्माण उद्योग देखने को मिलेंगे। पर्यटन स्थल देखें तो स्वामी सर तालाब, इसे श्याम श्याम सर के नाम से भी जानते हैं। पीर मुबारक शाह की दरगाह भी कलियाना में, कपूर की कपूरी की पहाड़ी, इमलौटा मंदिर, रंगोला मंदिर आपको देखने को मिलेगा इसके बाद यहाँ। और कहते हैं कि यहाँ अंग्रेजों के दमन का विरोध, अंग्रेजी व रियासत के दमनकारी नीति दादरी के लोगों की विद्रोही प्रवृत्ति का दमन नहीं कर पाई थी। और देश की आज़ादी की आधुनिक स्वतंत्रता संग्राम में दादरी देश की रियासतों के खिलाफ चलने वाले प्रजामंडल आंदोलन का मुख्य केंद्र भी थी। और देश के पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह, स्वर्गीय रामकृष्ण गुप्ता, हीरा सिंह चिनारिया, महाशय मनसाराम और राजा आप देखेंगे निहाल सिंह और राजा मेहताब सिंह, बनारसी दास गुप्ता, राजेंद्र कुमार इत्यादि प्रजामंडल आंदोलन के प्रमुख नेता थे। और जिंद रियासत के खिलाफ लोगों ने विद्रोह कर दादरी के किले पर कब्जा कर लिया था और मेहताब सिंह का यहाँ राजा घोषित किया गया था। जिंद रियासत में मिलाया इसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में असफल होने के बाद अंग्रेजों ने दंड रूप स्वरूप इस क्षेत्र को झज्जर रियासत से अलग कर जिंद रियासत में मिलाया था। इसके पश्चात अगले नब्बे वर्षों तक यहाँ अंग्रेजी की छत्र छाया में जिंद रियासत की हुकूमत चलती रही। सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना उन्नीस सौ उनतालीस में सेठ राम किशन डालमिया ने जर्मनी के सहयोग से यहाँ स्थापित किया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसके उपनाम देखिए, इस नगर की उपाधि दादुर शब्द से मानी जाती है। दादुर का अर्थ होता है मेढक। पूर्व समय में यहाँ एक झील होती थी जिसमें मेढकों की अधिकता के कारण ना इसका नाम दादरी पड़ गया है। और ऐसा कहा जाता है कि नगर की स्थापना पृथ्वीराज के पुत्र बिल्हौराज ने की थी। और रामकृष्ण गुप्ता ने उन्नीस सौ अंठानवे में चरखी गांव के नाम से जुड़वा कर इसका नाम चरखी दादरी करवा दिया था। और उत्तर भारत का सबसे बड़ा सीमेंट उद्योग चरखी दादरी में ही है, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। विमान दुर्घटना 12 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को यहाँ जहाँ विमान दुर्घटना हुई थी, दो विमान जो कजाकिस्तान एयरलाइंस व सूथिया बोइंग के थे, इस विमान दुर्घटना में तीन सौ उनचास यात्री मारे गए थे। ठीक है, प्रसिद्ध व्यक्ति यहाँ से चंद्रावत, गीता फोगाट, बबीता फोगाट, विनेश फोगाट, महावीर फोगाट, हुकुम सिंह, उमेश सिंह, हीरालाल चिनारिया, इन सभी आप देखते हैं कि चरखी दादरी से संबंध रखते हैं। और भारत में एकमात्र स्थान कलियाना गांव आपको यहीं देखने को मिलेगा जहां हिलना पत्थर पाया जाता है। ठीक है, पीर मो आप देखिए इनके बारे में याद रखिए। चरखी दादरी हरियाणा का बाईसवां जिला भी है। इमलौटा मंदिर चरखी दादरी में ही देखने को मिलेगा। और अठारह सौ सत्तावन में चरखी दादरी से बहादुर जंग ने नेतृत्व किया था। तो ये छोटी छोटी जानकारी है, जरूर याद रखिएगा। ये कहानी इस तरह से आप देखें चरखी दादरी की खत्म होती है। आप हरियाणा का अगला जिला है झज्जर, और ये आप लोगों को map में दिख भी रहा होगा। इसकी सीमा आप देखिए कि आपकी सोनीपत हो, रोहतक हो, चरखी दादरी हो, रेवाड़ी हो, गुरुग्राम से लगती है। अंतर्राज्यीय सीमा इसकी दिल्ली से लगती है। और वैसे आपको मालूम होगा कि दिल्ली को तीन तरफ से हरियाणा घेरे हुए है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यह हरियाणा के मध्य दक्षिण भाग में देखने को मिलेगा। पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को ये आप देखेंगे कि स्थापना हुई थी। इसका झज्जर में ही मुख्यालय देखने को मिलेगा। इसका क्षेत्रफल उन्नीस सौ तिरासी दशमलव नब्बे वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। और इसके उपमंडल झज्जर हो, बहादुरगढ़ बेरी, झज्जर बहादुरगढ़ बेरी, साल हावास व मातन हॉल इसके खंड है। तहसील झज्जर बहादुरगढ़ बेरी मातन हेल है और उप तहसील इसकी साल हावास है। और इसकी जनसंख्या आप देखेंगे नौ लाख चौवन हज़ार चार सौ पाँच देखने को मिलेगी और साक्षरता अस्सी दशमलव पैंसठ और आप देखेंगे लिंगानुपात आठ सौ बासठ देखने को मिलेगा। झज्जर की जनसंख्या देखें तो आप लोग घन जनसंख्या घनत्व तो पाँच सौ तेईस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। और इसके प्राचीन नाम अगर हम लोग देखें तो छज्जू नगर, इसकी स्थापना छज्जू नाम के एक किसान ने की थी। शहीदों का शहर भी आप लोग कहते हैं इसे। और बहादुरगढ़ को हरियाणा का प्रवेश द्वार भी कहते हैं। बहादुरगढ़ का प्राचीन नाम सराफाबाद और बहादुरगढ़ में मेट्रो भी है। उत्तर भारत का पहला भूकंप मापी केंद्र भी बहादुरगढ़ में है। और बहादुरगढ़ से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व बहादुर जंग ने किया था और झज्जर से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व अब्दुल रहमान खान ने भी किया था। और झज्जर की सुराही पूरे भारत में प्रसिद्ध है। झज्जर की सीमा दिल्ली, रोहतक, सोनीपत, रेवाड़ी, गुड़गांव और चरखी दादरी से भी लगती है। झज्जर को जाट छज्जू राम ने बसाया था मोहम्मद मोहम्मद गौरी की सहायता से। जॉर्ज थॉमस झज्जर भी आए जो आयरलैंड से थे।
झज्जर की सीमा दिल्ली, रोहतक, सोनपत, रेवाड़ी, गुड़गांव, चरखी दादरी से लगती है। झज्जर को जाट छज्जू राम ने बसाया था मोहम्मद गौरी की सहायता से। आपको बताया है कि जॉर्ज थॉमस से झज्जर भी आए थे। झज्जर की बेगम सुमारू ने जॉर्ज थॉमस प्यार करते थे, देख लीजिए। जॉर्ज थॉमस ने सत्रह सौ चौरानवे में तो बेरी पर आक्रमण किया और बेरी पर पहला युद्ध सत्रह सौ चौरानवे में हुआ था। बेरी का यह युद्ध अंग्रेजों और थॉमस, जॉर्ज थॉमस के बीच हुआ था। बेरी का दूसरा युद्ध आप देखेंगे अठारह सौ एक में सिखों मराठों के बीच हुआ था ये। और बेरी को मंदिरों का गांव भी कहा जाता है, अमीरों का गांव भी बेरी को कहा जाता है। बेरी में रोड़मल का मंदिर और भीमेश्वरी का मंदिर आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री पंडित भगवत दयाल शर्मा बेरी से ही थे। जॉर्ज थॉमस ने जहाजगढ़ में एक किला बनवाया था। जहाजगढ़ का प्राचीन नाम हुसैनगढ़ था। हरियाणा में पशुओं का सबसे बड़ा मेला जहाजगढ़ में ही लगता है। हरियाणा का अब तक का सबसे बड़ा बस अड्डा झज्जर जिले का है, लेकिन गुड़गांव में हरियाणा का सबसे बड़ा बस अड्डा बनेगा। हरियाणा में कुल आप देखेंगे सौ से ज़्यादा हवाई अड्डे हैं। बेरी मंदिरों का गांव भी कहते हैं इसे। झज्जर से नेशनल हाईवे नाइन भी गुजरता है यहाँ। कैंसर संस्थान बारसा झज्जर में ही है। ये आप देखेंगे डीघल गांव का शिवालय झज्जर में है। हरियाणा का सबसे बड़ा बड़ा गांव डीघल आपको देखने को मिलेगा। बुआ का गुम्बद भी झज्जर में है। झज्जर नवीनतम नगर परिषद भी है। झज्जर को शहीदों का नगर भी आप लोग कहते हैं। और नोट शहीदों का गांव तिगा तिगांव फरीदाबाद में है, जो और सैनिकों का घर कोसली को कहा जाता है। और अठारह सौ छियासी में आप देखें सनातन धर्म की पहली शाखा झज्जर में खोली गई थी। उन्नीस सौ बाईस में सबसे पहले पंडित श्री राम शर्मा ने झज्जर में तिरंगा फहराया था। पंडित श्री राम शर्मा की पत्रिका का नाम तिलक है, उन्होंने उन्नीस सौ तेईस में निकाली थी। उन्नीस सौ पचास में आप देखें हरियाणा का सबसे पहले प्राचीन संग्रहालय झज्जर में ओमानंद ने स्थापित किया था। और झज्जर में कृष्णावती और साहिबी नदियां बहती हैं। हरियाणा का दूसरा खादी स्टोर झज्जर में ही खोला गया है। और इटली के अंदर दूसरे विश्व युद्ध में शहीद हुए बालूराम हिसार और हरि सिंह झज्जर की अस्थियां मिली हैं जो भारत को भेजी गई हैं। तो ये भी है। झज्जर के मेले देख लीजिए, बाबा गरीबदास का मेला यहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। और दुल्हेड़ी आप देखेंगे कि का मेला या श्याम जी का मेला, रक्षाबंधन का मेला यहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। झज्जर के वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करें तो ये भिंडावास पक्षी अभ्यारण्य तीन जून दो हज़ार नौ को भारत का सरकार द्वारा ये पक्षी अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था। और जवाहरलाल नेहरू के अतिरिक्त पानी को स्टोर करने के लिए इसका निर्माण किया गया था। भिंडवास अभ्यारण्य लगभग दस सौ चौहत्तर एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है।
तो ये भी याद रखिएगा। खपरवास वन्यजीव अभ्यारण्य भी आपको देखने को मिलेगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में से मान्यता प्राप्त थी। पर्यटन स्थल प्रतापगढ़ फार्म देख यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा। माता भीमेश्वरी देवी मंदिर देखने को मिलेगा यहाँ। महाभारत काल में भीम के द्वारा स्थापित किया गया था। गोरिया पर्यटक स्थल भी देखने को मिलेगा। ये बहादुरगढ़ में गोरिया पर्यटक स्थल है। झज्जर में कंपनियां हैं कुछ। झज्जर के बहादुरगढ़ में पार्ले बिस्कुट की कंपनी भी है। झज्जर में आप देखें बहादुरगढ़ में सूर्या सीमेंट भी की कंपनी। झज्जर में आप देखेंगे पैनासोनिक कंपनी देखने को मिलेगी। रिलैक्सो और चप्पल आप देखेंगे कंपनी भी यहीं देखने को मिलेगी। स्टेडियम भी है, आरा बाग स्टेडियम, वीरेंद्र सहवाग क्रिकेट अकादमी भी। झज्जर की परियोजनाएं देखो, इंदिरा गांधी तापीय विद्युत परियोजना, महात्मा गांधी तापीय विद्युत परियोजना। झज्जर में जगन्नाथ यूनिवर्सिटी भी देखने को मिलेगा। भिंडावास झील भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये भी याद रखिए। बुआ का तालाब भी यही झज्जर में है। झज्जर से जुड़े हुए व्यक्ति हैं कुछ। बजरंग पूनिया कुश्ती से जुड़े हुए हैं। 2015 में इन्हें अर्जुन पुरस्कार मिला था। 2019 में खेल रत्न और पद्मश्री भी मिल चुका है। मनु भाकर शूटिंग से जुड़ी हैं। मानुषी छिल्लर ये मिस इंडिया और मिस वर्ल्ड रह चुकी हैं। और स्नेहा वर्मा मिस हरियाणा, भगवत दयाल शर्मा हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री, पंडित दीनदयाल शर्मा आरएसएस के मेंबर रहे हैं। इन्होंने हरियाणा का पहला उर्दू भाषा में अखबार निकाला था, हरियाणा समाचार पत्र। पंडित बस्ती राम आर्य समाज से थे। पंडित श्री राम शर्मा, इन्होंने हरियाणा तिलक अखबार निकाला था। रघुवीर कादयान बेरी से एमएलए और ये सबसे कम उम्र के सांसद भी इनके नाम है। गीता बुक्कल कांग्रेस पार्टी से हैं। बाल मुकुंद कवि, इन्होंने दो बार दो समाचार पत्र निकाले थे। और दलबीर सिंह सुहाग थल सेना के अध्यक्ष रह चुके। सपना चौधरी डांसर सभी जानते हैं। सुमित नागल रोजर के फेडरर को हराया था, रोजर फेडरर को। मंजीत कायान इंग्लिश चैनल 36 को दो बार पार कर चुके हैं। साक्षी गर्ग ये बोट बनाकर नेशनल रिकॉर्ड बनाया है इन्होंने। जगत सिंह जाखड़ फिल्म अभिनेता। संत कबीर गरीबदास ये झज्जर जिले से छुड़ानी गांव से थे, ठीक है। और उन्नीस सौ ग्यारह सौ इक्यानवे के दौरान जब गौरी और राजा पृथ्वी राज चौहान के बीच युद्ध हुआ था, तब झज्जर का क्षेत्र विकास नहीं हुआ था, वहाँ जंगल हुआ करते थे, ठीक है। तो ये इस कहानी आपकी झज्जर जिले की खत्म होती है। हरियाणा का अगला जिला है महेंद्रगढ़। इसके बारे में जान लेते हैं हम लोग। किसके बारे में? महेंद्रगढ़ के बारे में। इसके बारे में जानने के लिए है क्या कि आप देखिए कि इसकी सीमा भिवानी से लगती है, चरखी दादरी से लगती है और रेवाड़ी से लगती है, और राजस्थान से इसकी अंतर्राज्यीय सीमा देखने को मिलेगी आप लोगों को, ठीक है। हरियाणा के दक्षिण पश्चिम भाग में देखने को मिलेगा, यानी कि दक्षिण में ही इसका मुख्यालय नारनौल है।
नारनौल है, ठीक है। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में इसे राज्य बनाया गया था। अठारह सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसका उपमंडल कनीना नारनौल देखने को मिलेगा। तहसीलें महेंद्रगढ़, नारनौल, अटेली, कनीना, नांगल चौधरी देखने को मिलेंगी, ठीक है। और उप तहसीलें सतनाली देखने को मिलेगा। खंड अटेली, नागल, नांगल चौधरी, कनीना, नारनौल, निजामपुर, सतनाली देखने को मिलेगा। प्रमुख खनिज यहाँ की स्लेट हो गया, लोहा अयस्क, संगमरमर, चूना, एस्बेस्टस देखने को मिलेगा। यहाँ के प्रमुख रेलवे स्टेशन महेंद्रगढ़, नारनौल देखने को मिलेगा। नदी यहाँ की दोहन नदी। जनसंख्या नौ लाख बाईस हजार अठासी है और आप देखेंगे जनसंख्या घनत्व चार सौ छियासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। और आप देखेंगे लिंग अनुपात आठ सौ पंचानवे महिलाएं हैं, कब एक हज़ार पुरुषों पर, वहीं जाओ, ठीक है। और आप देखेंगे आठ सौ पंचानवे महिलाएं हैं और यहाँ देखिए प्रति हज़ार पुरुषों पर, देखिए वही कहते हैं आप लोग कि एक हज़ार लिंग अनुपात को क्या कहते हैं, आठ सौ पंचानवे महिलाएं यानी कि एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, ठीक है। और साक्षरता अठहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत है। प्रमुख उद्योग खनन उद्योग है और प्राचीन नाम कानौड़ है, खनिजों का शहर के नाम से भी जानते हैं। हरियाणा का एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय नाइट्रोजन प्लांट और बीर Bank यहाँ नारनौल में देखने को मिलेगा। प्रमुख स्थल चामुंडा देवी मंदिर, ढोसी तीर्थ स्थल, भगवान शिव शिव मंदिर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ, ठीक है। और दरगाह हमजा पीर, प्रमुख बाबा रामदेव, रामकृष्ण यादव, गुरु बलदेव आचार्य। और आप देखेंगे सती कौशिक फिल्म निर्देशक हैं अभिनय, सुरेश शर्मा हास्य कवि हैं, नागल चौधरी, ठीक है। और ये आप देखेंगे माधवगढ़ का किला यहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर सतनाली सड़क पर देखने को मिलेगा और माधवपुर के शासक माधव सिंह ने करवाया था। इब्राहिम खान का मकबरा, और इसे सम्राट शेरशाह सूरी ने अपने दादा इब्राहिम खान की यादगार में बनवाया है। राय मुकुंद दास का छत्ता, ये बीरबल का आना जाना यहाँ लगा रहता था, ठीक है। बीरबल का छत्ता भी इसे कहते हैं। चामुंडा देवी का मंदिर नारनौल के मध्य में देखने को मिलेगा, ठीक है। और नारनौल की बावड़िया यहाँ देखने को मिलेगा, चौदह बावड़ियाँ हैं यहाँ, ठीक है। और बावड़ी मिर्जा अली जान ने बनवाई थी। शिव मंदिर बगोत, ये महेंद्रगढ़ से आप देखो चालीस किलोमीटर देखने को मिलेगा। बागेश्वर मंदिर का नाम इस मंदिर का निर्माण करवाया था और इसे बागेश्वर मंदिर के नाम दिया था। मिर्जा अली खान की बावड़ी, ये मिर्जा अली जान की बावड़ी करनौल शहर के पश्चिम में आबादी में देखने को मिलेगी और मिर्जा अली जान ने करवाई थी इसका निर्माण। हमजा पीर दरगाह, ये आप लोगों को यहीं देखने को मिलेगा। हजरत शाह कलमुद्दीन हमजा पीर ने बनवाया था।
चोर गुम्बद, जमाल खान ने इसका निर्माण करवाया था। डाकुओं के रहने की जगह थी, इसलिए नाम इसे चोर गुम्बद दे दिया गया। साहेब बिलाकत मकबरा, ये साहेब बिलाकत का मकबरा इब्राहिम खान के मकबरे की एक ओर देखने को मिलेगा, ठीक है। शाह कुली खान का मकबरा भी देखने को मिलेगा। नारनौल में पंद्रह सौ अठहत्तर में इसका निर्माण करवाया गया था, ठीक है। तो ये भी आप लोग। बाबा रामेश्वर धाम, यह 25 किलोमीटर नारनौल से देखने को मिलेगा। बाबा रामेश्वर दास यहाँ अठारह सौ तिरासी में तिरसठ में आए थे। चलिए ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो ये कहानी आपकी इस तरह से आप देखिए कि आपका महेंद्रगढ़ की भी हो जाती है, किसकी, महेंद्रगढ़ की भी खत्म हो जाती है। चलिए तो हम लोग हरियाणा के अगले जिला रेवाड़ी के बारे में बात करते हैं और इसके बारे में जानते हैं। देखिए रेवाड़ी है और इसकी सीमा चरखी दादरी, झज्जर हो, गुरुग्राम हो या महेंद्रगढ़ से लगती है और अंतर्राज्यीय सीमा इसकी राजस्थान से लगती है। और इसे अगर हम लोग राज्य बनाने की बात हो तो 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी में इसे राज्य बनाया गया था और दक्षिण भारत, दक्षिण भाग में देखने को मिलेगा ये हरियाणा में। रेवाड़ी इसका मुख्यालय है और पंद्रह सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। गुरुग्राम मंडल में आता है रेवाड़ी, ठीक है। रेल रेवाड़ी की जिली रेवाड़ी, कोसली, बावल आपको देखने को मिलेगी। और उप तहसील इसकी थारू, धारूहेड़ा, पलहावास, नाहड़, मनेठी देखने को मिलेगी। इसके खंड रेवाड़ी, नाहड़ और बावल और खोल, जाटूसाना देखने को मिलेगा। आरक्षित सीट है यहाँ बावल, ठीक है। यहाँ की जनसंख्या देखें तो नौ लाख तीन सौ बत्तीस देखने को मिलेगी और यहाँ की साक्षरता बयासी दशमलव दो प्रतिशत है। लिंग अनुपात आठ सौ अंठानवे महिलाएं हैं एक हजार पुरुषों पर। और रेवाड़ी की जनसंख्या घनत्व आप देखें पाँच सौ पैंसठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसके उपनाम देखें तो रेवती वाड़ी, वीर सिटी, पीतल नगरी, अहीरवाल का लंदन, पीतल नगरी के नाम से जानते हैं। बलराम के ससुर रेवत नामक राजा ने अपनी पुत्री रेवती के नाम पर इस नगर का रेवतवाड़ी रखा था, जो बाद में रेवाड़ी बन गया। और इब्राहिम बारह हजारी की मस्जिद रेवाड़ी में स्थित है। घंटेश्वर मंदिर भी रेवाड़ी में देखने को मिलेगा आपको। रेवाड़ी के पर्यटन स्थल आप देखें तो रेवाड़ी पाइप पाइपर पर्यटन स्थल और रेवाड़ी में स्थित है। और आप देखेंगे रामपुर महल ये रेवाड़ी में, रानी की ड्योढ़ी, इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय, नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य यह रेवाड़ी में स्थित है। और यहाँ लोमड़ी, सियार, काला हिरन और ये अभ्यारण्य जून 2009 में संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया था। ये आप देखें चमड़े के जूते, बर्तन, हीरो होंडा मोटरसाइकिल का यहाँ उद्योग उद्योग आपको देखने को मिलेगा। और पंडित प्रहलाद शर्मा ने ज्योतिष नामक समाचार पत्र सन 1928 में निकाला था। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व रेवाड़ी के राव तुलाराम, राव कृष्ण गोपाल और इसके भाई राव गोपाल ने किया था। और बावर रेवाड़ी में विधानसभा की आरक्षित सीट देखने को मिलेगी। राव बीरेन्द्र सिंह का संबंध रेवाड़ी से, ये हरियाणा के पहले गैर मुख्यमंत्री मतलब गैर कांग्रेसी एक तरह से मुख्यमंत्री थे। उनकी पार्टी हरियाणा विशाल पार्टी थी। और संतोष यादव का संबंध भी रेवाड़ी से है। ये भारत की एकमात्र महिला है जो माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ी। जो माउंट एवरेस्ट आप लोग कहाँ देखते हैं? सिक्किम, यानी कि पास में आप देखिए कि क्या है, नेपाल में देखते हैं। हरियाणा में पहली ट्रेन अठारह सौ तिहत्तर में दिल्ली से रेवाड़ी चली थी। सीएनजी डेमो ट्रेन भारत की पहली बार रेल रेवाड़ी से रोहतक के बीच तेरह जनवरी 2015 को चली थी। और सौर ऊर्जा ट्रेन भारत में पहली बार दिल्ली से रेवाड़ी के बीच चली थी। मोर और चिंकारा प्रजनन केंद्र चाबुआ रेवाड़ी में देखने को मिलेगा। आर्य समाज की शाखा स्वामी दयानंद सरस्वती ने यहाँ खोली थी। रेवाड़ी में स्थित लाल मस्जिद का निर्माण अकबर के शासनकाल में हुआ था। हरियाणा में कृषि विश्वविद्यालय, हरियाणा में कृषि विश्वविद्यालय का क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र बावल में देखने को मिलेगा। राव तेज सिंह का तालाब रेवाड़ी में देखने को मिलेगा। सर सादी लाला का संबंध रेवाड़ी से, पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के प्रथम न्यायाधीश भी थे। जंगल बावलर पर्यटक स्थल धारूहेड़ा रेवाड़ी में देखने को मिलेगा। स्लेटी पत्थर सबसे ज्यादा पाया जाता है यहाँ कुंड रेवाड़ी में। प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक कल्लन खाद का आप देखें संबंध रेवाड़ी से। युद्ध संग्रहालय भी आपको रेवाड़ी में देखने को मिलेगा। बागबाला तालाब रेवाड़ी में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये रेवाड़ी क्या की कहानी खत्म होती है, तो ये इसके बारे में भी याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग गुरुग्राम के बारे में बात करते हैं। और ये आपको गुरुग्राम देखने को मिल रहा होगा। और इसकी सीमा अगर आप देखें तो देखिए इसका पड़ोसी राज्य दिल्ली है और जिलों में आपका झज्जर हो गया, रेवाड़ी हो गया, और आप देखें नूर हो गया, और फरीदाबाद, फरीदाबाद आपको देखने को मिलेगा। पलवल भी इसी के पास में देखने को मिलेगा। ठीक है, और आप देखेंगे कि इसे कब राज्य, इसे 1 नवंबर 1966 में जिला बनाया गया था। इसका मुख्यालय गुरुग्राम में ही देखने को मिलेगा आपको। इसका क्षेत्रफल बारह सौ अंठावन, बारह सौ अंठावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका। गुरुग्राम मंडल में आता है। पटौदी, गुरुग्राम, सोहना, मानेसर, फर्रुख नगर इसमें देखने को मिलेगा। गुरु इसकी तहसील हो गई, उप तहसील इसमें आप देखेंगे गुरुग्राम, मानेसर, पटौदी, फर्रुखनगर हो गया। और इसके खंड गुरुग्राम, पटौदी, सोहना और फर्रुखनगर हो गया। आरक्षित सीट यहाँ पटौदी है। और जनसंख्या आप देखें पंद्रह लाख कितना, माफ करिए, ये आप देखेंगे इसकी सबसे कम जनसंख्या है।
यहाँ की जनसंख्या आप देखेंगे कि आपकी एक कितना पंद्रह लाख चौदह हज़ार पचासी के लगभग देखने को मिलेगा। यहाँ गलत छप गया है तो ये हो जाता है कई बार, आप देखें, ठीक है। अब 2021 के आंकड़े आ जाएंगे तो आप देखिए फिर बदल जाएगी। यहाँ की साक्षरता चौरासी दशमलव चार परसेंट है। लिंग अनुपात आप देखेंगे आठ सौ तिरपन है, एक हज़ार पुरुषों पर आठ सौ तिरपन महिलाएं हैं। और इसका जनसंख्या घनत्व बारह सौ चार व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं, यानी कि घना आबादी वाला क्षेत्र है। और गुरुग्राम सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला है। गुरुग्राम सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला भी आपको देखने को मिलेगा। इसके प्राचीन नाम सपनों की नागरी नगरी के नाम से जानते हैं। मनोरंजन hub, cyber city, millionaire city, Medi city, electronic city, उत्तर भारत का call centre of capital, Bharat की माल सिटी, उद्योग विहार के नाम से जानते हैं। तेरह अप्रैल 2016 को गुड़गांव से नाम बदलकर गुरुग्राम रख दिया गया था इसका। और पांडवों के ज्येष्ठ पुत्र युधिष्ठिर ने यह गांव अपने द्रोणाचार्य को गुरु दक्षिणा के रूप में दिया था, भेंट किया था। इस गांव का पुराना नाम गुड़गांव मसानी था, क्योंकि यहाँ माता मसानी चेचक की देवी शीतला माता का मंदिर देखने को मिलेगा। गुरु द्रोणाचार्य की पत्नी का नाम शीतला माता था। और आप देखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन के समय यहाँ तीन रियासतें और ग्यारह परगने थे। जिले का पहला डीसी क्योडेंस बना और जिसे लोग घमंडी साहब कह पुकारते हैं। और किले देखें तो सराय अलवर्दी की मस्जिद यहाँ देखने को मिलेगा। अलाउद्दीन खिलजी ने इसका निर्माण करवाया। गोपालगिरी का किला ये बलवंत के द्वारा बनाया गया था। सोहिना का किला ये आप देखेंगे राजा जवाहर सिंह के द्वारा अठारहवीं सदी में यहाँ निर्माण करवाया गया था। पटौदी महल ये आप देखेंगे पटौदी के वास्तुकार हेंज ने नवाब इब्राहिम अली खां के महल का डिजाइन बनाया था, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरपन में पटौदी महल के नाम से एक भव्य महल का निर्माण किया गया। शीश महल यह बिल्कुल लाल किले की तरह है। यह महल फर्रुखनगर में फौजदार खां द्वारा बनवाया गया था। यह शीतला माता का मंदिर देखने को मिलेगा आपको। पुलिस कमिश्नरी भी आपको गुरुग्राम में ही देखने को मिलेगा हरियाणा की, ठीक है। और नगर निगम गुरुग्राम नगर परिषद राज्य सरकार द्वारा 2008 में नगर निगम का दर्जा दिया गया। चौधरी देवीलाल आदर्श औद्योगिक नगरी भी यहीं आप लोगों को देखने को मिलेगी। गुरुग्राम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तेरह मई अठारह सौ सत्तावन से शुरू हुई थी। और सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। उन्नीस सौ बहत्तर में पक्षियों के प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर सलीम अली ने इस, इस ज, इसे जलीय पक्षियों के लिए आरक्षित घोषित कर दिया था, तो ये भी याद रखिएगा। गर्म जल का चश्मा, यह सोहना गुरुग्राम जिले का विख्यात स्थान सोहना अपने गर्म जल स्रोतों के कारण अपने दूर दूर तक एक तरह से पहचान बनाए हुए। चर्म रोग ठीक हो जाता है कहते हैं इसमें नहाने से। झील दमदमा झील गुरुग्राम के सोहना में देखने को मिलेगा। यह झील हरियाणा की सबसे बड़ी झील है। और सुल्तानपुर झील फर्रुख नगर गुरुग्राम में, हलीलपुर झील गुरुग्राम में ही देखने को मिलेगी आपको। गुरुग्राम के park, high tech technology park, bio tech park, IIT park, IT park और सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, समा पर्यटन स्थल, रतन आभूषण पार्क, गढ़ी असरूर, ये राजीव गांधी अक्षय ऊर्जा पार्क, पहला वाटर पार्क मतदाता जागरूकता मतदान के लिए, भारत का सबसे बड़ा तितली पार्क किंगडम ऑफ ड्रीम्स यहाँ देखने को मिलेगा आपको।
और विद्यालय सैनिक विश्वविद्यालय इस, इस स्थापना 2010 में हुई थी बिनोला गांव में। इसका उद्घाटन 23 अप्रैल सन 2013 को हुआ था। और आईटीएम विश्वविद्यालय उन्नीस सौ छियानवे में, अमेठी विश्वविद्यालय 2010 में, जीडी गोयन पुरस्कार 2013 में, एपीजे सत्य विश्वविद्यालय राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र की स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में गुरुग्राम के मानेसर में, हरि मंदिर संस्कृत विद्यालय देखने को मिलेगा। देश का प्रथम रक्षा विश्वविद्यालय विनोबा गुरुग्राम में ही देखने को मिलेगा। यहाँ आप देखिए खनिज की बात करें तो कांच, बालू गुरुग्राम का प्रमुख खनिज है। चीनी मिट्टी सिकंद सिकंदरपुर में, कार्टर बदरपुर में। यहाँ कुछ मेले लगते हैं जैसे सीता माता का मेला हो गया, शीतला माता का मेला, बुद्ध माता का मेला, महादेव का मेला, भगत पूर्णमल का मेला, बूढ़ी तीज का मेला, नेहरू स्टेडियम यहाँ देखने को मिलेगा। कुछ नहर आप देखें सिंचाई होती है, फरीदाबाद में जिले सिंचाई होती है यहाँ, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यमुना नदी पर बांध बनाकर निकाली गई है। मारुति सुजुकी का उद्योग भी याद देखने को मिलेगा। फरवरी उन्नीस सौ इक्यासी में प्रथम कार बिक्री चौदह दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी। ओरिएंटल कंपनी यहाँ देखने को मिलेगी। सॉफ्टवेयर उद्योग, नमक उद्योग, औषधि निर्माण। हरियाणा में सबसे पहले मेट्रो ट्रेन 2010 में शुरुआत में चली थी, ठीक है। और हरियाणा में सर्वाधिक राजस्व गुरुग्राम से ही प्राप्त होता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। गुरुग्राम स्थित किंगडम ऑफ ड्रीम्स भारत का पहला लाइव मनोरंजन थिएटर अवकाश है। दिल्ली में गुरुग्राम एक्सप्रेस की स्थापना, एक्सप्रेस वे की स्थापना 30 जनवरी 2008 में हुई थी। और आप देखेंगे 2 फरवरी 2008 को मानेसर को दूसरा पुलिस जिला घोषित किया गया था। पहला हांसी ऑटो हब के नाम से भी जानते हैं। तो ये भी छोटी छोटी बातें हैं आप लोग याद रख सकते हैं। गुरुग्राम सॉफ्टवेयर निर्यात में आप देखेंगे कि तीसरे स्थान पर आता है चेन्नई, बेंगलोर, गुरुग्राम, ठीक है। ताऊ देवीलाल स्टेडियम भी यहाँ आपको देखने को मिलेगा। और हरियाणा का पहला खाद्य Bank गुरुग्राम में ही 10 नवंबर 2013 को स्थापित किया गया था। हरियाणा के लोक प्रशासन संस्थान भी गुरुग्राम में ही देखने को मिलेगा। ज्योतिष मार्तंड समाचार पत्र भी प्रकाशित हुआ था 1925 में गुरुग्राम से ही। अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा का मुख्यालय गुरुग्राम में ही देखने को मिलेगा। तो इस साइबर क्राइम ब्रांच का प्रथम थाला थाना गुरुग्राम में ही। अभिनेता जो राजकुमार राव थे इनका संबंध गुरुग्राम से था। राष्ट्रीय उद्यान बोर्ड गुरुग्राम में ही देखने को मिलेगा, तो ये भी याद रखें। महानगरीय प्राधिकरण अगस्त 2007 में इफ्तियार इफ्तियार अली खान आप देखेंगे ये हॉकी खिलाड़ी थे, यहीं से इनका संबंध था। ऐतिहासिक रूप से गुड़गांव हिंदू लोग बसे हुए थे और यही प्राचीन काल में अहीर द्वारा स्थापित व्यापक साम्राज्य का हिस्सा होता था। पहले इतिहास में कहा जाता था कि यह गुरु द्रोणाचार्य का गांव था जो कि कौरवों और पांडवों के शिक्षक थे, ठीक है। अकबर के शासन काल के दौरान गुरुग्राम दिल्ली और आगरा क्षेत्रों में गिना जाने लगा था। 1803 तक इसके अधिकांश हिस्से ब्रिटिश शासन के तहत सिंधिया के साथ सुरजी अर्जन गांव की संधि के माध्यम से आ गए थे। अठारह में आप देखेंगे कि विद्रोह के बाद उत्तर पश्चिमी प्रांतों में, पंजाब प्रांत में स्थानांतरित किए गए थे और उन्नीस सौ सैंतालीस में गुड़गांव स्वतंत्र भारत का हिस्सा बन चुका था, ठीक है। और उन्नीस सौ छियासठ में आप देखें हरियाणा राज्य के निर्माण के साथ यह हरियाणा में शामिल हो गया था। तो इस तरह से ये कहानी किसकी खत्म होती है, गुरुग्राम की खत्म हो जाती है। अब हम लोग फरीदाबाद के बारे में बात कर लेते हैं और आप देखेंगे कि ये आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा फरीदाबाद। इसकी सीमा गुरुग्राम से भी लगती है और पलवल से भी लगती है इसकी सीमा। और देखिए इसकी राज्यों में दिल्ली और उत्तर प्रदेश इसका पड़ोसी राज्य है, ठीक है। और ये हरियाणा के दक्षिण पूर्व हिस्से में देखने को मिलेगा। 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी में से राज्य क्या जिला बनाया गया था, हरियाणा राज्य का जिला बना था। इसका मुख्यालय फरीदाबाद में ही देखने को मिलेगा। इसका 742 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, यानी कि क्षेत्रफल है। इसका उपमंडल फरीदाबाद बल्लभगढ़ और तहसील आप देखेंगे फरीदाबाद बल्लभगढ़, उप तहसील मोहना तिगांव देखने को मिलेगा। और खंड इसके फरीदाबाद और बल्लभगढ़ बल्लभगढ़ में देखने को मिलेगा। और इसकी कुल जनसंख्या देखें तो अट्ठारह लाख नौ हजार सात सौ तैंतीस देखने को मिलेगी। साक्षरता दर इक्यासी दशमलव सत्तर प्रतिशत है। लिंग अनुपात आठ सौ तिहत्तर है। और फरीदाबाद फरीदाबाद का जनसंख्या घनत्व देखें तो चौबीस सौ बयालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। इसे आप लोग उद्योगों की नगरी के नाम से जानते हैं, बाबा फरीद की नगरी से भी आप लोग जानते हैं। यहाँ बड़खल बड़खल झील भी आपको देखने को मिलेगा। मथुरा राष्ट्रीय राजमार्ग से मात्र तीन किलोमीटर की दूरी पर देखने को मिलेगा। उन्नीस सौ सैंतालीस में सिंचाई परियोजना के अंतर्गत इसका निर्माण किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य भूमि के कटाव को रोकना था, ठीक है। तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। आगे आप देखेंगे कि इसके बारे में अरावली का गोल्फ मैदान भी यहाँ देखने को मिलेगा। ये नेशनल हाईवे टू से सटा हुआ है। इसका डिजाइन अमेरिका के स्टीफन के ने किया था। सूरज कुंड, यह इसका निर्माण तोमर वंश के राजा सूरजमल ने करवाया था, सूरजपाल ने। ख्वाजा की सराय, यह भी आप लोगों को फरीदाबाद के जिले सराय ख्वाजा में देखने को मिलेगा और लगभग 300 वर्ष पुरानी मानी जाती है, ठीक है। और सराय के नाम पर ही इस गांव का नाम सराय ख्वाजा पड़ा है। सराय पीर ख्वाजा ने बनवाई थी इसे, ठीक है। सूरदास जन्मस्थली भी है सीही। बल्लभगढ़ के निकट स्थित सीही गांव में सूरदास की स्थापना मतलब जन्म हुआ था, साहित्यकारों का आराध्य स्थल भी है ये, ठीक है। राजा नाहर सिंह की हवेली यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगी बल्लभगढ़ दुर्ग में, ठीक है। तो इसे भी याद रखिएगा। और बाबा फरीद टॉम्ब, ये सूफी संत बाबा फरीद ने फरीदाबाद नगर की स्थापना की थी। यह गुम्बद स्थानीय लोगों के लिए तीर्थ स्थल है। सिद्धिदाता मंदिर, ये बड़खल से सूरज कुंड रोड पर देखने को मिलेगा फरीदाबाद में। धोज धोज झील भी आपको यहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। सौंधाड़, ये फरीदाबाद से पैंसठ किलोमीटर दूर देखने को मिलेगा। ये उत्कृष्ट शिल्प की अनेक कलाकृतियां हैं। बल्लभगढ़ भी देखने को मिलेगा आपको यहाँ।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मान्यता के अनुसार इस नगर का निर्माण एक निर्धन किसान बल्लभ सिंह ने करवाया था। देवी की कृपा से उस किसान को काफ़ी मात्रा में सोना मिला था और ऐसा माना जाता है कि किसान ने उसके उत्तराधिकारियों ने सात पीढ़ियों तक अपने आसपास के 200 गांव में राज किया था। तो ये आपका फरीदाबाद की कहानी हो गई ख़त्म। इसके बारे में याद रखिएगा आप लोग। अब हम लोग अगला जिला है नूह, इसे आप लोग मेवात के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और इसकी सीमा आप अगर देखें ना तो इसकी सीमा आप लोगों को गुरुग्राम से लगती है, रेवाड़ी से लगती है, और देखिए पलवल भी है इसका पड़ोसी, यहीं पास में आप देखिए फरीदाबाद है, ये आप देखिए आपका राजस्थान है, और उत्तर प्रदेश के बगल में भी आप लोग इसे देखेंगे, तो इसे भी याद रखिएगा। और हरियाणा के दक्षिण भाग में देखने को मिलेगा। 4 अप्रैल 2005 में इसे जिला बनाया गया था। 1507 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, यानी कि क्षेत्रफल है इसका। फरीदाबाद मंडल में आता है। नूह, तवाडू, फिरोज फिरोजपुर, झिरका, पुन्हासा इसकी तहसीलें देखने को मिलेगी। उप तहसील नगीना है। खंड इसके नगीना, पुन्हाना, फिरोजपुर, सिरका, झिरका। कई बार आप देखते हैं कभी भी जिले बना दिए जाते हैं, कोई उसमें बड़ी बात नहीं है। इसकी जनसंख्या दस लाख नवासी हज़ार दो सौ तिरसठ है। यहाँ की साक्षरता देखें तो चौवन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत है और जनसंख्या घनत्व सात सौ तेईस व्यक्ति तेईस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। और आप देखेंगे कि सत्यमेवपुरम या चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने 2 अक्टूबर 2004 को राष्ट्रीय राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और स्वर्गीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती पर मेवात जिले की घोषणा की थी और उस समय इनका इसका नाम सत्यमेवपुरम था। और जब भारत आज़ाद हुआ तब महात्मा गांधी मेवात गए थे, क्योंकि मुसलमानों ने पाकिस्तान जाना शुरू किया था और तब महात्मा गांधी ने उन्हें कहा था आप पाकिस्तान से जाना भारत में सुरक्षित हों, और सत्यमेव जयते का नारा दिया था। और इसलिए जब मेवात बनने की घोषणा हुई तब इसका नाम सत्यमेवपुरम रखा गया था, बाद में बदलकर मेवात कर दिया गया था। और आप सभी जानते हैं कि आज सुरक्षित भी है भारत में, आप सभी जानते हैं जितनी आज़ादी भारत में उतनी पाकिस्तान में नहीं देखने को मिलेगी। 2005 में कांग्रेस सरकार ने इसे जिले का नाम बदलकर मेवात कर दिया था और 12/12/2016 को भाजपा सरकार ने इसे जिले का नाम नूह कर दिया था। और शेख मूसा की मजार मेवात जिले में देखने को मिलेगा। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है 907, 1000 पुरुषों पर सात सौ नौ, सात, माफ करिए, नौ सौ सात महिलाएं देखने को मिलेंगी, नौ सौ सात, नौ जीरो सात। न्यूनतम साक्षरता वाला जिला मेवात है। मेवात के मंजीरा और रतबाई नृत्य प्रसिद्ध है यहाँ का। और मेवात में झीलें, कोटला झील मेवात जिले में देखने को मिलेगा, उजीना संगेल झील मेवात में ही, चंदेली झील आपको यहीं देखने को मिलेगा। मेवात जिले का नामकरण मेवों की अधिकता के कारण पड़ा है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मेवात का नेतृत्व सदरुद्दीन मे, मेवाती ने किया था। हरियाणा का पहला चल न्यायालय भी मेवात में स्थित है। दूरदर्शन का रेलवे स्टेशन फिरोजपुर झिरका मेवात में ही देखने को मिलेगा। Shahidpur Hasan Khan Mewali government medical college ये मेवात में ही देखने को मिलेगा। तावड़ू का किला ये आप देखिए मेवात में, चूही मल तालाब ये मेवात में, यूनानी कॉलेज हरियाणा में मेवात में खोला जाएगा। मरोड़ा गांव का नाम बदलकर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर रखा गया है। भारत का पहला कंट्री क्लब मेवात में है। Club country club golf course एपाड़ा तावड़ू मेवात में ही देखने को मिलेगा। भारत का सबसे पिछड़ा जिला मेवात भी है। मेवात विकास बोर्ड का गठन 1980 में हुआ था। बलबन ने बारह सौ पैंसठ में मेवात के सभी जंगल कटवा दिए थे। छोईमुई तालाब मेवात में है। नूरनर में रावण का मेला लगता है। 1527 में हसन खां मेवाती ने बाबर का विरोध किया था। शबनम बानो जो नूह से हैं और संस्कृत की पहली मुस्लिम लेक्चरर थी। हरियाणा का न्यूनतम जीडीपी वाला जिला भी मेवात है आपका। फिरोज सिरका आप देखेंगे, फिरोज झिरका को राजस्थान तीनों ओर से घिरे हुआ है। नूह, नूह जिले का गांव घसेड़ा गांधी ग्राम कहलाता है। हरियाणा का पहला आईएसओ प्रमाणित स्कूल राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय विवा, विवा गांव मेवात में ही देखने को मिलेगा आप लोगों को। तो ये छोटी सी कहानी आप देखिए मेवात यानी कि नूह की हो गई, ठीक है। हरियाणा का अगला जिला है पलवल और इसकी सीमा आप देखेंगे कि इसका पड़ोसी नूह मेवात है, फरीदाबाद है और इसका पड़ोसी गुरुग्राम भी आपको देखने को मिलेगा। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है। कहाँ से लगती है? उत्तर प्रदेश से इसकी अंतर्राज्यीय सीमा भी लगती है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसे 15 अगस्त 2008 में जिला बनाया गया था। इसका मुख्यालय पलवल में देखने को मिलेगा। इसका क्षेत्रफल 1368 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और पलवल हो, होडल हो, हथीन हो, पलवल, होडल, हथीन, इसकी तहसील उपमंडल देखने को मिलेंगे। खंड पलवल, होडल, हसनपुर, हथीन और इसकी जनसंख्या 10,42,708 देखने को मिलेगी। और जनसंख्या के क्रम में आप देखें 15वें स्थान पर है और यहाँ जनसंख्या घनत्व सात सौ बासठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। लिंग अनुपात 880 महिलाएं देखने को मिलेंगी 1000 पुरुषों पर। साक्षरता आप देखेंगे उनहत्तर दशमलव तीन परसेंट है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ की अगर नगरीय जनसंख्या को अगर आप देखना चलें, पर्यटन क्षेत्र आप देखेंगे तो यहाँ पचम-, पंचमढ़ी मंदिर, डबचिक सती स्थान का स्थान देखने को मिलेगा, ठीक है। और अनुसूचित जाति आप देखेंगे 2,03,123 यहाँ आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। अगर इसके आप लोग उपनाम देखें ना तो उपवाला, अपलवा, कॉटन, कॉटन सिटी के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। यहाँ पर्यटन, डबचिक पर्यटन आपको देखने को मिलेगा। सुनील लांबा नौसेना अध्यक्ष का जन्म भी यहीं हुआ था पलवल में। राय, राय बहादुर लाला मुरलीधर का संबंध भी पलवल से है। हरियाणा के प्रथम जेल सत्याग्रही थे। इन्होंने ही हरियाणा में कांग्रेस की पहली शाखा 1886 में अंबाला में लेकर गए थे। पंचमढ़ी, पंचवटी मंदिर ये भी यहीं आपको देखने को मिलेगा। और कहते हैं कि अज्ञात के समय आप देखिए पांडवों ने इस स्थान पर विश्राम किया था, इन्हीं की याद में इस स्थान का निर्माण किया गया। दाऊजी बलराम जी का मंदिर यहाँ देखने को मिलेगा आप लोगों को। सती का स्थान आप भी आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है।
इसका निर्माण भरतपुर के राजा सूरजमल के द्वारा करवाया गया था। और बारह खंबा छतरी यहाँ देखने को मिलेगा। महलनुमा आप देखेंगे हवेली का निर्माण सत्रह सौ चौवन से चौंसठ के बीच भरतपुर के राजा सूरजमल के ससुर ने करवाया था, काशीराम सरोता ने। और किशोरी महल भी आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा, काशीराम सौरोत के द्वारा करवाया गया था इसका। द्रौपदी घाट पलवल में, डबचिक झील होडल पलवल में, कौशल विकास विश्वविद्यालय भी यहीं आपको देखने को मिलेगा। लाल मुरलीधर देखने को मिलेंगे यहीं, पिथम झील सत्याग्रही भी थे। और माटिया का किला पलवल में ही देखने को मिलेगा। यमुना नदी पलवल के हसनपुर नामक स्थान से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। 10 अप्रैल 1919 को पलवल के रेलवे स्टेशन पर महात्मा गांधी को भारत में पहली बार गिरफ्तार किया गया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पलवल का नेतृत्व गफ्फूर अली ने किया था। होडल होडल पलवल की विधानसभा सीट आरक्षित भी है। और नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्टेडियम पलवल में ही देखने को मिलेगा। चौधरी काशीराम हवेली पलवल में ही। रक्षाबंधन का मेला भी पलवल जिले में लगता है। लिंगानुपात में हरियाणा का नंबर वन गांव है कोडल, ठीक है। यहाँ आप देखिए एक हज़ार पुरुषों पर तेरह सौ इक्यानवे महिलाएं देखने को मिलेगी। यक्ष यक्षिणियों की मूर्तियां पलवल में मिली हैं। चमेली वन भी यहाँ देखने को आपको मिलेंगे, ठीक है। हनुमान को समर्पित है ये, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। सिटी पलवल को पालसुरु नाम से एक दानव का नाम मिला है, जिसने पांडवों के काल में के दौरान इस स्थान पर शासन किया था। महात्मा गांधी की याद में यहाँ ऐतिहासिक इमारत गांधी आश्रम भी है। ब्रिटिश काल में आप देखेंगे सत्रह सौ सत्तावन में भाग भी लिया था यहाँ इसने। चलिए ये जानकारी है, देख सकते हैं। आज़ादी के बाद आप देखेंगे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी को गुड़गांव जिले को एक नया फरीदाबाद जिला बनाने के लिए आगे बढ़ा और पलवल का हिस्सा बना। अंततः पंद्रह अगस्त दो हज़ार आठ को पलवल हरियाणा के इक्कीसवां जिला बना था। तो इस तरह से आप देखेंगे ये पलवल की कहानी खत्म हो जाती है। अगला जिला है हमारा हिसार, हरियाणा का, ठीक है। और इसकी सीमा अगर आप लोग देखें तो देखिए फतेहाबाद से लगती है, जींद से लगती है, रोहतक से लगती है और भिवानी से लगती है। अंतर्राज्यीय सीमा इसकी राजस्थान से लगती है। अगर इसके मुख्यालय की बात करें तो हिसार में देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। तीन हज़ार नौ सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। उपमंडल इसका हांसी है और बरवाला नारनौद देखने को मिलेगा। तहसील आदमपुर, हांसी और नारनौंद, बरवाला, बास देखने को मिलेगा। उप तहसील उकलाना मंडी, बाल समंद और बांस देखने को मिलेगी। खंड इसका आदमपुर हो गया, बरवाड़ा हो गया, बास हो गया, हांसी हो गया, हांसी टू हो गया, हिसार वन, हिसार टू, नारनौंद, अगोहा, अग्रोहा और उकलाना हो गया। यहाँ के प्रमुख उद्योग की बात करें तो कपास, हैंडलूम वस्त्र, कृषि यंत्र और सिलाई मशीन यहाँ के प्रमुख उद्योग हैं। जनसंख्या देखेंगे तो सत्रह लाख तैंतालीस हजार नौ सौ इकतीस देखने को मिलेगी। जनसंख्या घनत्व चार सौ अड़तीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। लिंगानुपात आप देखें तो आठ सौ बहत्तर है, एक हज़ार पुरुषों पर अठारह आठ सौ बहत्तर महिलाएं। साक्षरता देखें तो बहत्तर दशमलव नवासी आप लोगों को देखने को मिलेगी। प्रमुख इसके नगर हांसी, नारनौंद, बरवाड़ा, उकलाना। प्रमुख फसलें देखें तो गेहूं, कपास, चना, बाजरा, सरसों, चावल, गन्ना। इसके प्राचीन नाम इसका हिसार फिरोजा है, इसुकार भी कहते हैं आप लोग। उपनाम इसका स्टील सिटी, मैग्रेट सिटी। महत्वपूर्ण व्यक्ति पूजा डंडा, ये कुश्ती से जुड़ी हुई हैं। अनीता कुंडू पर्वतरोही हैं और इनका संबंध आप देखिए कि यहीं से हिसार से देखने को सुभाष चंद्रा, यशपाल शर्मा, मनीषा जोशी और चंदगिरी राम जो कुश्ती से जुड़े हुए हैं। यहाँ महत्वपूर्ण संस्थान देखने को मिलेंगे सुअर प्रजनन केंद्र, भेड़ प्रजनन केंद्र, अश्व अनुसंधान संस्थान, भैंस अनुसंधान संस्थान, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय, गुरु जम्बेश्वर विश्वविद्यालय, लाला लाजपत राय विश्वविद्यालय, राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना भी यहीं आप लोगों को देखने को मिलेगी। चार कुतुब दरगाह भी है। कुतुब का मतलब होता है कि विद्वान जो समाज का मार्गदर्शक कर प्रदान करे। हांसी में स्थित चार कुतुब दरगाह में चार सूफी संतों की मजारें हैं। शेख कुतुब जलालुद्दीन अहमद, सेब कुतुब मौलाना आप देखेंगे कि बुरहानुद्दीन, शेख कुतुबुद्दीन मुनफ्फर, हजरत कुतुब नूरुद्दीन देखने को मिलेंगे। ठीक है, मीरा साहब की मजार भी यहाँ देखने को मिलेगी। हांसी के प्राचीन दुर्ग के उत्तर उत्तर दिशा में ऊपर बाबा मीर साहब की मजार देखने को मिलेगी। लगभग ये आठ सौ साल पुरानी है। बाबा मीरा साहब का पूरा नाम हजरत निजामत उल्ला वली वली उर्फ मीरा साहब था इनका। यहाँ से जुड़े हुए कुछ व्यक्ति भी हैं। ये आप देखिए अरविंद केजरीवाल, इनका जन्म जिंदल स्टेनलेस के इंजीनियर गोविंद राम के घर में सन उन्नीस सौ अड़सठ को इस जिले के सिवानी कस्बे में हुआ था। और इन्होंने आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ नवासी में आईआईटी खड़गपुर से पढ़ाई लिखाई की। अब आप सभी जानते हैं कि फिर सिविल सर्विस में इन, इन इनकम टैक्स ऑफिसर बनते हैं। फिर आप देखते हैं कि अन्ना आंदोलन के साथ जुड़ते हैं। फिर आप सभी जानते हैं कि क्या बनते हैं, मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के। जहाज कोठी भी यहीं आपको देखने को मिलेगी। जॉर्ज थॉमस द्वारा एक निवास के रूप में इसकी स्था प्रयुक्त की गई थी। दिगंबर जैन मंदिर भी देखने को मिलेगा, एक हजार वर्ष पुराना लगभग माना जाता है। बाबा लाला दास धाम भी यहीं देखने को मिलेगा। गौ ए, श्रीशाला डायरी गौला गौशाला के पास आपको देखने को मिलेगा। सीलनाथ का डेरा सुल्तानपुर में देखने को मिलेगा। साधुओं की समाधि स्थित है। सेंट जॉर्ज थॉमस चर्च भी आपको यहीं देखने को मिलेगा। ठीक है, बुआ कुमारी मंदिर कुमारी ये यहीं देखने को मिलेगा।
ठीक है, एक कुंवारी कन्या सती हुई थी और उसी के नाम पर इसका नाम भी रख दिया गया है। देवी भवन मंदिर, भवन मंदिर भी देखने को मिलेगा। 1970 में महाराजा पटियाला द्वारा मंदिर का निर्माण करवा करवाना शुरू हुआ था। आर्य सम, समाज का मंदिर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे कि यह शहर नगौरी गेट के समीप आर्य समाज मंदिर की स्थापना लाला लाजपत राय, पंडित लखपत राय, बाबू चूड़ामणि चूड़ामणि और ता, तायल बंधुओं चंदूलाल, हरीलाल, बाल मुकुंद आदि ने सन आप देखेंगे अठारह सौ छियासी में की थी। और लाला लाजपत राय एक वर्ष के लिए इसके संस्थापक सचिव भी रहे थे। गुजरी महल ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये फिरोजा तुगलक के द्वारा, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बनवाया गया था इसे। लाल बाग भी अब क्रांति मान पार्क इसे जानते हैं आप लोग। अठारह सौ सत्तावन के विशाल विद्रोह से पहले यह चर्च सड़क के पार कंपनी बाग था, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में भी। प्राण पीर बादशाह का मकबरा भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ विश्वविद्यालय गुरु जम्बेश्वर विश्वविद्यालय ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी आप लोगों को देखने को मिलेगी। 20 अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे में हरियाणा राज्य विधानसभा द्वारा एक एक्ट पारित किया गया था। इसका उद्घाटन 1 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया था। केंद्रीय संस्थान भी, केंद्रीय भैंस शोध संस्थान, ये आप देखेंगे उन्नीस सौ पंचान उन्नीस सौ पचासी में हरियाणा राज्य सरकार द्वारा संस्थान के भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को हस्तांतरण के बाद केंद्रीय पशु शोध संस्थान की स्थापना की गई थी। छोटी राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। अग्रोहा जिले के अग्रोहा बरहोला से प्राप्त सिक्के से पता चलता है कि अग्र गणराज्य मौजूद था यहाँ, जिसकी राजधानी अग्रोहा थी। तो चलिए ये भी याद रखिएगा। इस तरह से आप देखिए हिसार की कहानी खत्म होती है आपकी। देखिए हरियाणा का अगला जिला है आपका फतेहाबाद, और इसकी सीमा अगर आप लोग देखें ना तो आपको देखने को मिलेगी इसकी सीमा देखिए पंजाब से लगती है अंतर्राज्यीय सीमा, राजस्थान से भी लग रही है। राज्यों में हिसार हो गया, जिंद हो गया और सिरसा इसका देखने को मिलेगा। और इसकी स्थापना आप देखें पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी। फतेहाबाद में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। पच्चीस सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसके उपमंडल फतेहाबाद, टोहाना, रतिया देखने को मिलेगा। तहसील फतेहाबाद, टोहाना, रतिया देखने को मिलेगा। उप तहसील यहाँ आप देखेंगे भून, भट्टू कला, जाखला, कूला देखने को मिलेगा। ये फतेहाबाद में खंडा, फतेहाबाद, टोहाना, रतिया, भट्टू कला, भूना, जाखला देखने को मिलेगा। और इसकी कुल जनसंख्या आप देखें तो नौ, इसकी आप जनसंख्या नौ लाख बयालीस हज़ार ग्यारह देखने को मिलेगी। इसका साक्षरता यहाँ की सड़सठ दशमलव बानवे प्रतिशत देखने को मिलेगी। लिंग अनुपात नौ सौ दो है और जनसंख्या घनत्व तीन सौ इकहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। आर्यों ने सबसे पहले नदियों के किनारे सरस्वती और दृष्टादती और उसके विस्तार के दौरान हिसार और फतेहाबाद के एक व्यापक क्षेत्र को कवर किया था। तो ये भी याद रखिएगा। हिसार और फतेहाबाद में अशोक स्तंभ की खोज से पता चलता है कि जिले का क्षेत्र मौर्य साम्राज्य का हिस्सा भी रहा है। और सत्रह सौ अंठानवे तक जॉर्ज थॉमस के नियंत्रण में अग्रो और टोहाना महत्वपूर्ण परगना थे, ठीक है। और कहा जाता है कि वह टोहाना और हिसार के शहरों को फिर से बनाया गया था। और 1803 में सुरजी अर्जुन गांव की जो संधि हुई थी, ब्रिटिश क्षेत्र के शासक बने और मराठा को हमेशा के लिए पराजित किया था इसमें। नवंबर उन्नीस सौ नवंबर अठारह सौ चौरासी में सिरसा जिले को समाप्त कर दिया गया और गांव के वितरण के बाद सिरसा तहसील का गठन किया गया था। तो ये कहानी है इसकी। और आप देखिए 1919 से तहसील युक्त 19 गांव को समाप्त कर दिया गया था। यहाँ अगर आप देखें तो इसके प्राचीन नाम पिंक सिटी के नाम से जानते हैं, एकदार के नाम से जानते हैं, गुलाब न, गुलाब नगरी के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। तो ये भी आप लोग तेरह सौ इक्यावन में फिरोज शाह तुगलक ने अपने बेटे फतेह खान के नाम पर इसे को बसाया था। तेरह सौ अंठानवे में तैमूर ने फतेहाबाद पर आक्रमण किया था। भील जाति सबसे अधिक पाई जाने के कारण उधार उधान उधान नगरी भी कहा जाता है इसे, ठीक है। और यहाँ सबसे ज़्यादा अधिक सेब, केले, अमरूद का उत्पादन भी होता है। फतेहाबाद में सबसे कम वन प्रतिशत देखने को मिलेगा। हरियाणा की सबसे पुरानी हवेली फतेहाबाद जिले में देखने को मिलेगी। बनावली का विद्रोह आप देखेंगे 1835 में गुलाब सिंह ने किया था। फतेहाबाद में तेरह उन्नीस सौ तिरपन में पहली कॉटन मिल की स्थापना हुई थी। फतेहाबाद में परमाणु ऊर्जा परियोजना की शुरुआत 2014 में की गई थी। और 2000 फतेहाबाद में मनीषा ने 2019 में माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराया था। और 2019 में कबीर का महाकुंभ मेला भी लगा था, जिसका उद्घाटन उस समय के जो राष्ट्रपति थे रामनाथ कोविंद साहब ने किया था, ठीक है। टोहाना का पूरा नाम तासंज था, तो ये भी याद रखिएगा, छोटी छोटी बातें हैं, इसके बारे में याद रख सकते हैं। हरियाणा का पहला सैनिटरी पेड़ कारखाना भी फतेहरा फतेहाबाद में है। पहला व्यक्ति रामलाल है जिसने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की थी, ये फतेहाबाद का भी है, ठीक है। चलिए ये भी याद रखिएगा। और यहाँ से फतेहाबाद से आप देखें, फतेहाबाद से एन एच नाइन गुजरता है और फतेहाबाद में कोई भी रेलवे लाइन भी नहीं है, देख लीजिए। घग्गर नदी फतेहाबाद में बहती है। यहाँ मीर शाह की मज़ार भी मज़ार भी देखने को मिलेगा। यहाँ पपीहा, फिरोज शाह की लाट, ये आप देखेंगे यहाँ पर्यटन के लिए, घूमने के लिए जगह है। हुमायूं की मस्जिद के नाम से भी जाने जाने वाला यह मस्जिद मुगल सम्राट हुमायूं द्वारा एक ऐसे स्थान पर बनाया गया जहाँ दिल्ली सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बनाए गए लाट पहले से ही खड़े थे, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। कुनाल वैदिक नदी सरस्वती के सूखे बिस्तर पर स्थित है। बनवाली गांव बनवाली में यह साइट सरस्वती प्राचीन नदी के सूखे बिस्तर यहाँ देखने को मिलेंगे। बनवाली प्री हड़प्पा असेंबली यहीं आपको देखने को मिलेगी। यहाँ झील चिल्का झील, चिल्ली झील, फतेहाबाद में स्थित चिल्ली झील ही स्वर्ण जयंती हेरिटेज पार्क का निर्माण किया गया है। फतेहाबाद में अनुसंधान केंद्र है, अमरूद अनुसंधान केंद्र देखने को मिलेगा। यहाँ कुछ आप देखिए कि कुछ व्यक्ति भी जुड़े हैं। प्रियंका पहली महिला पायलट थी। रवि नास्तिक एक no caste no religion no god का सर्टिफिकेट मिला था इन्हें। रेखा रानी सबसे कम उम्र की सरपंच। रामलाल हरियाणा का सबसे पहला व्यक्ति जिसने माउंट एवरेस्ट का, इसका भी फतेहाबाद से संबंध है। मनकीरत ए ओलख ए सिंगर, इनका भी संबंध आप देखिए फतेहाबाद से है। तो इस तरह से आपके फतेहाबाद की कहानी खत्म होती है।
हरियाणा का अगला जिला है आप देखेंगे सिरसा। और इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो देखिए इसकी सीमा पंजाब से भी लगती है, राजस्थान से लगती है और फतेहाबाद से लगती है, ठीक है। इसे आप देखेंगे तो ये पूर्वी पूर्वी प्रांगण में देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे 26 अगस्त 1975 को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय सिरसा में ही है। इसका क्षेत्रफल बयालीस सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर है। उपमंडल सिरसा, डबवाली, एलनाबाद है और तहसील इसकी सिरसा, रानिया, डबवाली, एलनाबाद, कलावा कलावाली है और उप तहसील गौरीवाला और नाथूसरी, चौपटा, चौटाला देखने को मिलेगा। सिरसा इसके खंड सिरसा, डबवाली, एलनाबाद, रानिया, कलावाली, ओंडान और नाथूसरी चौपटा देखने को मिलेगा। इसकी कुल जनसंख्या आप देखेंगे बारह लाख पंचानवे हज़ार एक सौ नवासी देखने को मिलेगी। साक्षरता दर अड़सठ दशमलव बयासी प्रतिशत है। लिंग अनुपात आठ सौ संतानवे है। आप देखेंगे एक हज़ार पुरुषों पर आठ सौ संतानवे महिलाएं। जनसंख्या घनत्व आप देखेंगे तीन सौ तीन प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। इसका उपनाम सरस्वती नगर, संतों की नगर नगरी, वन नगरी, डेरों की नगरी के नाम से जानते हैं आप लोग, ठीक है। और हरियाणा का क्षेत्रफल का हिसाब से सबसे बड़ा जिला है आपका, देखिए कि बयालीस सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिलेगा। और हरियाणा का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है ये। सिरसा के प्राचीन नाम, सिरसा शब्द की उत्पत्ति प्राचीन संस्कृत शब्द सिरिस्का से हुई है। प्राचीन काल में सिरस सिरसा को सिरिस्का नाम से आप लोग जानते थे। ऋषि पन्नी की पुस्तक अष्टाध्यायी और महाभारत ग्रंथ में भी इसका नाम मिलता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और जनश्रुति के आधार पर यह भी कहा जाता है कि बाबा सर साईनाथ के नाम पर सिरसा जिले का नाम पड़ा था। तो ये भी आप लोग, सिरसा यहाँ सबसे बड़ा अन्न वन्यजीव अभ्यारण्य अबूब शहर वन्यजीव अभ्यारण्य सिरसा में ही देखने को मिलेगा। इजराइल की सहायता से सिरसा जिले में फल उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना 2013 में की गई थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। लीलाधर दुखी स्मारक की स्थापना एक छब्बीस अगस्त 2001 में की गई थी। यहाँ चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय की स्थापना सिरसा में 2 अप्रैल 2003 में की गई थी। सिरसा जिले में भारतीय वायुसेना का मिलिट्री बेस भी है। हरियाणा का पहला कैशलेस गांव नीलावली सिरसा जिले में देखने को मिलेगा। सुरखाब पर्यटन स्थल सिरसा जिले में देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना 1980 में हुई थी। सिरसा जिले में सिंचाई घग्गर नदी के द्वारा होती है। दलदली भूमि हरियाणा के मात्र सिरसा जिले में पाई जाती है। यहाँ की मिट्टी का रंग लाल है। रानिया का विद्रोह सन 1818 में जावेद खां के नेतृत्व में सिरसा जिले की रानियों रानिया कस्बे में हुआ था। और शहीद Bhagat Singh stadium, Shah Satnam ji cricket stadium, Raja Saras का किला सिरसा में ही देखने को मिलेगा आपको। यहाँ गुरुद्वारा चिल्ला साहेब, संत बिहारी की समाधि, सुरखा पर्यटक स्थल देखने को मिलेगा। केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र सिरसा में ही देखने को मिलेगा। हरियाणा में मनरेगा की शुरुआत सबसे पहले सिरसा और महेंद्रगढ़ जिले में हुई थी।
पंजाब के मुख्यमंत्री बनने मुख्यमंत्री बनने वाले गोपीचंद भार्गव का संबंध भी सिरसा से था। गेहूं, कपास, फल और आप देखेंगे सब्जी उत्पादन में सिरसा का स्थान हरियाणा में पहले नंबर पर है। और आप देखें सिरसा जिले में स्थित फिरोजाबाद कस्बे को फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था। गायक रूपिंदर हंडा का संबंध भी सिरसा से है। सिरसा जिले का चौटाला गांव हरियाणा राज्य के पश्चिमोत्तर छोर पर देखने को मिलेगा। राजा भोज से संबंधित अभिलेख सिरसा में मिला है। हरियाणा राज्य में सर्वाधिक गौशालाएं सिरसा जिले में देखने को मिलेगी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ कुछ व्यक्ति यहाँ से जुड़े रहे सिरसा से। गोपाल कांडा ये वर्तमान ये विधायक हैं और हरियाणा सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। सरदार सिंह ये हॉकी खिलाड़ी रहे हैं, पद्मश्री और अर्जुन पुरस्कार भी इन्हें दिया गया। सविता पूनिया ये हॉकी खिलाड़ी रही हैं। और चौधरी देवीलाल ये आप सभी जानते हैं कि ताऊ देवीलाल के नाम से जानते हैं। 25 सितंबर 1914 में इनका जन्म हुआ था। भारत के उप प्रधानमंत्री भी बने थे। 2001 में इनकी डेथ भी हुई थी। इनका लोकराज लोकराज से चलता बहुत प्रसिद्ध था, ये इनका नारा। शंकर जादूगर, इनका संबंध भी आप देखिए सिरसा जिले के एलनाबाद से था, जादूगर थे। सुनील ग्रोवर ये हास्य कलाकार हैं, फिल्म अभिनेता, इनका भी संबंध। चांदबाई ये हरियाणा की पहली महिला सत्याग्रही थी। ओम प्रकाश चौटाला आप सभी जानते हैं कि ये चौधरी देवी देवी लाल के ये आप देखिए कि पुत्र हैं, ठीक है। दुष्यंत चौटाला ये वर्तमान में हरियाणा के उप मुख्यमंत्री हैं, अजय सिंह चौटाला के बेटे हैं। इन्होंने जननायक जनता पार्टी का बनाया, ये सबसे युवा सांसद भी बने हैं। और श्री गणेशी लाल, उन्हें उड़ीसा राज्य के राज्यपाल नियुक्त किया गया था। यहाँ देखिए धार्मिक स्थल भी हैं, डेरा सत्ता सच्चा सौदा, ठीक है। और श्री तारा बाबा की कुटिया, दादी सती का मंदिर यहाँ देखने को मिलेगा आपको। गुरुद्वारा गोविंद सिंह चोर मोड़ डब वाली भी देखने को मिलेगा। डेरा बाबा भूमड़ शाह भी यहीं आपको देखने को मिलेगा। तो सिरसा जिले का इतिहास बहुत प्राचीन है। धन की बहुलता होने के कारण यह जिला राजाओं के आक्रमण का भी एक आकर्षण केंद्र रहा है। और आपको बताऊं कि 1930 में खिलजी वंश के अंतिम शासक नसरुद्दीन खुसरो शाह और दीपालपुर के गवर्नर गाजी मलिक के बीच सिरसा जिले में युद्ध भी हुआ था। फिर आप देखिए तेरह सौ अंठानवे में तैमूर लंग विजय प्राप्ति के निश्चय से आक्रमण करता हुआ सिरसा से फतेहाबाद व टोहाना की ओर अग्रसर हुआ था। अठारह सौ सैंतीस में अंग्रेजों ने भटियाना जिला बनाकर सिरसा को मुख्यालय बनाया था। अठारह सौ चौरासी में भटिया भट्टियाना खत्म कर सिरसा को एक तहसील बनाकर हिसार जिले के साथ मिला दिया गया था। सिरसा जिले में ऐतिहासिक नगर रानिया, जिसकी स्थापना चौदहवीं शताब्दी में राय बीरू ने की थी। अठारह सौ अठारह में यहाँ रानिया में कि नवाब जावेद खान ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह भी किया था, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। और इस तरह से आप देखिए सभी जिलों की कहानी खत्म होती है। पंचकूला से शुरू होते हुए आप देखिए सिरसा, पूरा आप देखिए हरियाणा हम लोग देख चुके हैं। आपके कोई सवाल हो तो आप लोग बता सकते हैं, आपको सलाह हो तो वो भी दे सकते हैं, और आप लोगों की कुछ और मांग हो तो वो भी आप लोग रख सकते हैं, ठीक है। बस आपको फ़ायदा होना चाहिए, मेरा उद्देश्य यही है। आप किसी भी तरह से पढ़िए, कहीं से भी पढ़िए, बस आप मेहनत करिए और सिलेक्शन पाइए बस।